हलो एंड वेलकम गाईज असालाम अलेकुम एंड आप तमाम दोस्तों का बहुत बहुत खुश दाम दीद आज की स्लाइश्ट्रीम के अंदर यहां पर मैच खेला जाएगा पाकिस्टान वर्सी जिन्बावे थर्ड टीटवंटी मैच जो है वो इन दोनों टीम्स के दर मैं खेला जाएगा और रही बात इस मैच की गाई इस तो एक इंटरस्टिंग मैच होने माला है पाकिस्तान की टीम ने अब तक जो सीरीज खेल रखी है सीरीज के अंदर पाकिस्तान की टीम का पलड़ा हमें भारी दिखाई दिया है लाइक जिंबाबवे की टीम को मुकमल तोर पर पाकिस्तान की टीम ने जो है आउट क्लास किया हुए है इससे पहले हुए थी इन दोनों टीम्स के दर मैं टीटवंटी ओडियाई सीरीज और ओडियाई सीरीज का हवाल तो आपको पता ही है दो टीमाच हुआ था और इन मैचेज के अंदर हमें बारी दिखाई दी थी लेकिन ये है के जीम्बाबवे की टीम ने आखरी जो है वो मैच के अपने नाम किया था जहां पर आज इस सीरीज का तीसवार फाइनल टीटवंटी मैच जारी होगा कुछी दमहां के बाद और रही बात इस मैच की तो इस मैच के अंदर पाकिस्तान की टीम के अंदर काफी ज़्यदा तब्दिलियां की जा सकती है लाइक मुहम्मद अफीस को आज रस दिया जा सकता है फखर जमान को रस दिया जा सकता है इसके साथ साथ अगर हम बात कर लेते हैं वहाब रियास की तो उनको आज जो है वो टीम के अंदर खिलाए नहीं जाएगा मेरे हिसाब से तो तीन चार तब दिनिया तो पाकिस्तान की टीम के अंदर मस्ट हैं जो आज हो सकती है गाईस जबके अगर हमबात कर लेते हैं पाकस्तान जिम्बाभी के टीम की तो जिम्बाभी के टीम भी जो है वो अपने प्राइड के लिए खेलेगी और यकीनी तोर पर इस मैच को जहां वो जीतने की कोशिश करेगी और सीरिस के अंदर कोई ना कोई मुकाबला जहाँ वो जीत कर आगे बढ़ने की कोशिश करेगी जहाँ पर आज तीसरो और फाइनल T20 मैच इन दोनों टीम्स के दिमान खेला जाएगा और अगर हम देख लेते हैं गाईज पाकिस्तान की जान से सबसे बेहतरीन प्लेयर को गाईज तो वो बला कौन है बाबर आजम बाबर आजम ने पहले मैच के अंदर भी बैसी रंस के लाजवाब इनिंग्स के लिए दूसर पर अगर हम देख लेते बाबर आजम को तो इस साल के अंदर उन्होंने चार फिफ्टी जो हैं वो स्कोर कर रखी है और दोसो से उपर रंग बना रखें पच्पन की आवरिज रही है साल 2020 के अंदर और इन्हों दिछे मैचेस के अंदर 256 बना रखें हैं और बहुत ये बढ बहुत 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 शुक्रिया कि आप हमारे साथ जुड़ रहे हैं इस तीसरे मैच की लाइव स्ट्रीम और कवरिज के साथ जिसका आगाज कुछी देर के बाद हो जाएगा जहां पर जहां पर आली अबास डीपी भाई ऐसी कोई बात नहीं मैं आपके कुमेंट सोरर सब दोस्तों के कुमेंट्स शामिल करता हूँ बस अभी कबार जो है वो कुमेंट्स को नहीं देख पाते तो इस वजह से कुमेंट्स जो है वो शामिल नहीं होते बागी और कोई बात नहीं है बागी रही बात दोस्तों जिंबाब्वे के टीम की तो जिंबाब्वे ए एसीन विलिम्स ने जो है वो बहुत ही लाजवाब किसम की क्रिकट खेली हुई है और इन तीनों प्लेयर्स के चलते हुए टीम जिंबाबवे ने बहुत ही बढ़िया परफॉर्म किया इस सीरियस के अंदर और अपनी ही टीम को जो है वो कह लीजे के पहला मैच भी जीतने वा मैच के तो तीसरे मंडे मैच के अंदर जिंबावे के टीम ने बढ़िया परफॉर्म किया और पाकस्तान ने सूपर आवर के अंदर जाकर रहे उस मैच को लूज किया था जहां पर सूपर आवर के दोस्तों बात कर लेते तो सूपर आवर के अंदर पाकस्तान के टीम के पा मैंच इन दोनों टीम्स के दर्माइन खेला जाएगा जहां पर अगर हम देख लेते हैं गाईज कहले यहां पर पाकस्तानी स्क्वाड को तो पाकस्तान के टीम के अंदर जो जो प्लेयर्स आज के इस दिन के अंदर खेल सकते हैं उनके नाम भी आपको बताता चलता हूँ साथ साथ पाकस्तान के टीम के प्लेयर्स के बारे में भी आपको बताता चलूँगा और सबसे पहले अगर हम बात कर लेते हैं गाईज यहाँ पर पाकिस्तानी स्क्वार्ड की तो पाकिस्तान की टीम के अंदर जो जो स्क्वार्ड मौजूद है इनके जो जो खिलाडी मौजूद है उनके बारे में अगर हम जान लेते हैं तो पाकस्तान के टिंग के अंदर अब्दुल्ला शवाफीक और मेरे हिसाब से मिरा है समाना है कि आज अब्दुला शवाफीक को जो है वो लाजमी तोर पे पाकस्तान के टिंग के अंदर मौका देना चाहिए क्योंगे वो एक अच्छे प्लेयर हैं यूसफ रिजवान ने हमें जवाइंका रखा है अब्दुल्ला शाफीक की बात कर लेते हैं इस तो नैशनल T20 कप के अंदर इनके परफोर्मेंस बहुत ही लाजवाब रही थी और पाक्सान यानिके इन्होंने अपनी टीम की जान से बहुत ही बड़ी अखिला था और आज फ टीम के अंदर शामिल नहीं किया गया है हलांकि वो डियाई टीम का वो हिस्सा थी लेकिन T20 मैच के अंदर उनको मौकान नहीं दिया गया और मेरे हिसाब से आज उनका डेबियो मैच जो है वो T20 का हो सकता है बरहल अब देखना होगा कि वो आज किस मैच को खेलते हैं या फ लिए है कि वो बड़िया क्रिकेट खेल थी वो नमबर वन की पॉजिशन पर चले गए हैं यानि कि आई सी सी टी ट्वन्टी रंकिंग के अंदर नमबर वन पर जा चुके हैं बाबर आजम एंड रही बात इसके बाद आनुवल प्लेयर की गाइस तो वो बड़ा काउंट हो है वो बड़िया खेलना चाहिए लेकिन इतनी अच्छी परफॉर्मेंस जो है फ़ही मश्रफ की भी काबले दीद परफॉर्मेंस जो है वो आप कह लीजिए कि नहीं रही है 29 मैचसे स्टी ट्वन्टी के इन्होंने खेल रखे हैं जबकि अगर हम बात कर लेते हैं फखट ज कि परफॉर्मेंस जो हो बहुत ही जो हो खराब रही है फखट जमान के बारे में आपको बता दू दो कि इन्होंने अपनी आखरी जो 40 से उपर रंज बनाए थे और उसके बाद इनकी जानेफ से कोई भी एतनी अच्छी और थास किसम की क्रिकेट जो है वो नहीं खेलीगी हाँ अगर हम देख लेते हैं यहाँ पर फखर जमान को तो 16 इंडिंग सोच की हैं जब से इन्होंने 40 सिपर रंज बिलकुल नहीं बनाए हुए और जिंबाबे के खिलाफ जो है बूदोस्तों इन्होंने 91 रंज बनाए थे जमान ने अस्ट्रेलिया के खिलाफ हरारे में 2018 की वो ट्राइ एंगुलर सीरिस थी जिसके अंदर पाकिस्तान की टीम ने फाइनल के अंदर लिम ऐस्ट्रेलिया को हराया था और कह लिजे के 10 की इंग के आवरेज रही है 7 दफा यह दस से कम के स्कोर पर आउट रहे हैं और 2 दफा यह कह लिजे के यहां पर 0 के स्कोर पर आउट होचे हैं तो फघर जमान को जो है वाज लाजमी चौर पे बड़िया पर्फॉर्म करना होगा एंड रही बात यहां पर ब्रेंडन टेलर की गाईज ये प्लेयर जो है वो इतना बड़िया परफॉर्म कर रहे थे वंडे सीरीज के अंदर लेकिन एटवंट की दो सीरीज के अंदर इन्होंने 23 रंज बनाये हुए हैं और आज इनको अच्छा खेलना होगा अगर इनकी टीम और पाकिस्तान के कप्तान ऐसा करेंगे या नहीं बाबराजम जबके दूसरी जानेब दोस्तों अगर हम बात कर लेते इनके बाद अन्मेल प्लेयर की तो वो होंगे बला कॉन हैदर अली हैदर अली ने प्रिष्ले मैच के अंदर ताबर तोड किसम की बैटिंग कर दी थी और उनकी बैटिंग के बदोलत ही पाकिस्तान की टीम ने इतना अच्छा और लाजवाब खेला था कि पाकिस्तान की टीम ने सोल वेंबर के अंदर जाकर जो है वो मैच को विन कर लिया था बहुत ही बड़या परफॉर्म किया था वहाँ पर हैदर अली ने और उनकी बेहतर बेहतरीन बालिंग करवाई थी और उनकी बेहतरीन बालिंग की वज़ा से पाकिस्तान की टीम ने उस मैस के अंदर रखात रखाक वागर्दगी दिखाई थी यह सीरीज तो आप कह सकते हैं कि इतनी खास जो है वो नहीं पाकिस्तान की टीम आसानी के साथ इस सीरीज को सीरी की conditions के अंदर जो है वो perform करना किसी भी player के लिए किसी भी team के लिए इतना असा नहीं होता तो पाकस्तान की team को अभी जो काम करना चाहिए वो ये करना चाहिए कि अपनी जो बेहतरीन players है इनको select मतलब इनको देख लेना चाहिए जो के अगले आने वाले matches के अंदर पाकस्तान की team के लिए कारगर साबित हो सकते हैं और फिर उन्हीं playing lemon के साथ उसी playing lemon के साथ पाकस्तान की team को जो है वो New Zealand के दोरे पर जाना चाहिए इस जो squad जो मुझे नजर आ रहा है दोस्तों इसके अंदर मेरे हिसाब से सर्फराज अहमत की कमी हो रही है मुहमद आमिर squad का हिस्सा नहीं है जो अब मलिक को खिलाना चाहिए जो के अगले आने वाली series होगी उसकी में बात कर रहा हूं उसके अंदर ये ये तीन player जो है वो लाजमी तोर पे होने चाहिए और रही बात हैदर अली की guys तो हैदर अली ने one down की position पर रहते हुए इनकी जो सबसे खास बात है हैदर अली की सबसे खास बात है दोस्तों वो ये है कि हैदर अली ने जो है वो अपनी अपनी cricket के लिए natural cricket के लिए वो जर्रा बराबर भी pressure के अंदर नहीं आए हलांके हमने देख रखा है कि जब किसी प्लेयर को अपनी जगा बचा नहीं होती है तो वो थोड़ा प्रैशर के अंदर आ जाता है सफरी राजा हमारे साथ मौझे हैं वाली कामन सलाव अलकम टो दिस लाइश्रीम अब्दल खबफूर भाई और इजवान भाई जितने भी दोस्त जावलाव मौल भी जो भी दोस्त हमारे साथ मौझे हैं वेडियो के उपर लाइक और चैनल को सबस्क्राइब करते जाए यह त हमारे साथ जुड रहे हैं आप दोस्तों अगर हम बात कर लेते हैं यहां पर हैदर अली की तो हैदर अली जो है वो पाकिस्तान के टीम के अगले वक्त के अंदर आने वाले एक बेहतरीन स्टार प्लेयर साबित हो सकते हैं क्योंकि यह अपनी नैचरल गेम खेलते हैं बस इन जैसे क्रिकट खेलेंगे इनके पास experience आता जाएगा और experience जो है वो दोस्तों एक ऐसी चीज है जो कि कह लिए के लोहे को एक बहुत ही कह लिए के बहुत ही जबर्दस्टी चीज में convert कर सकता है मतलब जो experience वाला बंदा होता है तो इसे हैदर अली जो है वो कह लिए एपनी मैश्रफ से पहले हम बात कर चुके हारिस राउफ पहले match के अंदर जोंके बॉलिंग के अंदर थोड़ी सी खामिया नदर आई हमें वो यह थी कि हारिस राउफ ने जो है वो एक ही पेस के साथ एक ही लाइन लेंड के साथ बॉलिंग करवाई थी और यही वज़ा थी कि उन का फायदा रहा लाइक उन्होंने केंजिस ये किये थे दोस्तों के उन्होंने अपनी पेस को मिक्स किया और पेस को जहां मिक्स करते हुए बेहतरीन किसम की बॉलिंग होती हुई जो है वो उनकी जानम से दिखाई दी जिसके बाद आएंगे स्क्वार्ट के अंदर ये अगली सीडिस के अंदर आप इनको लाजमी तोर पे रंसीडर कर सकते हैं हमारे साथ लेजंड गेमर्स हारी लाल सर और शौकत भाई जितने दोस्त मौजूद हैं वल्कम अव्यों तो इस लाइश्ट्रीम ये तो दोस्तो हारी स्राव की जहां तक बात रही तो पहला वंडे मैच इन होने खेला लेकिन उसके बाद ये इंजट हो गए और इंजट होने के बाद दुबारा से इनकी टीम के अंदर वापसी नहीं हुई ये प्लेयर एक ऐसे प्लेयर है कि इनकी फिटनेस इतनी ये प्लेयर अदर्वाइज इनके लिए जो है हो कहली जहीं टीम के इंदर रहना इतना इसन नहीं रहने वाला आगले आने वंत के इनदर रही बात यहां पर पाकिस्तान के टीम के दूसरे प्लेयरस की लाइक अगर हम बात कर लेते हैं अभी दली queijo abides ko आज लाजमी तोर प पर करनी चाहिए अगर आप चेंजिस करेंगे तो यकीनी तोर पर मौका होगा कि नया टालेंट जो है वो आपको मिल सकता है देखने को बरहल अब देखना होगा कि ऐसा होता है यह नहीं पाकिस्तान की जो टीम मैनेजमेंट है वो टीम के अंदर तब्दिलियां आज करती है य उनको टीम के अंदर शामिल क्या जाए बरहल टीम मैनेजमेंट की क्या ही बात है वो कुछ भी कर सकते है जब भी जब भी उनका दिल करें तो दोस्तों आज डिपेंड करेंगी ये चीज़ें टीम मैनेजमेंट के उपर जबकि अगर हम बात कर लेते हैं अगले प्लेयर की त था और यही एक वजा है कहे दोरा आए आस्ट्रेलिया के बाद जो है वनको वाका तो दिये गे लेकिन इतनी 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 परफॉर्मंस नहीं रही दोरा अस्ट्रेलिया जो के 2020 में बलके 19 के अंदर हुआ था पाक्सतान का और वहाँ पर इस देर ने कहलीजे कि इतना भी खराब पर्फॉर्म नहीं किया था लाइक अच्छा पर्फॉर्म किया था लेकिन उसके बाद इनकी पर्फॉर्मेंस इतनी खास नहीं रही थी और यही वजा है कि यह कॉंसिस्टेंट तोर पर जो है वो टीम के अंदर जगा बनान लेकिन खुशदिल शाब भी जो है वो एक नए प्लेयर है तो मुझे नहीं लगता कि उनको वो टीम से निकाला जाएगा बलके आज जो है वो खुशदिल शाब भी खेलते हुए मैं दिखाई देंगे नैशनल टी-20 कप के अंदर उनकी पर्फॉर्मेंस बहुत यह अच्छ रहे हैं इस वीडियो के अंदर इस मैच के कह लिए के यहाँ पर आप कह सकते हैं के थोड़ी से इंफोर्मेशन को के कौन कौन से प्रेयर्स आज टीम पाकस्तान के अंदर खेल सकते हैं और दोनों टीम्स के पर्फॉर्मेंस कैसी रहने वाली है दोनों टीम्स के स्कॉर्स को हम आज डिस्कस कर रहे हैं जहां पर सबसे पहले अगर हम बात कर लेते हैं दोस्तों पाकिस्तान के स्कॉर्ड की तो पाकिस्तान के स्कॉर्ड के अंदर हम पहुंचे हुए हैं यहां पर कह लीजे के तमाम के तमाम प्लेयर्स को डिस्कस कर रहे हैं हम अब्दुल्ला शाफीक, अबदुला शफ़िक के बाद, आबीद अली, बाबर आजम, बाबर आजम के बाद, पहीम अश्रफ अखड़ जमान, हैदर अली, हारिस इफ्तखार एहमद एंड इफ्तखार एहमद के बाद जो है वो पाकिस्तानी स्कॉर्ट के अंदर इमाद वसीम इमाद वसीम की दोस्तों बात कर लेते तो इमाद वसीम को भी आज जो है वो मौकान दिया जा सकता है क्योंकि मेरे हिसाब से उनको मोका ना यह दिया जाया तो यह बैटर रहेगा क्योंकि पाकिस्तान की टीम वो वैसे ही एक खास खेहल रही है कितना हराब टीम पाकिस्तान नहीं खेहल रही तो इमाद बसीम को भी rest देना चाहिए क्योंकि अगले आने वाली जो सीरीज रहने वाली है वो important सीरीज रहने वाली है आपको तमाम के तमाम प्लेयर्स को जानना है कि तमाम के तमाम प्लेयर्स को जानना है कि तमाम के तमाम प्लेयर्स जो है वो कैसा perform कर रहे हैं इस टीम के अंदर so that's why कह सकते हैं कि आप अगर इमा इमादवसीम जो है वो कह लीजे के बढ़्या परफॉर्म करते हुए हमें दिखाए देंग आज के इस मैच के अंदर अगर उनको खिलाय जाता है इमादवसीम की वैसे हैं हम अगर बात कर लेते तो इमाद वसीम ने भी पिछले कुछ मैचेस के अंदर बढ़िया परफॉर्म कर रखा है लाइक उनकी बॉलिंग परफॉर्मिंस जो है वो टीम पाकिस्तान की जान से अच्छी रही है उन्होंने एजे आलर अच्छी अंदास से उबरने की कोशिश की है मैचेस के अंदर बरहल अब देखना होगा कि वो इस मैचे के अंदर कैसा परफॉर्म करती है और रही बात इमाद वसीम के बाद आने में प्लेयर की तो इमाम उलहक को मौका नहीं दिया जाएगा इमाम उलहक को यहाँ पर मौका बिल्कुल नहीं दिया जाएगा क्योंकि वो प्लेयर एक ऐसे प्लेयर है जो के वंडे के प्लेयर है लेकिन फिर भी उनको T20 स्कौट का हिस्सा रखा गया है हाँ जी हारीलाल सर बोलते हुए के पाकिस्तान की टिंग को आज पहले बैटिंग करनी चाहिए जी बिल्कुल ठीक वोला आपने हारीलाल सर के पाकिस्तान की टिंग को जो है वो आज पहले बैटिंग ही करनी चाहिए आईमा खान बिल्ला स्टूडियोज ने हमें जोईन कर रखा है सर्फ्राज खेर रही है जी नहीं भाई मेरे सर्फ्राज को जह बाद इस मैच का हिस्सान नहीं बनाया गया और सर्फ्राज हमें बिल्कुल भी टीम के अंदर शामिल होते हुए दिखाई नहीं देंगे अइब हम पहुंचे हैं दोस्तों यहां पर खुषदिल शा के उपर हम जो है वो पहुँच चुके और खुषदिल शा के जहां तक बात कर लिते हैं गायई serve करना चाहिए, इस सिलिए मैं बोल रहा हूं कि आज पाकिस्तान की रिंग पहले बाटींग करनी चाहिए, बाटींग अगर करती है यकीनी तो पर इस चीज़ का फांदा रह सकता है टीम पाकिस्तान को बरहल अफ्लीग देखना होगा दिखाई देगा या नहीं आजी दोस्तों हम बात कर रहे थे यहां पर हुषदिल्शा की और हुषदिल्शा के बाद जो है वो हम अगले प्लेयर की बात कर लेते हैं गाई तो वो रहने वाली हैं है चिएंगर के अंदर मोहमध हफीश और मोहमध हफीश की जहां दर बात करते हैं गाई तो मोहमध के तमाम प्लेएर्स का जो है वह हमें यहां पर पता जो है वो चल जाएगा। इस दोस्तों और हम बात कर लेती हैं पाकस्तान के अगले प्लेइर की तो वह होंगे मुहम्मद संन यर्थ अरे यह वो हैं वह पहती लाजवाब किसम की performance रही थी इनकी एंड मुहमर रिजवान की दोस्तों बात कर लेते तो इस सीरीज के अंदर रोहेल नजीर और रोहेल नजीर के साथ मुहमर रिजवान को वो टींग पाकिस्तान का हिस्सा रखा गया है और रिजवान की जहां तक अगर हम बात कर लेते हैं गाइस तो रिजवान जो हैं वो कह लीजे के इतने अच्छे विकट की पर बैट्समन हमें साबित होते हुए दिखाई नहीं दिये बरहल अब देखना होगा कि इनकी performance आज किस मैच के अंदर कैसी रहने वाली है जहां पर अगर हम बात कर लेते हैं रिजवान की गाइस इनको टीम के अंदर शामिल नहीं किया जाएगा और इसी बीच अगर मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ टूर्णमेंट के यानि किस मैच के सबसे बेहतरीन प्लेयर की बात तो वो बला कौन है वो है बाबर आजम गाईज और बाबर आजम के अगर हम बात कर लेती हैं तो उन्होंने एक सो जो है वो पच्पन तेंतीस बना रखी हैं सीरीज के अंदर और मदवीर ने चरौनमे रंज बनाए हुए बाबर आजम के पास एक बड़ा मौका होगा आज कि वो इस मैच के अंदर भी 50 को स्कूर करें और 50 को जो है वो स्कूर करते हुए इस साल के अंदर जाने के साल 2020 के अंदर वो अपनी पांच 50 को मुकमल करें साल 2020 के अंदर उन्होंने दो सो जो है वो पैंटीस बलके 250 के आसपास रंज को बना रखा है और आज उनके पास एक और बड़ा मौका होगा कि वो अपनी 50 को जो है वो यहां पर मुकमल करें इस दिना दोस्तों अग लेकिन इनकी गेन इतनी ज्यादा स्विंग नहीं होती हाँ T20 के अंदर अगर ये अपनी गेन को यान के वेरियेशन के साथ करवाते हैं तो फिर यहाँ पर कहलीगे के यकीनी तोर पर यकीनी तोर पर इस टीम को जब थोड़ा सा फाइदा रह सकता है और आज देखना होगा व बहाब याज नहीं खेलेंगे हो सकता है कि एक और प्लेयर जिसका नाम है हारिस रौफ उसको भी टीम से निकाला जाए और इन दोनों प्लेयर को टीम से ड्रॉप करते हुए किसी ने प्लेयर को जब वो टीम के अंदर शामिल किया जाए आज और आज मुहमद मुसा का चांस बन सकता है ने प्लेयर है और मेरे हिसाब से आज मुहमद रिजवान को भी चुटी देनी चाहिए और मुहमद रिजवान की जगा पर राज रोहिल नजीर को आपको ट्राइ करना चाहिए जो के पाकिस्तान के वेकट के पर बैट्समन हैं अंडर 19 टीम के कप्तान भी रही है और उन्हों ने इस साल पाकिस्तान के अंडर 19 टीम की कपतानी भी की थी लेकिन अब देखना होगा कि सिर्रीयस के अंदर उनको खिला जाता है यहां नहीं जी जी बिल्कुल गाईज आज जुह हो डेखने वाली बात यह होगी कि उनको जो तीम के अंदर शामिल किया जाता ह आँस यहाँ और पुष्ग ऐसएे नहीं और रही बात गाइज यहाँ पर अगले आने वाल प्लेएप के तो वो होंगे पाकशतान के टिम के अंदर राज क्राइज के आज girls ने ययर रहील नजीर को आज करवा देना चाहिए मरे सासे रहेँ नजीर ने अब तक को किपिंग स्किल्स भी टेस्ट हो जाएंगे आज और साथ-साथ ये भी आपको बता दूँ के रिजवान जो हैं वो इतना अच्छा पर्फॉर्म नहीं कर सके सो दैट्स वाए रिजवान को थोड़ा सा रस्ट भी मिल जाएगा और अगर रिजवान थोड़ा सा रस्ट लेते है है दोस्तों तो प्र यकीनी तॉकपर रहील नजीर का जो है वह मौका बन सकता है इसमयाज के अंदर रही बात यहां पर रोहील नजीर के बाद आने मेले प्लेयर की तो वह होंगे पाकिस्तान के अंदर आज बला कौन गाइस रही बात दोस्तों यहां पर शादाब खान की तो वो थोड़े से इंजड़ हुए और इस वज़ए से उनको टीम के अंदर शामिल नहीं किया गया और मेरे हिसाब से शादाब खान जो हमें अब एक ही दफ़ा खेलते हुए दिखाए देंगे और वो खेलते हुए हमें दिखाए देंगे PSL के अंदर और PSL जो है वो कह लीजे के कुछ ही देर के बाद होगी आपको हम मिलेंगे जल्दी एंड रही बाद दोस्तों अगले आने मले प्लेयर की पाक्स्तान के स्कॉर्ड का जो हिस्सा है वो है बला कॉन वो है गाइस यहाँ पर शाहीन आफरीदी इसा नहीं रहने वाली एंड उस्मान कादिर उस्मान कादिर की एक जो सबसे बेहतरीन चीज जो मुझे लगी है दोस्तों इस सीरीज के अंदर वो यह लगी है क्योंकि गुगली बहुत ही कारामत गुगली है और गुगली जब वो करवाती है तो बेहतरीन किसम की गुगली को अपने नाम किया पहले मैच के अंदर बले ही इएक विक्रट को अपने नाम किया हो लेकिन दूसरे मैच के अंदर अच्छा कमबैक किया और बहतरीन अंदाद से बॉलिंग करवाएगी उनकी जान से यह रही बात व्हभाव्याज की तो वहाब्याज जो है वो उनको आज टीम के अंदर शामिल नहीं किया जाएगा जी विलकल दोस्तों वहाब्याज की जगापर आज नए बॉलर को टीम के अंदर शामिल किया जाएगा और नए बॉलर का मतलब ये हुआ दोस्तों कि आज मुहमद मुसा को मेभी टीम के अंदर चैंस दिया जाए और मुसा की जगा पर एक और बॉलर जो हुआ आज एक और प्लेयर जो हुआ वो टीम पाकिस्तान का हिसा है जफर गोहर इनका नाम है और अब देखना होगा कि जफर गोहर की परफरमिस जो है वो कैसी रहने हम वाली है तो दोस्तों ये रहेगा पाकिस्तान का स्कौर्ड और टूर्णामिंट की यानि की सीरीज के अगर हम बात कर लेती है तो सीरीज के अंदर सबसे ज़्यादा विक्टें जो है वो हारी स्राउफ ने अपने नाम कर रखी है पहले मैच के अंदर उन्होंने दो विकट्स को अपने नाम किया था दूसरे मैच के अंदर उन्होंने चार तीन विकट्स को अपने नाम किया और इस वगत पांच विकट्स के साथ वो नमबर वन पर मौजूद है हारी स्राउफ जबके उस्मान कादिर की दोस्तों अगर हम बात कर लेते हैं तो उस्मान कादिर ने जो है वो चार जो है वो विकेट्स को अपने नाम का रखा है नुमबर दो पर मौझूद है and blessing मुजारबानी ने है जो है वो इस सीरीस के अंदर चार बिगर्स को अपने नाम कर रखा है जो के नमबर तीन पर मौजूद है बरहला जो देखना होगा कि इस किसम की परफॉर्मिस रहने वाली है और इसी बीच वीडियो के ओपर 100 दोस्तों है वो लाइक करते हुए बहुत बहुत शुक्रिया आप तमान दोस्तों का वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए जहां पर यह रहा है दोस्तों पाकिस्तान का स्क्वार्ड और अब बारी है कि मैं आपके स जिन्होंने एक-40 मैचेश खेल रखे हैं वो कहलिजे कि यहां पर टीम का हिसार हैने वाली है ब्राइन चारी नंबर 3 के ऊपर मौजूद हो रहेंगे जो कि स्कॉाड का हिसा है नंबर 4 पर मॉंबा जो है वो स्कॉाड का हिसार हैने वाली है एंड इसके बाद चुमुच बा जो है वो उनका ये final और last match रहने वाला है गाईज और कहलीजे के यहाँ पर final और last match जो है वो दोस्तों इनका कहलीजे के खेला जाएगा और अब दिखना होगा कि ये कैसी performance दिखाते हैं आज के इस match के अंतर आज अब दोस्तों आज अपना last match खेलेंगे एंड इसी तरह अगर हम फराज अकरम की बाद कर लिते तो वो भी stream का हिसा रहने वाली है ने प्लेयर है और अभी तक इन्होंने कोवी match नहीं के रखा शुम्बा जो हो दोस्तों टीम का हिसा रहने वाली मिल्टॉन शुमबा जो ह भूबी टीम के अंदर शामिल रहने वाली है आज और रिचर्ड नागा रावा के बाद जो है वो रिच मॉन्ड जो है वो टीम का हिसर रहने वाले 22 मैचेश खेल रखे हैं रेयान बोर्ल को जो है वो टीम के अंदर शामिल के आज जाएगा सेन विलियम्स जो है वो टीम का हिसर रहने वाले हैं सिकंदर अधा बट जो है वो दोस्तों चतीस मैचेस के लिए हुए जो के आज के स्मैच का हिसर रहने वाले हैं तिंडाई चितारो टिंडाई चितारा जो है वो दोस्तों टीम का हिसर रहने वाले हैं एंड चितारा के बाद अगर हम बात कर लेतें एगले प्लेयर की आईस तो वो होंगे टीम जिंबाब्वी के अंदर टीम डाई चिसारो एंड पिनाशी जो है वो टीम का हिसा रहने वाले हैं विलियम वशिंटन मसा कद्जा को जो है वो टीम के अंदर शामिल के आ जाएंगे विशले मादावेर जिन्होंने दो मैचेस खेले हुए और बेहतरीन परफॉर्मिस दिखाई हुए है वो आज के इस मैच का हिसा रहने वाले हैं जहां पर अब बारी है कि मैं आपके साथ प्रेडिक्टेड प्लिंग लेवन को शेर कर दूँ दोनों टीम्स की जो के आज के इस मैच के अंदर खेलती हुई हमें दिखाई देगी तो तमाम दोस्त जो हैं वो प्रेडिक्टेड प्लिंग लेवन जानने के लिए हमारे साथ ही रहेगा यहां पर आज के इस मैच की प्रेडिक्टेड प्लिंग लेवन के बारे में आपको बता देता हूँ जो के हमें आज के स्मयाच के अंदर जो खेलेगी वो कुछ यू रहेगी गाईज और उसके बाद आपको पिछी रिपोर्ट के बारे में बता दूँगा मैं और वैदर के बारे में बता दूँगा पिंडी स्टेडियम से जो मैच जो हो दोस्तों के लिए जाएगा और वैदर शुड बी क्लेर फॉर आल डे जी बिलकल दोस्तों वैदर जो हो आज के इस मैच का बेहतरीन रहने वाला है लाइक है किसी भी किसम की रेन एक्सपेक्टेशन जो है वो आज किस दिन के अंदर नही जाएगा यह तो दोस्तों अगर हम बात कर लेते हैं पिंडी की पिछ को तो यहाँ पर मूवमेंट होगी यानि के पिछ के उपर जो है वो गेन मूव कर सकती है और बरहल अब देखना होगा कैसी मूवमेंट परवाइड करती है पिछ प्लेयर्स के लिए और रही बात दिखाए रिंगे लाइक पाकस्तान की बात कर लें तो पाकस्तान की रिम के अंदर फखर जमान आज नहीं के लेंगे अब्दुल्ला शाफिक या फिर आबिद अली मिस से एक प्लेयर को जहाँ वो टीम पाकस्तान का आज इससा बनाया जागा फखर जमान की दोस्तों कनफर भरम तोर पर चुटी रने वाली है टीम के अंदर जो मुझे लग रहा है तो दोस्तों आज कहले जीए कि फखर जमान तीम पाकस्तान का रिखनी रहेंगे तो इनकी जग़ा पर कहले जीए कि अबदुला शाफिक को टीम पाकस्तान के अंदर शामिल कि आ जाएगा एन। रह और रही बात बाबर आजम की तो बाबर आजम जो है वह दोस्तों ओपनिंग करेंगे और बाबर आजम के पास आज एक और बहुत बड़ा मौका होगा के वो इस मैच के अंदर खेलें और अपनी टीम को जितवाएं और साथ-साथ अपने अपने रिकॉर्ड को भी बहुत इंप्रेसिव रहा है बाबर आजम का घाईज यहां पर बाबर आजम ने जो है वो 145 स्ट्राइक रेट से खेल रखा है और आज आव इनका स्ट्राइक रेट जो है वो क्या हीज़ेगे 130 का रहता है लेकिन अब इन्होंने अपने स्ट्राइक रेट को बढ़ाया है क्रिकेट के अंदर इस साल के अंदर उन्हें 144 के स्ट्राइक रीट से खेल रखा है और रही बात गाईज पाक्स्तान के अगले प्लेयर की जो के आज के स्मयाच का हिस्सा रहेंगे बाबर आजम के पास बात तो बाबर आजम के बारे में आपको एक और चीज़ बता दूं के बाबर आजम जो है वो नंबर वन पर चले गए हैं 2020 रैंकिंग के अंदर और बरहल अब देखना होगा के इनके प्रफोर्मेंस आज के स्मयाच के अंदर कैसी रहने वाली हैं इसी तरह दोस्तों अगर हम बात कर लेते हैं पाक्स्तानी प्लेयर यानि को जो अगले खेलते आज के स्मयाच के अंदर तो वो होगे बला कौन वो होगे मुहमद हाफीज और मेबी मुहमद हाफीज के जगा पर आभी दली को भी टीम के अंदर शामिल किया जाए मेरे हिसाब से यहाँ पर कुछ यूँ है तबदीलियां सारी की सारी टीम को आज चेंज कर दें तो कोई आज आज नğı नुकसान नहीं रहेगा वैसे टीम पाकस्तान को लाइक अगर आज मुहमद हफीज को नहीं खेलाते फगर जमान को नहीं खेलाते और इन दोनों प्लेऊस के जगा पर अबिदल्लाई शवीक को आपको खिलाना चाहिए और मुहमद हद अधना दोology को आफो लेकिन आज मुहमर इजवान को भी टीम से निकाल कर उनकी जगा पर टीम के अंदर जो है वो आपको रोहेल नजीर को शामिल करना चाहिए और रोहेल नजीर के बारे में आपको बताता चलूंगा इसके रोहेल नजीर जो है वो एक बड़िया प्लेयर है लाइक बाकस्तान की अंडर 19 टीम के अपतान भी रह चुके है ये प्लेयर और आज देखना होगा कि इनको जो है वो टीम के अंदर शामिल के आज जाता है या फिर नहीं तो गाइस ये जो है वो पाक्स्तान के विकेट कीपर बैस्मन आज के स्मैश के अंदर रह सकते हैं और रही बात यहाँ प वो हमें पहले खेलते हुए दिखाए दिए हैं और रही बात गाइस खुछ दिल शाह के बाद आने मले प्लेयर की तो वो होंगे बला कौन वो होंगे आज जे के स्मैश के अंदर फाही मश्रफ और फाही मश्रफ के बारे में आपको बताता चलूँगा इसके वो भी एक आल रूंडर प्लेयर जो के फास्ट बॉलर है वो कहले है के यहाँ पर टीम के अंदर शामिल नहीं है अई और पो रही बात अगले प्लेयर की गाइस तो वो होंगे बहाब रियाज्ज और मोहमद मुसा को मेरे हिसाब शाफ से टीम का हिस्सा बनाया जाएगा और मोहमद मुसा क यही जगा बनती है वहाब रियास के आज की जो है वो टीम के अंदर जगा बिल्कुल नहीं बनती है और देखना होगा कि आज मुहमद मुसा जब आएंगे टीम के अंदर तो किस अंदा से खेलेंगे जी तो दोस्तों अगर हम बात कर लेते हैं यहां पर अगले आने वाले प्लेयर के तो वो रहने वाली हैं यहां पर वहाब रियास के बाद मुहमद मुशा और मुहमद मुशा को में भी चांस जो हो दिया जाए उस्मान कादिर जो है दोस्तों team का हिस्सा रहने वाले है और उस्मान कादिर कि अगर हम बात कर लेती है तो गुगली इनकी बहतरीन रही है लाज जब आपके समके कुगली जो है वो इनकी जानिब से घरबाई गई है आज के इस match के अंदर देखना होगा कि इनकी performance कैसे रहने वाली है गुगली जो है वो इनकी सबसे बहतरीन रही है बहुत ही ज्यादा turn करते हैं गुगली को हलांके इनकी leg spin जो arm gain होती है अब वो इतनी ज्यादा spin और turn जो है वो नहीं होती मुसा भी है हाँ जी भाई मुसा जो है और मुसा आज हमें बेहतरीन अंदास से खेलते हैं वो दिखाए दिंगे और इसी बेच वीडियो के उपर अब 200 लाइक सुने वाली हैं 200 लाइक सुने में एक लाइक की मसी जरूर था कि इस और नेम्स ऑफ प्रॉफिट सो दैट स्वाइब बी केरफ़ल बड़ी अर्श लास वार्निंग यह तो दोस्तों यहां पर अगर हम बात कर लेते हैं मुहमद मुसा की तो वो टीम के अंदर शामिल है उस्मान का दिर जो हम वो टीम का हिस्सा है और अब देखना होगा कि हारी स्रॉफ की परफॉमेंस जो हो आज किस मैच के अंदर कैसी रहने वाली है और अब अब देखना होगा कि कैसी परफॉमेंस रहती है इन दोनों प्लेयर्स की why do you have any problems jee bro I have some problems you are requested to don't use that kind of name here again जीत दोस्तों यहाँ पर अब आब जो है वो टॉस होने में कुछी समय मजीद बाकी है लाइक कुछी वक्त जो है वो टॉस होने में मजीद बाकी है और अब देखना होगा के ऑन से डी माज के इस मैच के टॉस को विन करती है और उनकी जान से क्या डिसीन लिया जाता है यहाँ पर अब टॉस का बग जो है वो कुछी देर के बाद होने वाला है और रही बात इस सीरीस के गाइस तो सीरीस के अंदर बारा चके तेरा चौके लग चुकी है और सीरीस के अंदर अब तक दो मैच इस हुए उननीस विकेर्ट जो है उननीस के अंदर गिर चुकी है और अब देखना होगा यहाँ पर क्यासी परफॉर्मिस रहती है टीम पाक्स्तान और जिमबाबबे के प्लेयर्स जो के एक बड़िया मैच के अंदर हमें खेलते हुए आज दिखाए देंगे गाईज और मैच कब शुरू होने वाला है मैच जो है वो दोस्तों अब से कुछी देर के बाद शुरू होने वाला है लेजेंड गेमर्ड़ लेजेंड गेमर्ड़ यहां पर आप लाइफ चैट के अंदर जो है वो नाम देख दीजे के कब जाकर जो है वो मैच शुरू होने वाला है और जो भी दोस्त वीडियो का लाइक कर रहे हैं हम सब दोस्तों के लिए दो बज़े से लेकर रात को जो है वो कह लीजे के रात तक जो है वो कह लीजे के यहां पर यह मैच जारी रहेंगे अब यह मैच होगा उसके बाद आई पेल का मैच होगा तो एक अच्छी क्रिकेट जो होती हुए में रखें है और उन्होंने जो है वो नंबर वन की पॉजिशन को अपने नाम कर रखा है लाइक बहुत ही बड़ी आ परफॉर्म किया हुए है उनने और रही बात गाईज यहां पर रही बात यहां पर बॉलर्स की तो हारी स्राफ ने पांच विकेट्स को अपने नाम का रखा है पाक्स्तान की टीम के पास आज एक बड़ा मौका होगा कि वो इस मैच को विन करें और मैच को जितने के बाद वो सीरिस के इंदर क्लीन स्वीप करें बरहल अब देखना होगा क्या असा होगा या फिर नहीं ? की एक बड़ा मौका होगा पाक्सान के पास और उनकव या वोकाम आज करना चाहिए वो चाहिए या है पर पहले बैटिंग करनी चाहिए टास जमान की जगाँ पर और वहाँ बयास की जगाँ पर आज जब मुहमद मुसा या फिर किसी और ट्लेयर को जो है वो टीम के अंदर शामिल करें और अपने आपको जो है वो दोस्तों यहां पर चैलेंज करेगी अगर यह टीम तो फिर ही कह लीजे के मैच के अंदर जब आगे ब international series खेलते हुए हमें दिखाई दी कि वो होगी December में, December की 18 तारिख को पाकिस्तान और New Zealand का match खेला जाएगा, एक बड़ा match होते हुए हमें दिखाई दीगा guys और उस match के लिए हम आपके साथ जुड़ जाएंगे on time और रही बात, उस series के तो तीन series, यानि के तीन जो है वो matches उस series के अंदर खेले जाएंगे, T20 के दो test matches जो है, वो खेले जाएंगे, उस series के अंदर और देखना होगा, कौन city मुझ सीरिस को जीती है, T20 matches तो में भी पाकिस्तान की टीम जीत सके लेकिन रही बात यहां पर, अगर test matches की guys, तो test matches को जीतना पाकिस्तान के लिए इतना आसान नह नहीं रहेगा, एंद रही बात वीडियो की तो वीडियो की उपर जो है, वो क्या हीजे के अब साड़े दोसों यनके अड़ाइस तो दोस्तों है, वो लाइक कर चुके हैं बदबश्रों कि आपका legend gamers टाइम को जब आप अपडेट करते रही है, लाइफ चैट के अंदर के क इतने बज़े जो है, यह मैज शुरू होगा, जी तो दोस्तों हम बात कर रही हैं यहाँ पर पाकस्तान की अगले आने वाले दौरे की तो न्यूजिलैंड के साथ जब दौरा होगा पाकस्तान का गाइस तो न्यूजिलैंड से जितना इतना असान नहीं रहेगा, किसी भी के लिए, हमने देखा कि नंबर बन के टीम जो है वो जाकर वहाँ पर इतना अच्छा परहूम नहीं कर सकी, उनको T20 सीरीस तो जीत ली थी, मैं बात कर रहा हूँ इंडिया के टीम की लेकिन टैस सीरीस जो है वो जीतने में कामयाब नहीं हो सकी थी, इंडियन टीम वहाँ प कुछ नहीं पता कब कोई टीम कैसा परफॉर्म कर दे लेकिन अवराल जो है वो जो भी टीम एशिन टीम न्यूजिलैंड के अंदर जाती है तो न्यूजिलैंड के अंदर जाकर कह लिजे के उनकी जाने से इतना अच्छा नहीं खिला जाता इस चीज़ की जो हो तारीख तो डोग या था और पाक संकी टीम ने दस विक्टों से हराया था और रही बात यहां पर यहां पर इस सीरे जो कुछ ऐसे ही रिजर्ट पर डियूस करेगी और इसके इलावा अगर हम बात कर लेते हैं यहाँ पर अगले आने वाली सीरीज की लाइक अगले आने वाले मैच जब खतम होगा तो यह दोनों सीरीज यह दोनों कह लिजे के एक टूर्णामेंट आईपेल का और यह सीरीज भी मुकमल हो जाए होते हुए हमें दिखाए देगी यहाँ पर प्येस जो होगी 14 तारीख से पहला मैच होगा और 14 को पहले मैच के अंदर हमें मुलतान सुल्तान और कॉराची किंग्स के टीम के टीम केलते हो दिखाए देगी और वो मैच तीन वजे शायद हो पाकिस्ताणी मताबक दोपहर को नैशनल स्टेडियम कराची से वो मैच खिला जाएगा एंड अप हम जो है वो लाइव आएंगे PSL के मैचेस के अंदर भी और PSL की जहां तक बात रही दोस्तों तो PSL हम अपने दूसरे चैनल ट्रैक्नो रिकॉर्स के उपर लाइव करेंगे जिसके उपर इस वरे दोस्तों प खिला जाएगा और PSL के मैच के लिए हम आपके साथ एक ब़से लाइव आ जाएगे गई और उस दिन मैच तीन बजे धर होता है तो तीन बजे मैच होगा टीम थाल लीजे के मुलतान सुल्तान कराची का मैच खिला जाएगा तो कराची के जीतने के चांसες थोड़े ज्यादा होंगे and रही बात ग concerned अगले आने वाली टीम के तो अगले आने वाली दीन के अंदर जो शाम को मैच होगा वह तना होगा कर देखना होगा कि उस मैच को वह कौनसे टीम बिन करती है एक मैच जो हैब वहहों क्वालिफाइर होगा एक मैच इलिमिनेटर होगा और 15 ता जो है वो हो रही होगी लेकिन मुश्किल ही है कि हम उस लीक को कवर करें और उसके बाद 27 तारीख से दुबारा से लंकान प्रीमेर लीक का आगाज होगा और लंका की प्रीमेर लीक के बाद जो है वो दोस्तों यहाँ पर कह लीजिए कि लंका की प्रीमेर लीक का आगाज 27 ता साथ जितने मैच उस सीरीज के हो सके उनको भी हम जो है वह लाजमी तॉर पर कवर करने की को कोशिश करेंगे गाइस और एक और सीरीज होगी इंडिया वर्ट्स ऐस्ट्रेलिया सीरीज होगी गाइस 27 तारीख से ही उसका पहला वंडे मैच खिला जाएगा तो उस मैच को भी ज जो है वो 27 तारीक से शुरू होने वाले हैं सो अब देखना होगा कि क्या situation जो होगा इस रहती है आज रोहेल नजीर खेल सकते हैं टीम के अंदर आज जो है वो दोस्तों अब दिल्ला शफीक ओपनिंग कर सकते हैं जो हर जमान की जगा पर टीम के अंदर आज मुहमद मुसा टीम के अंदर खेल सकते हैं तो ये तीन तब्दिलियां जो है वो लाजमी तोर पर टीम पाकस्तान के अंदर की जाएंगी जहां पर अब टॉस होने में कुछी वक्त जो है वो दोस्तों मजीद बाखी है प्लेयर्स ग्राउंड के अंदर मुहजूद है और ग्राउंड के अंदर रहकर प्लेयर्स जो है वो वर्म अप कर रही है इस वकत और अपने आपको जो है वो दोस्तों इंटरेटेन कर रही है और दोस्तों अगर हम बात कर लेते हैं इस मैच के 30-20 मैच और उसके बाद ये सीरिज मुकमल हो जाएगी और इस वकत कहलीजे के टॉस होने में लगबग कहलीजे के 12-13 मिनट कबक जो है दोस्तों मजीद बाकी है और देखना होगा टॉस को जो है वो कौन सिटी मुन करते हैं जिमबाबबे के टीम की बात कर लेते हैं ब्रेंडन टेलर जो पिछले 2-2 मैचस के अंदर फेल रही हैं उनको आज अच्छा परफरम करना होगा और यकीनी तोर पर उनको जब अपनी टीम को ये मैच जित्वाना ह होगा अदरवाइस उनकी टीम के लिए लाइक अगर ब्रेंडन टेलर अच्छा परफरम नहीं करते गा इस तो उनकी टीम के लिए जितना जो है मुश्किल हो जाएगा इससी तरह दोस्तों अगर हम बात कर लेते हैं यहां पर मुज़राबानी की तो वह अच्छी बालिंग क दोस्तों वीडियो को लाइक और चानल को सब्सक्राइब कर दीजेगा जहां पर अगर हम बात कर लेते हैं गाईज जिबावे के अगले प्लेयर की तो वह है मदवीरा मदवीरा ने जो है वह हो कह लीजे के बड़िया क्रिकेट जो है वह गाईज खेल रखिए इस टोड़ा रहने वाली है जहां पर एक बढ़िया मैं आचेक अच्छा मैं जो होते हुए दिखाई देगा और अब टास वह होने में कुछ हिवक्ट जो है वह दोस्तों मजीद बाकी है दोनों टीम्स के प्लेयर ग्राम के अंदर मौजूद है और ग्राम के अंदर रहकर दोनों टीम्स के प्लेयर जो है वह दोस्तों इस बगत अपने क्या लिजे कि यहां पर आपको इंटर्टेन्मेंट और वार्म अप करने कोई कोई कोशिश कर रहे हैं और गाईज रही बात जिम्बावी की टीम की तो हम डिसकेशन कर चुके हैं मदब वीरे ने एक 50 बना रखे 70 रंस की बेहतरीन पारी खेली थी उन्होंने पहले टीफरंटी मैच के अंदर और आज देखना होगा कि उनकी परफॉनस कैसी रहती है लेकिन अगर हम बात कर लेते टीम पाक्स्तान की गाईज तो पाक्स्तान की टीम के अंदर जो आज प्लेयर शामिल रहने वाली हैं वो होगे बाला कौन वो होगे गाईज यहाँ पर पाउप सकेलटन प्लीज टॉक अबाउट क्रिकेट हीर तमाम के तमाम दोस्तों है वो क्रिकेट के बारे में बात करिएगा और इसी बीच तीन सो दोस्तों है वीडियो को लाइक करते हुए बदबश्यों कि आपका वीडियो को लाइक एंड चैनल को जहाँ वो अगर आप मुझे सुन रहे हैं तो मैं आपको लिंक प्रवाइड कर रहा हूँ लाइफ चैनल के अदर जल्दी से तमाम दोस्तों के उपर जाईए और मुझे जोईन कर लीजे दूसरी लाइस्ट्रीम के उपर क्योंकि ये लाइस्ट्रीम जो है बंद होने वाली है और मैं आपके साथ ख्रिक के ऊपर ही मौझोद रहूगा तो तमाम दोस्तों हमारा साथ ख्रिक टेल गल नहीं दोस्तों है मैम लाइफ मौझोद हूँ जो इस वीडियो के नीचे दहीं आपको मिल जाएगी कि अवन गाइस एक साथ तमान दोस्ट जो है वह आज जाईएगा हमारे दूसरे चानल के उपर करती है जिम्बाब देखे टीम के प्लेयर्स को आज टॉस को जीत करें पहले उन्होंने बैटिंग की हुई है दोनों मैंसिस के अंदर देखना होगा कि आज भी उनकी जान से बैटिंग पहले ली जाती है या नहीं जी हाँ गाइस देखने वाली बात ये होगी के अब जो है वुनकी जान से बैटिंग ली जाती है यहाँ पर अब टॉस होने में पाने से छे मिनर का वक्ट जो है मजीद बागी बाद बश्यों के आप तमान दोस तोगा साथ रहने के लिए पाकस्तान की प्रेडिक्टिड प् के लिए रही कि रेडिक्टिड प्लिंग्लरन को हम दि Gregory Tings, तो प्रेडिक्टिडीड प्लिंग्ल्मन के बारे में आपको बाद में बताहूंगा सबसे पहले आपको बता दो कि पाकस्तान और जिंबाव odor के इसमाय तैडर्मार्बाहा माले has just है दोस्तो है अर यह यहां के बाबर आजम की बाक्स्तान का हिस्सा मुखेंगे लिए कृ। और अगर महां से यह भागी यॐ लेकर यह Bengal वाली को प्राफीज आगर वाले प्लेयर की तो वह करें हैं टीम के अंदर जो है वो शामिल नहीं करना चाहिए और हफीज की जगा पर ने प्लेयर को टीम के अंदर शामिल करना चाहिए यही बात है ना हर जगा पर हर किसम के जो लोग है वो पाय जाते हैं आप किसी खराब एक बंदे के खराब होने की वज़ास से सब को खराब या फिर सब को बुरा जो है वो नहीं बोल सकते हैं ऐसा ही है बाई कहाई पर भी सब के सब अच्छे लोग और नहीं पाए जाए ये तो दोस्तों आपको बता दूँ कि यहां पर अब खुश दिल शा को टीम का हिसा रखा जाएगा मुहमर रिजवान की जगापर रेक और नए प्लेयर को टीम के अंदर शामिल किया जाएगा जिनका नाम है रोहेल नजीर एंड रोहेल नजीर के बाद खुश दिल शार खुश दिल शा के बाद मुहमद मुसा टीम का हिसा रहने वाले हैं और इसे बेच इसे बेच यहां पर कह लीजे के वीडियो के उपर अब साड़े तीम सो दोस्तों है वो लाइक करते हुए बहुत वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए जहां पर अब मैच का आगाज जो है वो गाईस होने वाला है मैच का आगाज जो होगा जिस होने वाला है कुछ ही वक्त जो हो मजीद बाकी है मैच का आगाज जो है वो होने में and let's see what will happen in this match जहां पर कहली जिये के टीम पाकिस्तान की कोशिश होगी कि वो टास को विन करें और टास को जीते हुए पहले इस मैच के अंदर बैटिंग करने का जो है वो फैसला करें और अपने आपको चैलेंज करें ये प्लेयर बरहल अब देखना होगा क्या असा होता है नहीं रही बात बॉलर्स की तो पाकिस्तान की टीम के अंदर उस्मान कादिर जिन्होंने गुगली बहुत ही ला जवाब करवाई हुई है फही मश्रप माफ की जिगा इमाद बसीम और शादाप खान इस सीरीज का हिस्सान नहीं बनाया गया तो शाहीन आफरीदी को भी जो है वो टीम का हिस्सा नहीं बनाया गया तो मेरे हिसाब से ये प्लेर बड़ी अप्लेर साबित हो सकते हैं लाइक पाकिस्तान की टीम के अंदर जिनका नाम है उस्मान कादिर और इनको टेस्ट करना है कर यकिनी तो पर अच्छी चीज रही है होंगे 600 के उपर दो समार साथ पहुंजो दें मैच का टास होने में कुछ ही बक्त जो है मजीद बाकी है पीच रिपोर्ट के दोस्तों अगर हम बात कर लेते तो पीच जो है वो यहाँ पर अच्छा बिहेव करती हुए दिकाई देगी पाकिस्तान की डिम पहले बैटिंग करती है दोस्तों पहले बैटिंग करते हुए पाकिस्तान की डिम को इस मैच के अंदर बड़े रंस को जोड़ना चाहिए यहाँ पर अब टॉस होने में लगबग दोस्ते तीन मिनर का बग जो होगा इस मज़ीद बाकी है और अब देखना होगा कि कौन से डिम आज के इस मैच के डॉस को विन करती है और उनकी जान से क्या डिसीन जो होगा इस लिया जाता है कि अगल कर दोस्तब साथ मुझद बढ़ने के लिए अपने प्यार को शोग करने के लिए तमाम दोस्त जो हैं वह हमार्षात मुझद बढ़ने के आपका जहां पर अब अब जो है वह लगाईस मैंच का आगाज होने में कुछी वक्त वह मजीद बाकी है लाइक हम तौस होन आप बोल सकती हैं कि हम पर दो बच्च के सतावन अठावन मिनट होचके हैं और अब दो से तीन मिनर का बग जो है वो मजीद बाकी है टॉस होने में और अब देखना होगा कि कॉन से टीम आज के स्मैच के टॉस को विन करती है और उनकी जानेश से क्या जो है वोड लिया जाता है आज से क्रिकेट को ब्रेक लगेगी आज और कल को विमिन्स बिग बैश लीग के मैचेस तो खेले जाएंगे लेकिन उन मैचेस को कवर करना हमारे बस में होगा लेकिन यह है कि हम उन मैचेस को मुश्किल ही कवर करेंगे बरहल अब देखते हैं क्या सिचुशन जो हो गाईज रहती है थैंक्स अलोड गाईज फोर स्ट्रिंग हेर बहुत बहुत शुक्रिया आप तमाम दोस्तों का साथ रहने के लिए जहां पर अब जो है वह गाईज कह लिए के टस मैच का होने बाला है कुछ ही वक्त जो है वो मैच के अंदर यानी के टस होने में मजीद बाकी हैंड देखना होगा के कौन से टीम आज के स्मैच के टॉस को विन करती है और उनकी जाने से क्या डिस्टीयन और क्या फैसला आज लिया जाता है तमाम दोस्त को बताता चेलों के पिछ रिपोर्ट जो है वो इस वागत पेश की जाएगी और पिछ रिपोर्ट की जहां स्मैच के अंदर और एंड लेट सी वाट विल हैपन इन इस मैच और कांशी टीम जो भी इस मैच को विन करती है जी तो दोस्तों यहाँ पर एक बड़िया मैच एक अच्छा मैच होते हूँ इन दोनों टीम्स के दर्मयान और अब जो है वो टॉस होने में दो मिनार का बग जो है मजीद बाग ही है और अब रुमीज राजा जो है वो दोनों कप्तान के साथ तयार हैं दोस्तों और रुमीज राजा जो है वो कह लीजे के बाबराजम जो है उस्टिके को उचा लेंगे और रब टॉस का फैसला आएगा थो है और अरे भाई ऐर भाई आरे भाई ने टॉस को बीन कर लिया है गाई यहां पर और Zimbabwe की टीम की जाने बस से जो है वो कह लिजिए कि यहां पर अब जो फैसला किया गया है वो कुछ यूँ फैसला किया गया है कि उन्होंने पहले बैटिंग करने का जो है वो दोस्तों फैसला कर लिया है पांच दोस जो है मजीद वीडियो को लाइक करेंगे तो यहां पर वीडिय करने का फैसला कर लिया है और बुरी ख़बर जो है दोस्तों यहां पर कह लीजे के यहां एक थोड़ी सी रहते हुए पाकिस्तानी प्लेट के लिए क्योंकि उनको पहले बैटिंग करनी चाहिए थी लेकिन अब उनकी जान से पहले बॉलिंग की जाएगी और अब जो है वो कह लिजे के यहां पर रहसाद नहीं हुए तो इसके लिए आप तमाम दोस्तों को हमारे साथ ही रहना चाहिए जहां पर टॉस हो चुछका है और जिंबावे के टीम ने डॉस को जीते हुए पहले बॉलिंग करने का फैसला किया है और आज कह लिजे के जिंबावे के टीम को वन सैडिड नहीं बनाना चाहिए इस मैच को बड़े अंदाज से कहलना चाहिए वैसे मेरी ख्वाहिश थी कि आज पाकस्तान की टीम पहले बैटिंग करती में इस मैच के अंदर अच्छा स्कोर बनाती है और अच्छे जो है वो इंटर्टेन करती तमाम के तमाम फैंस को लेकिन अब ऐसा नहीं हुआ और दोस्तों अब दोनों टीम्स के प्लिंग 11 का इलान किया जाएगा और अब देखना होगा कि दोनों टीम्स के अंदर कॉन कॉन से प्लियर रहे रहे जी तो दोस्तों यहां पर कह लिजे के अब जो है वो दोनों टीम्स के प्लिंग 11 का इलान किया जाएगा देखना होगा कि दोनों टीम्स के अंदर कॉन कॉन से प्लियर रहते हैं और इसे भी साड़े चार सो दोस्तों वीडियो को लाइक करते हुए और आपको यह चीज़ बता दूगा इस के यहां पर यहां पर अब जो है वो दोनों टीम्स के प्लिंग 11 का इलान किया जाएगा और फोकल बस अगर आप हमार साथ मौझूद हैं लेजेंड गेमर्स अगर आप हमार साथ मौझूद हैं तो लीज वराहे महरबानी आपसे गुजारिश है कि लाइट चार के अंदर ख्याल रखें कि कोई किसी को बुरा ना बोले आपसे मैं बोलना चाहूंगा आपको ख्याल रखना होगा इसी इसका लाजमी तोर पे आपसे मिले राहे इसकी कोई एसके लाजमी तोर आप़र आपको थाल रखना है घ्ट दूर आपको लाजमी तोर आपको ख्याल रखना होगा रखना है कर दोपते हैं, और भान कर दो कि अवार पड़ो तर प्रश कर दो भाइस हैं कि एना तो बाहरा हैं कि अवार कर दो प्रूब लगारा है कि अवारा भान का पूब हैं जी तो दोस्तो अब दोनों टीम्स का स्क्वाड आपके सामने मौजूद है लेकिन अप्लेंग लेवन का इलान भी आप से कुछ ही देर के बात कर दिया जागा जिंबाबवे के टीम ने जो है वो टॉस को विन कर लिया है और उन्होंने टॉस को जीते हुए पहले अगें दा बैटिंग करने का जो है पहले फैसला कर लिया है बहुत बहुत शुक्रिया आपका अदेटर भाई थैंक्यू सो मच फूर स्ट्रिंग हेर कोकल बस भाई जर आपने छुडियां को लहाडे थोड़े से तेज कर लिजिए और जो भी गलत Santo language काम इस्तमाल कर रहा है उसको रोकें आर रहा है यह तो अच्छी बात नहीं है न फिर के जो भी आता है गलत Santo language काम कर इस्तमाल करता है बन्दा कर दो झाल झाल जी तो दोस्तों प्लेइंग लेवन के थे गई सा डी आरे आरे सोरी सोरी मेरी एटेंशन स्थोरी सी डायवर्ट थी लेकिन अब जो है वो प्लेइंग लेवन के उपर आपके साथ में बातचीत कर लेता हूं गाइस के दोनों टीम्स के अंदर कौन कौन सी है दिए जहां वो श दीरा नहीं है कि यहां पर लोग इस एक दूसरे को बुरा बला बोले तो यह सिच्विशन है गाइस के अब मैच का टॉस हो हो चुका है और इस टाइम के अब दोनों टीम्स के प्लेइंग लेवन के बारे में आपको बता दू मैं यह दोनों टीम्स के अंदर कौन कौन से प प्लेयर आज इंकलूड रहने वाली हैं वो कुछ यू रहेंगे लाइक पाकिस्तान की टीम्स के अंदर जो हैं वो कह लीजे के अरे भाई कि ने पाकिस्तान भी प्लेइंग लेवन एक साथ है हाँ जी दोस्तों अगर हम बात कर लेती हैं कीम्स कि तो फखट जमान बाबराजम हैदर अली अबदुला शाफिक खुश दिल्शा मुहमर इज्वाण इमाद बसीम उस्मान कालीर मुहम्द मुसा हार इस्रौ मुहम्मद हुसनेयन के साथ साथ ये तमाम के तमाम प्लेयर जो हम वो टीम पाकिसान का हिस्सा रहने वाली ही हुआ हुआ है जी हाँ गाइज पाकस्तान की टीम के अंदर पाकस्तान की टीम के अंदर जो हो गाइज पहली ये कि हाँ पर फखड जमान बाबर आजम हैदर अली अब्दुल्ला शफीक खुछ दिल शाह और अब्दुल्ला शफीक को टीम के अंदर शामन के आगा फखड जमान को क्यों खिल यार वैसे ये बात थोड़ी सी समझ से बाहिर है कि फखर जिमान को जो है वो टीम से क्यों खिलाया टीम में जो है वो क्यों चामिल किया गया है हलांकि मेरे हिसाब से आज उनको मौका दिया गया है लास्मन और एक चीज़ आपको बता दूंगा इसके फखर जमान जो है वो कह करेंगे और एक चीज़ आपको बता दूँ कि अगर पखर जमाना अच्छा परफॉम्ट कर लेती हैं तो फिर कह लीजे कि उनकी जानिप से यकीनी तोर हां मैं देख रहा हूं जी हां जी बहुत बश्यों करें आपका करेंगे आपका साथ रहने के लिए करेंगे हो parfois मैं बता हूं जाते ङायाँ हैं जाते हरें कि अगर वBeसर कि अगर झाल अगर रहना कि एbes रहल पाक्स्तान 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 चुट विन इस मैच और लग भी ऐसा रहा है कि पाक्स्तान की टीम जो हो आज के इस मैच को विन कर सकती है लेकिन बाकी बातें बात की पाक्स्तान के स्कॉट को ही जो हो अभी तक शो किया जा रहा है पाक्स्तान की प्लिंग 11 को जब शो किया जाएगा तो इस बारे में भी आपको जो है वो मैं बता दूगा कि पाक्स्तान की टीम के अंदर कौन कौन से प्लेयर्ज जो हैं वो शामिल आहें कि इस तुछ धोडा से पता रहा था जो भी गर्त लेंग्वज का इस इसको फॉरन से उडाना आपका काम है उंसे फिर नहीं हो रहा हो हु कि णसे आपसे भी हेंडल सी अघूह रहा हो नहीं नहीं हो रहा जो भी दोस्त महर उनाहसा है और आपसे से कीश KP करने पड़ेंगे moderator shift में क्योंकि मेरे उपर अतराज आ रही है कि आपसे लाइव चैट जो है वह हैंडल नहीं हो रही कि तो इन अतराजाद को लेकर मैं नहीं जी सकता जी तो दोस्तों सोहेल तन्मीर को क्यों खिला गया है तो भाई मेरे ऐसा कुछ भी नहीं है और बस थोड़ा से वेट करिये प्लिंग 11 का वेट है मुझे भी जो के प्लेयर्स के साथ जब भी आएगी तो मैं आप पोल्स ज़रूर बताऊंगा कैसी लगी बैटिंग आरे भाई प्लिंग 11 गुम हो गई हमारी आज चलिए हम देख लेते हैं इसको पाकिस्तान की टीम के अंदर फखर जमान को आज फिर से मौका दिया गया है गाईज और देखना होगा कि फखर जमान की परफॉमेंस आज कैसी रहती है पाकिस्तान की टी और बाबर आजम के दोस्तों जहां दब बात रही तो बाबर आजम जो है वो कप्तान है टीम पाकिस्तान के अंदर यकिनी तोर पर अरफ। पखट जमान नमबर वन पर बाबर आजम कैप्टन नमबर दो पर और नमबर तीन पर जो है वो है दर अली टीम का ही सा रहने वाली है और नमबर कह लीजे के चार पर अब्दुल्ला हैदर वली रहने वाली है नमबर तीन पर अब्दुला शाफीक जो है वो नमबर चार पर टीम के अंदर रहने वाली है मुहमद रिजवान के जहां तक बात रही तो उनको आज टीम के अंदर फिर से शामिल किया गया है मुहमद रिजवान के बाद जो है वो इमाद वसीम टीम का हिसा रहने वाली है इमाद वसीम के बाद पाकिस्तान की टीम के अंदर उस्मान कादिर को जो है वो शामिल किया गया है मुहमद मुसा जो है वो टीम के अंदर रहने वाली है हारिस राउफ टीम के अंदर रहने वाली है गाईज और देखना होगा के पाकिस्तान के ये तमाम के तमाम प्लेइर्स कैसा परफॉर्म करते हैं और क्या ये अपनी टीम को जितवाने में जो है वो काम या बहँ पाएंग ये नहीं और अब फाइनल प्लेइग लेवन के बारे में आपको बता दीता हूं गाईस पाइनल प्लेंग 11 के बारे में आपको बता देता हूँ ण। पाकसान की टीम के जो पहले हम बात कर लिए थे जिमबाबे की प्लेंग 11 की ग़ाइस तो जिमबाबे के अंदर ब्रेंदन टेलर एंड ब्रेंडन टेलर ऐसे विकेट कीपर जो हम भए खेलते हुए में दिखाई द जो कि आज कप्तानी करेंगे अब देखना होगा कि उनकी परफोर्मस कैसे रहने वाली है इस मैच के अंदर रही बात टीम की तो टीम के अंदर जो अगले प्लेयर रहने वाली है गाईज वो होंगे प्रेग एर्वाइन और क्रेग एर्वाइन की दोस्तों जहांगे बात की जाए तो प्रेग एर्वाइन ने 24 जी हां गाइज प्रेग एर्वाइन और जिदुनी 24 मैंचेज खेल रूखें मिल्टन सुम्बा ने जो है वो कोई मैच नहीं खेला जो के आज का मैच खेलेंगे बेजले मैदावीर ने दो मैचेज खेले हुए हैं रियांद बर्ल ने आठारा मैचेज खेले हुए हैं अरे भाई की हो गया लेजिंड गेमर सौरी गाइज आज जो है वो थोड़ी सी जो है वो क्या दीजे के अटेंशन थोड़ी सी डाइवर थी अब और लियांद बोर्ल टीम का ही सरहने वाली हैं अठारा मैच जो है वो थो ने खेल रखे हैं झाल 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 और दोस्तों मदा वीरे ने बहुत ही बड़ी अपरफॉर्म किया हुआ है र्यांद बोर्ल ने अठारा मैच जो है एल्टन चगवरा ने वच्पन मैच जो है फ्यास अक्रम मूम ने जो है वो कोई भी मैच जो है वो नहीं खेला हुआ रही बात ब्लैसिंग मजरबानी कि तो उन्होंने दो मैच जो हुए है और रही बात वचिंटन मसा का जिसा की तो उन्होंने बारा मैच जो हुए है पाकिस्तान की प्लिंग लेवन की तो पाकिस्तान की टिंग के अंदर फखर जमान देंटालीस मैच जो हुए है रही बात बाबराजम की तो उन्होंने तो उन्होंने तीन मैच जो हुए है अबदुल्ला शाफीक जो है वो आज अपना डेब्यू मैच खिल रहे है लैटसी के इनकी परफॉर्मेंस जो है वो कैसी रहने वाली है और किस परकार ये परफॉर्म करते हैं आज किस मैच के अं मैच रहने वाला है मुहमर इज्वान ने 20 मैच खेले हुए है गाईज एंड इमाद वसीम जो है वो कह लीजे के 40 मैच खेलते हुए हमें दिखाई देंगे उस्मान कादिर जो है वो दो मैचेस खेल चुके मुहमद मुसा ने एक मैच जो है वो खेला हुआ है गाईज एंड हारी स्टाफ ने पांच मैचेस खेले हुए है जब के मुहमद मुसा चे मैचेस खेल चुके हैं जो के आज के इस मैच का जो है वो गाईज हिसा रहने वाली है तो दोस्तो मैच का आगाज अब होने वाला है और मैच के आगाज की अगर हम बात कर लेते हैं तो एक बेहतरीन मैच जो है वो होते हुए इन दोनों टीम्स के दर्मियान हमें दिखाई देगा जहां पर अब कहा लीजे के 10 मिनर का बक जो है मैच का आगाज होने में मजीद बा एक चीज जो खराब हुए टीम पाकिसान के लिए वह यह हुए के महने टीम के अंधर इतनी ज्यादा तबदीलियां नहीं की इनको तबदीलियां करने चाहिए थि फख़ए जमान को ज़ह है वाइजडरेस देना चाहिए मेरे हिसाब से वकट जमान को जह हो गाइज रेस देना चाहिए जय चाहिए लिए गिए आएज लाइज बाइज रेसे होगा जाएज में ले leगष देकरे स्वापन देकर देकरे के दिदेंगादे कि आना चाहिए लाइज अजे वगए ऑजड़े डाएज़ेसे हो गाइज है झाल झाल जी तो दोस्तो जी तो दोस्तो अब दिख्थे हैं कि क्या सिचूशन रहती है इस मैच की जहां पर मैच का जो है वो रह सोच गया और इसी भी साढ़े 500 दोस्त जो हैं वीडियो को लाइक कर चुके हैं बहुत बत्षूक्रिया आपका वीडियो को लाइक एंड गानल को जो है वह सब्सक्राइब करने के लिए वह सब्सक्राइब करने के लिए वह सब्सक्राइब करें विए वह सब्सक्राइब करने के लिए भी बेर्स हमार साथ मौझूद हैं लेजन्ड गेमर जो है वो हमार साथ मौझूद हैं तो इट विल बी अ गूर थिंग कर सकति काहिं लेए को talking कर दो के नवर्स के बमक। कर सकते हैं अभाई मेर सीटिए, उस में विल फृप हमार साथ सो गाइज मैच का आगाज होने वाला है थेंक्यू बड़े बाई क्या जी कौन सी बड़े बाई को थेंक्यू बोल रही है आप पाक्स्तान और जिम्बावे जी तो दोस्तो फाइनली तो पर एक दबाई फिर हम मैच को जान ले तें? क्योंकि अभी 6 मिनर का बग जो है मजीद बाकी है तो अगर हम मैच के प्रिव्यू को एक नजर देख लेते हैं मैच का प्रिव्यू जो है वाज कुछ यू रहने वाला है पाकिस्तान और जिम्बाभी के टीमों के दिर्माइन ये तीसरा पाकिस्तान के टीमों फेरसे बालिंग करवाते हैं वो दिखाए दीगी लाइक अगर हम देख लेते हैं टीम जिमबाबवे को गाइस तो जिमबाबवे के टीम की जो प्लेइंग 11 होगी क्योंकि उन्हें टॉस को विन किया और टॉस को जीते हुए पहले बालिंग करने का फैसला किया गया है उनकी जान से तो ब्रैंडन टेलर जो है वो पाकिस्तान क मैचस के ऐसे खेल रखे एए तो यह इंदर से जाती हैं ब्लैसिंग मज़ाबादी ने दो मैचस को खेल रखा है एंड रही बात वेलिंटन मसा कादजा की तो उन्होंने 12 मैचेज खेल रखा है एंड लेट से के उनकी जो है वो क्रिकेट क्यासी रहती है अगर हम देख लेते हैं यहां पर टीम पाकिसान को तो पाकिसान की टीम के लिए अन्दर वोड्यो को लाइक हो गार सोने में मैच का आगाज जो है वो होने में कुछ ही वक्त जो है वो मजीद बाकि है अब्धुल्ला शफीक की तो वो नमबर तीन चार्ट पर खेलते हुए में दिखाए दिएगे खुश दिल्शाद नमबर पांच पर खेलेंगे टीम के अंदर एंड रही बात मुहमद रिज्वान की तो उन्होंने जो है वो कह लिजे के 20 मैचे जो है वो खेल रखे हैं डरही बात माज वसीम की तो उन्होंने 40 मैचे जो है वो खेल रखे हैं उस्मान कादिर ने दो जो है वो कह लिजे के मैचे खेल रखे मुहमद मुसा ने एक मैच खेल रखा है हारी स्रौफ ने पांच मैचे खेल रखे हैं मुहमद तो उसना नीचे मैंचिस खेल रखी हैं इखा और अब जो हो दोस्तो दोनों जमबावियन ओपनर्ज जो है वो ग्राउं का रूप करते हुए देखना ओगा कि इनकी जानिर से किस किसम खेली जायेगी और किस अंदाज से जो है वो ये दोनों प्लेइट्ष ओपनी करते हैं तीम जिम्बावे का जैसे उन्होंने आखरी बंडे मैच जो है वो खेला वैसे ही उनको आज आखरी ट्वंटी मैच जो है वो खेलना पड़ेगा एंड लेट सी के कैसी पर्फॉर्मिस जो है उनकी रहने वाली है अब्दुल्ला शाफीग जो है वो टीम का हिस्सा रहने वाली है अब्दुल्ला शाफीग के साथ हैदर अली को जो है वो टीम का हिस्सा बनाया जाएगा जिस मैस के अंदर जो है वो कैसी रहने वाली है हुआ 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 है मैच का बाकाइदा तोर पर आगाज जो है वो होते हुए सफरे राजा हमार साथ हैं वाली कमस्तलाम वेल्कम टो दिस लाश्ट्यूम अईली गेंद पढ़ने के बाद अंदर की जानिबाई गेंद इस गेंद को डिफरेंट कर दिया है थर लेक्सार की जानिब फिल्टर ही माजूद एक और सिंगल लेते हुए टीम जिंबावी के प्ल प्लीज्ट को कर जो आजाएगा बस थोड़ा से बेट कर लिए आप तमांदोस फोर काट जो है वो अब आ जाएगा रसकोर काट जो है वह बाइसता हैसता से आते हुए क्योंकि इसमेश को उतना हाई प्रफाइल मैच जो हो नहीं समझा जाता सो दाट सब्स्वाइब जो score card makers हैं जो कह लिजे कि यहां पर score card को update करने वाले लोग हैं वो इतनी ज्यादा अच्छे अंदास नहीं कर पाते हैं यहां पर अगली game को leave किया है जाने दिया है विकर्ट के पर के बास एक और dot delivery और dot delivery के चलने के बाद अब जो है वो मैच के अंदर score जो है वो गाइस रहते हुए एक टीम जिम्बाविका बिनांके से विकर्ट के नुकसान पे हाँ अगर यही IPL के मैच ना होते तो मुझे लगता है कि यहां पर स्कूर कार्ड को भी बहुत ही जल्दी से अपडेट किया जा रहा होता लेकिन ऐसा नहीं है क्योंके सारी की सारा क्रिक्ट क्रिकेट वेपसाइट्स के IPL के मैच इस की तरफ मुझे है स्कूर कार्ड को इतने अच्छा अंदास है वो मैच नहीं कर पाती यहां पर यहां पर मना किया साथी प्लियर टेलर ने चीमूच अबाबा को और एक रहते हुए स्कूर टीम जिम्बाबे का बिना कि से विकट नुक्सांबर तीन गिनों के बाद जिम्बाबे के टीम ने टास को इनकिया टास को जिते होए भ़हले बिलेबादी करने का फैसला कर लिया जहां पर रब तीमोचा बाबा, जो हैं वो जीरो के स्कोर पर मौझूद, ब्रेंडन टेलर एक के स्कोर पर मौझूद, दो गिनों का सामना करखे मुहामद असनान ने, कीन गिन एक रवाई है और तैन के उपर उन्हों ने जो है वो कोई भी विकर्ट को अपने नाम नहीं कया जहां गी गेन लेकर स्टीयूशन के यह को रही है यह इन दर वन्डी के बाद बाहर के जान निखली गेन इस गेन को डिफ الرेंट कर दिया है पॉइंट की जानेब फिल्टर मौजूद एक और डॉट डिलिवरी तो बहतनी नागाज रहा है मुहमद अस्नेयन का जहां इस गेन को डिफेंट कर दिया था और विसी बीच अब जो है वो मैच के अंदर सिचुएशन कुछ ही हो है गाई इसके स्कोर रहते हुए इस दो टीम जिमबावे का बिना किसी विगर की नुकसान पर पांच गेनों का खेल मुकमन होचका है जिमबावे के टीम को आज बड़ा स्कोर बनाना होगा वन साइडिड मैच नहीं रखना होगा और अच्छी अंदास से जो है वो आगे बढ़ना होगा टी जो है वीडियो को लाइक कर चुके हैं बहुत बहुत शुक्रिया आपका वीडियो को लाइक एंड चैनल को जहाब सब्सक्राइब करने के लिए जहां पर एक बेहतरीन मैच एक अच्छा मैच चलते हुए इन दोनों टीम के दर्मियान अगली गेन दास चुम के बाट जाते अब देखना होगा कि उनकी जान से कैसी परफॉमेंस दिखाई जाती है सास से उपर दोस्त जो हैं हमार साथ मोजो दें वल्कम एवर्यवन टुदिस लाइव जिम जहां पर ब्रेंडन टेलर जहां वो कह लीजे के एक रंड बनाकर स्ट्राइक पर मोजो ने दो गिनों का सा अब देखना होगा कि उनकी परफॉमेंस आज के उनकी रहने वाली है जहां पर जिम बाद्बे के टीम ने टॉस को जी था और टॉस को जी थे हुए पहले बैटिंग करने का फैसला किया कि मुच बाबा इस बाटिंग उन मन एंड ब्रेंडन टेलर एक पर मोजो ने तीन गिनों का सामना करका है मोहमद असने ने कवर करा दो रंजी और आज जो है वो उनकी जाने बस से जो है वो कह लीजे के बड़िया क्रिकेट जो है वो दोस्तों खेली जा रही है जहां पर अ आएगा बेनिके लिए लाए जाएगा जिहां गाइज हारी सर आउफ को जाव बाएं के लाए जाएगा What a lovely hit by this trade चौका लगाते हुए different जी हाँ guys एक बहतरीन चौका ज़ोएँ लगते हुए sensitive चौका लगते हुए इसकीन के उपर चौके के चलते हुए multiply इसममिघारशी के निकिसान पर मिझास्टीफिश्बशीर्शule men इत्मिजण के द्रमियान जहांपर और अब situation कुछ यूँ है guys के दो होते हुए score टीम जिमभावे का बिना किसी विगर की निकसाम पे इसी बीच इस गेन को फिर से कट कर दिया है और गेन जाते हुए deep point boundary line के बाहर एक और खुबसूरा चौका एक और खुबसूरा चौका लगाते हुए ची मुचा भाबा जो के कप्तान ही अपनी टीम के और लाजबाब किसम की क्रिकट खेलते हुए स्मैश के अंदर इस गेन को बाकफूट पराते हुए स्मैश कर दिया और गेन बरते हुए जाएगी boundary line के बाहर एक और खुबसूरा च और एक दफ़ा फिर महां हारी सर राउस जारी रखेंगे हारी स्की अगेंड और इस दफ़ा विकेट की पर इसके इनको रोकनी में रहेंगे नाकाम और गेन बरते हुए जाएगी वाइड की सूरत में चौके के लिए boundary line के बाहर वाह क्या बात है जिम्बाबबे के टीम एक बेहतरीन आगाज अपने नाम करते हुए जहां पर चौका लगा है स्कीन के उपर और चौके के चलते हुए दस हो जाएगा टीम जिम्बाबबे का स्कोर बिना के सिविकर के नुक जी हां गाइज यहां पर अब पंदर आ रहते हुए स्कोर टीम जिम्बाबे का बिना के सिविकर के नुक साम पे अपने अवर की दिश्री गेन लेकर बालर हार इस्टाव फेक दवा फेट से तयार जिन होने अब जहां वो तीन गेन करवाई और तीन गेनों के उपर बलके दो गेने करवाई तेरा रंस दिया गेन को डिफेंड कर दिया है कवर और पॉइंट की जानेब पॉइंट की पॉजिशन पर फिल्टर ही माजूद करेंगे इसके इनको फ्यूल डेका डाट डिलिवरी और डाट डिलिवरी के चलते हुए दस रहेगा स्कोर बिना किसे विकर चलते हुए इन दोनों टीम्स के बेच जहां पर अब हारी स्राउफ अपनी अवर के लिए गेन लेकर एक दवा फिर से तयार दान अश्रू क्या तेस हुए अंपार को ब्रॉस के अगेन क्या पैट्स पर आदब अगेन दफ्लिक कर दिया इस गेन को मिग विगट की जानिब अगेन और बांडरी लाइन के बाहर जाती हुए एक और खुबसूरा चौका लवली पीस ओव बैटिंग बाय टीम जिमबाबे जहां एक और चौका जड़ा गया है इस गेन के उपर फिलिक कर दिया था इस गेन को अंदर आती हुए गेन को और गेन बरते हुए जाएगी फ यहां पर अब बीस रहेगा टीम जिमबाबे का स्कोर बिना किसी विकर को नुकसाम पर अलिगेन स्लोर वन गेन को फिलिक कर दिया है लकसाइट की जाने अब मिड़ विकर की पोजिशन पर फिल्टर हींगे माजूद करेंगे इस गेन को फिल्ड एक और जो है वो हो कह लिए पर इस सवर के अधर आठारा रंज जो है दोस्तों इस सवर के अंदर आती हुए हारी स्रॉफ के पास पेस जो है वो काफी ज्यादा है लेकिन पेस ज्यादा होने के बावजूद उनकी जाने बस से जो है वो इतनी अच्छी बालिंग नहीं करवाई जा रही ही और वो लगातार खराब गेने जो है वो करवा रही ही इस मेंच के अंदर जहां अपने अवर के रिगीन लेकर बालर तयार शॉट फिच गेन लेक्शन पार इमाद वसीम के आज बात कर लेते तो इमाद वसीम के अंदर शामिल के आ है और अब देखना होगा के इमाद वसीम की परफ़ॉरमस रहाँ जरस के अंदर कैसी रहने माली है जहां पर नशी रहेगा विख पाक्सिन 90 runs रहों देते हुए हार इस रहो फेक ही अबर के अंदर क आफिस जदम महंगे बॉलर जो हैं वो साबित हुए और अब जिम्बावी के टीम ने याद रहे दोस्तों के टॉस को विन क्या टॉस को जिते हुए पहले बॉलिंग करने का फैसला कर लिया जहां अपने वर केली गेन लेकर मुहमद असनेहन एक दवा फिर से आगेन क्या रन आउट होने का खत्रा लेकिन लेकिन इस गेन को थामने में आकाम रहेंगे मुहमद असनेहन और अब भी किस रहते हुए टीम जिम्बावी का स्कोर बिना किसी विगर के नोगसान पे दो आशर यह एक अबर का खेल जावे इस मैच के अंदर अब तक मुखमल होच का है जहां पर एक बड़िया मैच एक बेहतरीन मैच जो है वो इन दोनों टीम के दर्मान चलते हुए थैंक सा लाट गाईज फ्र स्रीन हेर जहां पर अब एक किस रहते हुए टीम जिम्बावी का स्कोर बिना किसी विगर के नोगसान पे इक इस रहते वोई टीम Zimbabwee का स्कोर बिना किसी विगर के निकसान पी अगली गेन दंदर आते हुए गेन लिस स्किन को डिफ्रैट कर दिया है और रन-ाउट का चांस एक और मिस्कर्थे वह इन पर टीम पाक्स्तान जो है वो रन-ाउट का चांस मिस्कर्थे गुए मुहम्मद असनेयन इस्किन को थामा और मारने की कोशिश नौन स्ट्राइकरेंड की जाने विक्टो में लेकिन वो इस्किन को जो है वो दे मारने में रहेंगे नाकाम एक और डिलिवरी और अब और यहां पर एकिस रहेगा स्कोर बिनांकिस भीगर के नुकसान पे तो स्कोर रहेगा एक किस टीम जिमबावे का बिनांकिस भीगर के नुकसान पे दो आशार या एक और के बाद जिमबावे के टीम ने टॉस को जिता और टॉस को जिते होगा पहले बैटिंग करने का फैसला किया पाकस्तान की टीम फॉर्म में आ रही है इनको और अच्छी यार तैसरी गेन शाट फिचे गेन अंदर आते हुए गेन इस गेन को कट करना चाहते थे बैट्समन लेकिन रहेंगे ना काम एक और डाट डिलेववरी स्कोर रहेगा एक किस टीम जिंबावे का बिना किस विगर के नुकसान थी अच्छी गेन थी पढ़ने के बाद अंदर की जाने बाई इसके इनको और इसके इनको जह है वो कैली जेके डिफेंट कर दिया वापिस बॉलर की जाने 22 रहेगा स्कोर बिना किस विगर के नुकसान थी अगरी गेन दास्टों के बाद जाताव गेन थी सके इनको निकाल दिया है थर्ड मैन की जानिव सिंगल आए की स्केन के पर और सिंगल के चलते हुए स्कोर हो जाएगा टीम जिम्बावे का बाइस बिना के सिवेकर के नुकसान पे दो देशमलब यानिके दो आशरियती नमर का खेलब मुकमल हो चुका है कि पेस्ट रहते हुए स्कोर टीम जिम्बावे का बिना कि सिवेकर के नुकसान पे अले गेन दॉस्ट उनके बाइट यादा शॉट पिजेगे इंडिफेंट कर दिया इसके इनको कवर और पॉइंट के जाने बेक और डॉट डिलिवरी स्कोर रहेगा थेस्ट बिना कि सिवेकर के नुकसान पे वासे भाई या एक क्यों है की भाई लेजेंड गेमर्स क्या बोलना चाहरे हैं आप हमार साथ जो है वो शिरिद्ने वासा गौर्व जो है मौजूद है हद्राबाद से बहुत बश्यों कि आपका भी साथ रहने के लिए तेस्ट रहेगा टीम जिंबावेगा स्कोर बिना कि सिवेकर के नुकसान पे अगर आप मुझसे नहीं पूचेंगे तो फिर किस से पूचेंगे तो गाइज इस गूइंग तो बीए गुड मैच बिट्विन इस टूज टीम और अब देखना होगा कि कौन से टीम आज किस मैच को विन करती है जहां पर अब तेस्ट रहेगा स्कोर बिना किसी विगट के नुकसान थी जिंबाबे के टीम का एक बहुत ही अच्छा गाज है और अब देखना होगा कि किस किसम की बैटिंग जो है वो उनकी जानी से की जाती है यार सची मुची बताओं लेजंड गेमर्स तो मैंने सब को बराबरी की स्पोर्ट की हुई है पी एसल के अंदर मैंने जो है वो किसी वी टीम को ज्यादा या कम किसम की स्पोर्ट जाओ नहीं की हुई एस रहेगा स्कोर टीम जिंबावी का बिना किसी विगट की नुकसान थी टीम जिंबावी का स्कोर बिना किसी विगट की नुकसान थी इन आशारिया दो बर के बाद यहां पैट पर आथे वी टीम को फ्लिक कर दिया है खेल दिया है लेक्सान की जाने अब मेंड बिकट की पॉजिशन पर फिल्टर रहींगा माजूद लॉंग ऑन की पॉजिशन पर जो करेंगे स्कोर फिल्ड इसी के साथ स्कोर हो जाएगा प कि जाने अब एक और सिंगल आते हुए आसानी के साथ सिंगल आएगी चब बिस रहेगा टीम जिंबावे का स्कोर बिना कि सिविकर के नुक्सांती चब बिस रहेगा टीम जिंबावे की जहां आउट होच के ब्रेंडन टेलर बाहिर निकलते हुए इसके इन को खेला था और इस गेन को खेलने में काम्याब हुए थे लक्साट के जाने इब सिंगल जहां हो कह लिजे के कैच को ड्रॉप करते करते बचके मुहमद हारिस रव फोर गेन के इसी दा फिल्डर के हाथ में और अब सिच्वेशन कुछ यूं रहेगी गाइस के स्कोर रहेगा 26 बिना किसी विकट के नुक्साम पे इम जिंबावे जो है विकट कलोज करते हुए जिंबावे के टीम जो है वो गाईज यहां पर विकट कलोज करते हुए और अब देखना होगा कि जिंबावे के टीम कितने रंज बनाती है ब्रेंडन टेलर लगा तार नाकाम रहे हैं इस सीरीस के अंदर जिदने आठ रंज बनाए 10 गेनों के उपर और एक चौका जो है व सब्सक्राइब कर रहा और इमाद वसीम पहला मैच कहल रहे हैं और पहले ही मैच के अंदर उन्हें विगट को जहां आइज अपने नाम कर लिया है बढ़िया गेन बादी करवाते हुए हां पर इमाद वसीम और रेक इंट्रस्टिंग मैच एक बढ़िया मैच चलते हुए दोनों टीम्स के दिमाद 26 रहेगा टीम जिम्बावे का स्कोर रहा बिना किसे विगट के नुकसान पे 26 रहेगा 26 रहेगा 26 रहेगा 26 रहेगा 26 रहेगा टीम्बावे का इमाद वसीम में जो है वो पांच जो है वो गिनों का पांच गिने करवाते हुए तीन रहेगा और एक विगट को उन्होंने अपने नाम किया एंड ब्रेंडन टेलर और खुछ दिल शा की दोस्तों बात कर लेते तो कुछ दिल शा ने कैच किया था ब्रेंडन टेलर का आठ रंज बनाया थी उन्होंने और गेंड हवा में रहने के बाद जाएगी सिधा एक बड़िया मैच एक बहतरीन मैच जो है वो गाइस चलते हुए दोनों टीम्स के दर्मियान जहां पर पाकसान की टीम की कोशिश होगी कि वो इस मैच को विन करें और मैच को जीते हुए सीरीज के अंदर क्लीन स्वीप करें लेकिन अब देखना होगा कि वो ऐसा कर पाए पाकस्तान सूपर लीग का आगास भी जो है वो दोस्तों से कुछी दिनों के बाद हो जाएगा और अब देखना होगा कि PSL के अंदर क्रिकट जो है कैसे होते हुए हमें दिखाई दिगा और इस ट्रिंग का पलड़ा जो है वो दोस्तों होते हुए यहन के बारी होते हुए दिखाई दिखाई दिगा हमें जहां पर अब 27 रहते हुए टीम जिमबावे का स्कोर एक विकट के नुकसान पे चार बर्स के बाद इमाद वसीम ने विकट को अपने नाम किया है बेहतरी इन किसम की बॉलिंग जो है वो करवाए गई यह विकट को जो है वो गाईज यहां पर अपने नाम किया हुए है जबकि दूसरी जाने अब बॉलिंग करवाने के लिए तयार है मुहमाद अस्थान की गेंड़ पैट्स पर आथे वी गेंड़ फिलिक किया है इस गेंड़ को लेक्साइट की जाने बेक और डॉट डिलिवरी डंग से काम इंटरी तो करो जिब्राइल इन सारी बाई क्या कर सब्सक्राइब के लिए तो यकिनी तो पर उसको आना चाहिए जी तो दोस्तों यहां पर 18 रहीगा टीम जिंबावे का स्कोर एक बिकर के निकस्तान थी किस अंदर भी ऐसा हुआ जहां क्रेगर वाइन की क्रेगर वाइन को आती हुए इसके इन को फ्रंट फूट पर आते वे डिफेंट कर दिया है चौट एक्स्ट्रा कवर की जाने फिल्टर हिंग माजू देक और डिलिवरी और अठाइस रहेगा टीम जिंबावे का स्कोर एक विगट के नुकसान पे चार आशर्य तीन अमर का खेल जहाब अब तक मुकमल हो चुका है जिम्बावे के टीम ने टॉस को मिन किया टॉस को जीते हो पहले बैटिंग करने का फैसला किया जहां पर अठाइस रहते वो स्कोर टीम जिंबावे का एक विगट के नुकसान पे जिनका अगास तो बहुत ही बेहतरीन था लेकिन अब जो है वो उन्होंने इतना अच्छा नहीं खेल रहा रखा लाइक उनको जहाब बड़ी अंदास से आगे मूप करना चाहिए जहां पर रठाइस होते वो स्कोर एक विगट के नुकसान पे अगर एगें दासरंग के बा मुहमद मुसा को आज जो है वो T20 मुकाबला खिला आया जा रहा है और अब देखना होगा कि मुहमद मुसा की जाने बस से जो है वो किस किसम के क्रिकट खेली जाती है आज केस में अचके अंदर जहां पर बॉलर रहेंगे तयार अपने अबर के लिगें लेकर सामना करेंगे इस गें का क्रेगर वाइन जो के उन्होंने अभी तक कोई भी रन ने बनाया जो के सामना करेंगे बॉलर तयार त्यूर दाना शुरू किया तेज हुए अमपार को ग्रॉस का गेन का शॉट फीचे गेन फुल कर दिया इस गेन को मिड विकर की जानी बुम्दा शॉट फिल्डर गेन के पीछे लेकिन गेन की रफदर फिल्डर की रफदर से कहीं ज्यादा और गेन जाते हुए boundary line के बाहर चौकी के लिए एक खुबसूरत चौका लगा गया है यहां पर Kregor Bain के बल्ले से जिन्होंने इस गिन को pull कर दिया था लेक साट की जानेब और गेंद बरते होई जाएगी boundary line के बाहर चौकी के लिए और चौकी के चलते हो स्कोर हो जाएगा 28 टीम जिम्बावे का एक विगर के नुकसाम पे चार आशरीय पांच अवर्स का खेल जो है वो अब तक मुकमल हो चुका है जहां जिम्बावे के टीम ने टॉस को विन किया और टॉस को जीते हो पहले बाटिंग करने का फैसला किया और इस गेंड को कर दिया था पुल लेकसाइड की जाने बहुर रही गेंड गैप में और गई गेंड बांडरी लाइन के बाहर चौकी के लिए और अब 28 टीम जिम्बावे का स्कोर एक विगर के नुकसाम पे चारा शरिया पांच अबर्स का खेली इस मैच के अंदर अब तक मुकमल होचका है जहां इम जिम्बावे की कोशिश के वो बड़ा स्कोर बनाए इस मैच के अंदर और अपनी टीम को जो है वो ये मैच जित्वाने में आहम किर्दारादा करें बरहल अब देखना होगा क्यासा हो पाएगा या नहीं अपनी बॉलिंग के सिस्टे को जारी रखेंगे हर इस की अगें शॉट पिज्जे गेंद और बल्ले के बाहरी किनारे को मिस्स करते वो जाएगी ये गेंद विकट के पर के आप में एक और डाट डिलबरी इस गेंद को जो है वो कह लीजे के बिना किसी छेर चार्ट के या हो गाईज विकट गिर चुकी है अब तक जो एक ही विकट गिरी हुई है स्वेंच के अंदर जहां पर अब 32 रहते हो इसको टीम जिंबाबी का एक विकट की नुकसान पे इसे बीचे स्केंद को ड्राइब कर दिया है एक्स्ट्रा कवर की जानी सिंगल आएगी सिंगल के च चार रंज बनाए हुए पांच के उबर एक चौका लगाया गया है जिंबाबी के टीम ने टॉस को विन किया और टॉस को जीते हुए पहले बैटिंग करने का फैसला क्या है उन्होंने अफजाल इजास भाई हमार साथ मौजूद ही है जापान से बहुत बश्यूक्रिया आ यहां पर सीधा पॉइंट के फिल्टर के आप में फखट जमान का बेहतरीन कैच एपसुल्टी ब्रिलेंट कैच बाई फखट जमान जिन्होंने डाइफ किया और डाइफ करते हुए इस अन्बलीवबल कैच को जहां वो थाम दिया है जहां पाकस्तान के टीम जिंबावी के एक और विकट के अपने नाम करते हुए कब माल कैच किया गया है फखट जमान की जान से इन्होंने आगे की जाने डाइफ करते हुए इस इनको इस अन्बलीवबल कैच को जहां वो यहां पर थाम दिया है और इस तरह जिंबावी के टीम एक और विकट को जहां वो दोस्तो को लूज करते हुए, score रहेगा team Zimbabwee का 33 विकर्ट के नुक साम पे, 5 आशर ये 2 बर्स के बाद यहाँ, 5 आशर ये 3 बर्स के बाद score रहेगा 32 विकर्ट के नुक साम पे, परकाष भाई बोलते हुए, के बैगराउंड के अंदर साउंड डालना चाहिए था आपको, यार मैंने तो डाला हुए, साउंड, I think कम है थोड़ा सा, अब क्या साय है, वैसे, नाओ यू के बाउट साउंड, बैगराउंड साउंड, मैंने बढ़ा दिया इसको, ये तो दोस्तों, तैंथ इस रहते हो टीम जिमबावे का स्कोर, एक विकर्ट के नुकसान पे, वैसले, मदबीरा को आज पहले बैटिंग करने के लिए वेजा गया है, लाइक मदभीर ने पांच मैंचेस के लिए पांच मैंचेस के इंदर अठान में रंज जो है वो गाइस बना रखे हैं जहां पर अपनी गेंद बादी के सिसले को जारी रखे हुए देखना होगा कि किस किसम की बाटिंग उनकी जान सकी जाती है पहली गेंद को फिक कर दिया कि जाने गेंद जाएगी बांब्री लाइन के बाहर चौकी के लिए जी हाँ गाइज चौका मिलेगा इसकिन के उबर और चौकी के चलते हुए स्कूर हो जाएगा इस मैंच के अंदर अब संथी स्टीम जिम्बावी का एक विगट के लिए साम पे वो स्पेक्ट्रेटर के साउंड की बात कर रहा यार स्पेक्ट्रेटर का साउंड नहीं है क्या यह तो दोस्तो चौका लगा गया और चौकी के चलते हुए स्कूर हो जाएगा इस मैंच के अंदर अब यारब स्पेक्ट्रेटर का साउंड जो हो आ रहा है यह दोस्तों 37 रहते हुए टीम जिम्बावी का स्कूर एक विगट के निकसान पे जहां पर एक बड़िया मैंच एक अच्छा मैं चलते हुए इन दोनों टीम्स के दिमान पैट्स पर आते हुए गेंद अफलिक कर दिया इसके इनको लग साट के जानेब सिंगल आएगी इन दोनों प्लेयर्स के लिए और सिंगल के चलते हुए स्कूर हो जाएगा आब पच्पन क्या दीजिए के माफ के जिगा स्कूर होते हुए 35 टीम 37 से 38 टीम जिम्बावी का दो विगट के नुकसान पे एक बड़िया मैं च एक अच्छा मैं चलते हुए इन दोनों टीम्स के दर्मियान अवास बिल्कुल ठीक है या फिर कोई इशू लग रहा है अवास के साथ तो आप मुझे कर सकते हैं बता सकती हैं आप लाइफ चाट के अदर जहां जिम्बावी के टीम ने टॉस को इनकिया टॉस को जीते सब्सक्राइब अच्छा मैं चलते हुए इन दोनों टीम्स के दर्मियान अठीस रहेगा टीम जिम्बावी का स्कोर दोवेकर के नुक्ताइब बलके 49 रहेगा स्कोर दोवेकर के नुक्ताइब और अब 6 अवर्स का खेल जहां वो मुकमल हो चुका है मेरी आवास के आप तमान दोस्तों को नहीं आ रही 670 के उपर दोस्त जो है वो कह लीजे के वीडियो को लाइक कर चुके हैं बहुत बश्यूक्रिया आपका साथ रहने के लिए वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आसरन के बाद जाता होगे इंड इसके इनको खेल दिया है कवर और पॉइंट के जाने अब सिंगल आएगी सिंगल के उपर और सिंगल के चलते वे स्कोर हो जाएगा 49 टीम जिंबावे का बलके 42 विकट के नुकसान पे 6 आशर ये कवर के बाद लंकन लेकी भी कोमेंटरी करेंगे हाँ जी हाँ जी भाई हम करेंगे इंशाला जरूर उस लेकी भी कोमेंटरी जो है वा करने की कोशिश करेंगे हम जी तो दोस्तो चाली स्राथे वे स्कोर दो विकट के नुकसान पे जहाँ जी हाँ जी तो दोस्तो एक ताली स्कोर दो विकट के नुकसान पे जी तो दोस्तो एक ताली स्कोर दो विकट के नुकसान पे छे आशार या दो वर्ष का खेलब तक हुमकमल होच का हैं लंकन लीग है कपसे तो लंकन लीग का आगाज 27 तारीख को होगा और 27 तारीख को जो हमें बड़े-बड़े मैचे जो हैं वो गाइस होते वोई दिखाए दिए पावर प्लिय के अंदर जिम्बावे के तीम ने दो विकट को लूज कर दिया और जिम्बावे के टीम की बात कर लेते गाइस तो उनकी जान से ब्रेंडन टेलर आउट होचके एक रवाइन जो है वो आउट होचके जहां आपने वक्या लीगे लेकर बॉलर तयार शाट पिच्छे गें इसके इन को लेफ किया इसके इन को जाने दिया विकट कीपर के पास सब्सक्राइब डॉट डॉट डिलिवरी के चलत रहनी के लिए जहां एक ताली स्ट रहेगा स्कोर दो विकट के नुकसान पी एक ताली स्ट रहते हो टीम जिम्बावे का स्कोर दो विकट के नुकसान पी छे आशर यह चार वर्स का खियो जहां वक्तक मुकमल होच का है जहां अपने वर्की पांच में लेकर बॉलर जहां वो तयार दौना शूकिया तेज हुए गौतम अदे ने हमिजवाइन करका इसी बीचिस के नको स्ट्रेट हीट कर दिया है क्या चाओ खोने का खत्रा लेकिन यहां पर एक और जो है वो कह लीजे कि सिंगल मिलेगी और सिंगल के चलते हुए स्कोर हो जाएगा इस मैच के नदर 42 विकट के नुकसान पी दोस्तो 41 से बड़ता हुआ स्कोर हो जाएगा 42 विकट के नुकसान पे 6 आशरीय चार वर्स का खेल मुकमिल होच काहिम यहां इस मैच के अंदर 13 आशरीय दो वर्स का खेल जब होना मजीद बागी है मदवीर ने 6 रंज बनाए हुए हैं और उन्होंने जो है वो कह लीजे के 3 गिनों का सामना करका एक चौकाम की जान से लगाया गया है चीमो चबाबा ने 18 रंज बनाए हुए है बीस के नों की उपर और अच्छी क्रिकेट जो है वो खेलते हुए चीमो चबाबा आज कप्तानी जो है वो कह लीजे के अच्छी करते हुए अपने टीम की और अच्छी अंदा से आगे जा रहे है इसी के इनको ड्राइब कर दिया है शौट एक्ष्ट्रा कवर की जानेब फिल्टर मौजूद एक और डॉट डिलिवरी ब्याली स्ट्रेटिवी स्कूर दू विगट के नुकसाम पी 42 विगट्स यहां पर टीम जिंबाबे का स्कूर और अब जो है वो 7 अवर्स का खेल मुकमल हो चुका है थैंक्स साल फोर रस्टिंग हेर यहां पर अब पाकिस्तान और जिंबाबे के टीमे दर्मैन आखरी बंडे मैच आखरी टीट्वन्टी मैच जहांब दोस्तों जारी है और अब देखना होगा कि कौन से टीम इस मैच को विन करती है जहां पर रब विए इस थाथेवे स्कोर दो वी करती हुआ नुकसाम पे बैकपट पराते हुआ इस किन को कट कर दिया डिया डिया अक्स्टा कवर और पॉइंट की जाने जिए जिए इस किन के पर और सिंगल की चलते हुआ इस को रहे जाए गाए इस मैच के नरब बलके थेंटालिस टीम जिंबावी का एक पर करके दुकसाम पी कर दिया अलेक्सार की जाने फिल्टर रहेंगे माजो देख और जो है वो कह लिए कि यहां पर सिंगल आते हुआ इस सिंगल के चलते हुआ इस मैच के अंदर टीम जिंबावी का चिया वालीस दो विकट के नुकसाम पे साथ अशरीय दोबर का खेल अफ तक मुखमन होचका है जहां अपने अबर के लिए गेन लेकर बालर एक दवा फिट से आगे इनका इस गेन को स्लॉक स्विप कर दिया लॉग उनकी जाने बार गेन जाएगी बां 43 रहेगा स्कूर दो विकट के नुकसान पे अब लिए गेन को फिक कर दिया लेक्साइट के जाने बार क्याच को ड्रॉप क्या गया है गेन जाएगी बांडरी लाइन के बाहर एक और खुबसूरा चौका खुबसूरा तो नहीं बोल सकते लेकिन चौका मिलेगा यहाँ पर चबंदो विकट नुकसान पे कमाल क्रिकट खेलते हुए यहाँ पर जिंबाबे आट पिजे गेन कट कर दिया सकेन को डी पॉइंट के जाने इस सिंगल आईगी सकेन के अफरार रहा है सिंगल के साथ बरता हुआ स्कोर रहेगा पच्पंद टीम जिंबाबे का दो विकट नुकसान पे जी तो दोस्तों चमवन रहेगा सकोर दो विकट के नुकसान पे पच्पंद बलके होते हुए स्कोर दो विकट के नुकसान पे आठ हवर्स का खेल जहाँ बाब मुकबन होचका है और आज चिबूचा बाबा जो है वह अच्छा खेलते हुए अपनी टीम के लिए पच्पन रहेगा स्कोर दो विगर के लिंक सांथ और अब उस्मान कादिर को बॉलिंग के लिए लाया गया है क्या हुआ जी क्या हुआ हाँ ये भी जितवाद हो भाई लास्ट रोडिया की तरह चिल मिस्टर फोगल बस वो भी आये हुए खेलने के लिए पच्पन रहेगा स्कोर दो विगर के लिक सांथ अंदर आती हुए गयन इस गयन को डिफ्रेंट कर दिया है वापिस बॉलर की जाने बेक और डॉट डिलिवरी और डॉट डिलिवरी के चलते हैं वो पहली ही गयन गुगली डाल दी है यहां पर उस्मान कादिर ने इसी बीच इस गयन को स्लॉक स्वीप कर दिया है हवा में है गयन दौर एक और विकेट को जो है वो दोस्तो लूस करते हुए टीम जिमबाबवे जैसा मैं बोल रहा था के जिमबाबवे के टीम अच्छा खेल रही है चीवुचा बाब अच्छा खेल रहे है लेकिन इसे बीच एक खराब शॉट खेला गया उनकी जान से और वो विकेट को जो है वो कह लीजे के लोज करते हुए और अब जो हो दोस्तो पच्छपन रहते हुए स्कोर टीम जिमबावे का तीन विकेट के नुकसान थे बड़ा दच्का लगेगा टीम जिमबावे को कप्तान जो है वो दोस्तो आफोच कही है एश्टाग जिस्टर्स क्या हो गया जी हाँ जी मैंने कहा था अगले अबर के अंदर के आप ने कहा था के आउट हो जाएंगे तो आउट होते हुए विसमान कादिर जहां दोस्तों आकर बड़ा खेल रहे हैं पच्छपन पर तीन आउट होते हुए आई दी गेन दा पर आते हुए गेन इस गेन को खेल दिया है लकसाइट की जानेब सिंगल जा हो गाइस इस गेन क्यूपर जो है वो गाइस बनेगी और सिंगल के चलते हुए स्कोर रहेगा पच्छपन तीन बिगर के नुकसाम पे आठा शरिया दो बड़्स के बाद सिंगल आते हुए स्कोर रहेगा पच्छपन होते हुए स्कोर तीन बिगर के नुकसाम पे और इसी बीच इसकेन को स्ट्रेट ड्राइव किया है सिंगल आते हुए स्केन के उपराद रहेगा पच्छपन होते हैं स्कोर रहेगा स्टावन तीन में गर के नुकसाम पे स्टावन रहते हुए स्कोर तीन में गर के नुकसाम पे स्टावन रहते हुए स्कोर तीन में गर के नुकसाम पे गुगली अगेंद और बोल्ट होते होते बाल बाल बचेंगी अपने अपने अंदर आती हुए गेंद और अगें जो हाँ बल्ले को मिस्स करते हो जाएगे विकट के पर के आपने और रब सतामर रहेगा टीम जिंबा वेगा स्कोर तीन में गर के नुकसाम ते एक बढ़िया मैच एक अच्छा मैच चलते हुए गली-गली में शोर है वहाँ से भाई हीरो है भाई ये कौन सी लोजिक थी ओ भाई मारो मुझे मारो ये वैसे कौन सी लोजिक थी कहां की लोजिक थी ये के गली-गली में शोर है वहाँ से भाई हीरो है कसम से आद होगी वैसे वैसले मद अब इर साथ पर मौझी थे हैं रियान बॉर लेक पर मौझूद है और लाइव चैट के अंदर कमाल होते हुए वीडियो की उपर आप जो है वो आप साथ सो लाइक्स नो लाइक्स की मजी जरूर थे जल्ली से वीडियो का लाइक एंड चैन और डॉट डिलिवरी के चलते हुए इसको रहेगा सत्तावन तीन विकट के नुकसाम पर जहाँ यहां यह माद बसीम अपने अवर के लिगेन लेकर फिर से आगे इन क्या हवा में किला इस गेन को रहेक और विगट डूर लूज करते हुए टीम जिमबाब्बे रियान बड लूज करते हुए और विकट को जो है लूज करने के साथ 17 रहेगा टीम जिमबाबे का स्कोर चार विकट के नुकसान पर 9-14 बर के बाद और जिमबाबे के टीम के साथ हो भी कुछ यूँ ही रहा है दोस्तों कि उन्होंने यानिके स्टार्ट तो बहुत अच्छा लिया ले पांच गिनों के उपर एंडर इमाद वसीम ने दो आशरीय एक अबर के अंदर बलके दो आशरीय दो अबर के अंदर 17 देते हुए दो विकट को अपने नाम कर रखा है बड़िया क्रिकट खेलती हुए टीम पाक्स्तान आज किस मैच के अंदर लगातार विकट स्कुल अपने रियान बर लेक पर मौझूद हैं वेल्स दे मदा वीर साथ पर मौझूद हैं इमाद वसीम ने दो आशरीय दो आवर के अंदर 17 रंस देते हुए दो विकट को अपने नाम किया है अच्छी बॉलिंग पर्फरमेंस दिखाई जा रही है अच्छी बॉलिंग पर्फरमेंस द पर विकट के दुख साम भी नो आशरीय दी नमर्स का खेल जहाओ अब मुकमन होच का है जहां पर जिंबाब्वे के टीम ने टॉस को जीते हुए पहले बैठिंग करने का फैसला किया आसंग के बार जादावा शॉट पीछे गेंडिफेंड कर दिया इसके इनको कवर और प बढ़िया आज जो है वो दोस्तों उन्होंने बालिंग गरबार रखी है और अपनी टीम को लीड भी किया हुआ इनका पहला क्वालिफायर मैच्च टीम मुलतान के साथ होगा चौदा तारीख को और जो भी टीम उस मैच को जीतेगी तो वो जाएगी सिदा फाइनल के तो इस वज़े से कह लीजे के मसला है अदर्वाइज अल्हम्दुलिल्ला ठीक बन जाते लेकिन आज कर डाउं जीतो दोस्तों इस गेन को स्विप पर डियालेक साथ की जाने सिंगल आएगी सिंगल के जलते हुए स्कूर हो जाएगा इस मैच के अंदर अब टीम जिंबाब देका बला कितना अठावन चौर विकर्ट के नुट सांग पी दस सबसका के लब मुकमन होज का है कि मिल्टन सुंबा जो हो बैठिंग करने के लिए आचके और अब देखना होगा मिल्टन सुंबा ने सिंगल ली है और सिंगल जो हो गाईज लेते हुए सिंगल जो होगा इस लेते हुए उन्होंने अपना खाता खोला है टीव ट्वन्टी क्रिक्ट के अंदर आज जब पहला मैच जो हो दोस्तों खेल रहे हैं यह मिल्टन सुंबा रजले मदावीर ने साथ जो है वो और रंज बना रखे आठ ये नों के उपर एक चौका उंकी जान से लगाया गया है अग्याइन दास्टंग के बाट जाता वगेंदी स्केंग को ड्राइब कर दिया है अक्ट राइब कर दिया है अक्ट्ट्रा कवर की जानिब सिंगल आईगे स्केंग के उबर रहा इस सिंगल के चलते हो स्कोर हो जाएगा अंश तीन जिम्बाभे का का विगर तनक्सांपी लाइजंड गेमर्स लीव हिम आलाउन जाने दे इनको कोई जवाब नी देना पालीकम अस्तलम शाहिद हुसें बाइब दो शुक्री आपका भी साथ आने के लिए जहां पर वीडियो की उपर साथ सो लाइक सोने में छे की मसी जरूर थे इस वीडियो की उपर नीचे आपक लाइक एंड सब्सक्राइब को बड़ा मिल जाएगा जहां अली गेंड इस इस इनको स्वीप कर दिया लेक साथ की जानिब गैप में है गेंड और सिंगल आते हुए स्किंट की ऊपर सिंगल के चलते हुए स्कूर हो जाएगा 59 टीम जिंबावे का बलके 60 इम जिंबावे का स्लॉक्स स्मैश करिया है एक्ष्ट्रा कवर की जानेब सिंगल आगी स्किन के उपर और सिंगल जो है वह दोस्तों आने के बाद हो जाएगा यहां पर एक सर्ट स्कोर टीम जिंबावे का चार विकर्ट के नुक्सान पे स्कोर रहेगा एक सर्टीम जिंभावे का चार विगर्ट की नुक्साम डे तैस और शर्या तीन अमर के बाद यहाँ मदभीर ने आट रंज मना रखे है, सुंबा ने तीम रंज मना रखे है उस्मान ने चार आशरिया यानिक एक आशरिया ती नमर के अंदर चार रंज देते हुए एक विगर्ट को अपने नाम के और बॉल्ड होते होते बाल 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 बचेगी ये प्लेयर मदा बेर रहा absolutely brilliant balling by उस्मान जहां पढ़ने के बाद अंदर की जानी बाई ये गेन थी और अंदर आते हुए गेन दो विग्टों के बिलकुल उपसे होते हुए विगर्ट कीपर को बीट करते हुए जाएगी boundary line के बाहर चौकी के लिए unbelievable अंदा से जो है वो कह लिजे के Zimbabwe के ये प्लेयर बचे हैं क्योंके गुगली बहतरीन करवाई जाती है उस्मान कादर की जानिब से गुगली जो है वो दोस्तों बहतरीन करवाई जाती है और ये गेन दभी पढ़ने के बाद अंदर की जानिब आई थी और गेन गई बा को जीतना चाहिए टीम जिम्भावे को तके वह Season के कंदर को ना कोई मैस मैसे के लिए जो है वो कह लिएकर आब अब मशीब जो काम करना चाहिए हो यह करना चाहिए कि बड़ी पात्रिंश्बंगे को लगाना चाहिए इन दोनों प्लेयर जान तक खेलना एचान से लिए जाता है नहीं मुझे नहीं लगता है यहां पर टीम पाकस्तान रिव्यू जए बढलाजम के जानव से बढला वह नहीं पाकस्तान कि थी पाकस्तान की तीन काम्याब होगा कि यहाँ पर रिव्यू के अंदर काम याब रहती यह टीम या फिर नहीं स्वीप करना चाहते थे इस गिन को लेकिन यस गैन बाहर के जाने निकल रही थी दोस्तों और विक्टो को मिस करी गये सिधी सी बात है कि ये गये इंद विक्टो को मिस्स करेगी और इस तरह जो है वो नॉट आउट का इशारा दिया जाएगा अमपार की जान से पैंसर रहते वो टीम जिंबाभी का स्कोर्ट चार बीकर की नुक्सान पे अपील हुई थी LBW की लेकिन अमपार का इशारा के बैट्समन नॉट आउट है गाईज और अब जो है वो देखना होगा के अमपार की जान से क्या डिसीन दिया जाता है तो नॉट आउट का डिसीन दिया जाएगा मेरा ऐसा माना है अमपार की जान से क्योंकि ये गेंड मिस्स कर रही थी और गेंड मिस्स करते हुए जाकर टकराई है थाई पाट से और थाई पाट से रकाने के बाद अब पैंसर रहेगा टीम जिम बावी का स्कोर चार्ट भी करके नुक्स साम पे बड़िया बालिंग करवाते हुए यहां पर वस्मान कादिर जिनकी गेंड स्विंग हो रही और स्विंग होते हुए गेंड जाकर टकराई थी पाट से पिचिंग इन लाइन इंपक्ट आउट साइड ओफ और इस वजह से नॉट आउट का इशारा जो है वो दिया जाएगा अंपायर की जाने से नोट आउट का इशारा दिया जैगा Ampar की जान से और पाकिस्तान के ये दोनों Ampar जो है बेहतरीन Ampar है अलीमडार की हम बात कर लेते हैं टीके इंड बाग्वोर परते वे स्केंट को स्माश कर दिया है एक्श्डवा कवर की जानेब सिंगल आती हुए सिंगल के चलते हुए स्कूर हो जाएगा इसमाच के अंदर अब चाहसर टीम जिंबावेका चार विगर के नुकसान पी ग्यारा आशर या एक अवर के बाद यहाँ इमाद वसीम अपनी बॉलिंग के सिसले को जारी रखे हुए इमाद की अगें दो विगर तो विगर आताव अगें दे सिंग को डिफरेंड कर दिया है लेक साइट के जाने मिड विगर की पॉजिशन पर फिल्डर मौझूद करेंगे इसके इंको फिल्ड एक और डिलिवरी और सिंगल और सिंगल के चलते हुए सट सट रहेगा स्कोर टीम जिंबावेका चार विगर के नुकसान पे मदभी ये नौप पर माझूद है सुंबा जो हम चार पर माझूद है जहां पर डे इमाद बसींग ने बीस रूंस देते हुए दो विकट कपते नाम कर रखा है और आखरी अबर चलते हुए इमाद बसींग का और अब दिखना होगा कि कैसा वर जो है वो इनका ये साबित होता है जहां अपने अबर के लिगेंग लेकर इमाद बसींग तवा फिट से आगे इन क्या हवा में खेला इस गेंग को पॉइंट की जानिब और उंदा फिल्डिंग थर्ड मैन के फिल्डर की माफ करीगा थर्ड मैन की जानिब गई थी ये गेंद रहेगा स्कूर चार विकर्ट के नुकसाम पे आश्रूं के बाइड अलव अगेन इस गेंग को डिफेंट कर दिया है वापिस बॉलर की जानिब और इमाद बसीं के अब दो ही गेने बाखी है और अब देखना होगा कि दो गेनों के उपर कितने रंज़ बनाती हैं ये टीम सठ सठ रहेगा स्कूर चार विकर्ट के नुकसाम पे जहां अपने अबर की तीस गेन लेकर बॉलर एक दवा फिट से आगेन क्या और चक्का मिलते हुए जंबाबे के प्लेयर स्कूर बहुत ही खुबसूरत शॉट लगेगा शॉट पीजे गेन थी और इस गेन को सुंबा कर दिया लेक साइट की जानिव और गेंदा हवा में रहने के बाद जाते हुए बांडरी लाइन के बाहर बेहतरीन चक्का वाव वाड एन एपसलोड़ी आप्सेंडिंग हीट बाइडिस टेर जहां इस गेन को स्वीप कर दिया था पैंसेट मीटर का लबा चका लगाते हु दस के स्कोर पर जा चुकी है और इंट्रस्टिंग बनाना होगा टीम जिंबावे को ये मैच महा इंट्रस्टिंग बनाना होगा ताके मैच के अंदर जो है वो हो क्या हीजिए के इंट्रस्ट पैदा हुँ तमाम के तमाम क्रिकट फैंस का इसी बेचे सिंगल आते हुए सिं किया टॉस को जीते हुए पहले बाॉलिंग करने का बैटिंग करने का जो है फैसला किया गया उनकी जान से जहाँ पर अब आवर का खेल मुकमल होने वाला है और इस सबर के अंदर जो रंज आए वो अच्छे रंस यानिक अच्छे खासे रंस जो है विस सबर के अंदर आगे गुबदी गेंद और यहाँ पर एक और दिए करते हुए टीम डिमबावे बढ़िया बढ़ियार ला जवाब किस्म की जहाँ हो दोस्तो यहाँ पर बाुलिंग करवाते हुए उसमान कादिर और उसमान कादिर की गुबदी यानि के गुमती हुइ गेंदो को खेलणा असंबल लग रहा है, मुश्किल लग रहा है, टीम जिंबावे के लिए, जहां बाहर निकलती हुए एगेन थी और बाहर निकलती हुए एगें, गयी विग्ट экспер के हाथ में गुबली गेन थी और कोई मौका नहीं बना, सुम्बा के बास्ट के वो इसके इन के उपर अपने विगट के थामते हुए देमारा विक्टों में और इस तरह जिम्बावे के टीम में एक और विकट को जाहूँगा इस लूज करते हुए तोहत्तर रहेगा टीम जिम्बावे का स्कोर पांच विकट के दुटसान पे बारा अशर यह एक अबर के बाद सुम्बा उठ होंगे चक्का लगाया फिछ लेवर के अंदर सुम्बा ने और इस सवर के अंदर वो अपनी विकट कलोज करते हुए जाएंगे पबलियन के तरह वापिस और अब वीडियो के उपर 700 लाइक्स होने वाले हैं 700 लाइक्स होने के लिए दो लाइक्स के जरूरत है और इसे कहते हैं टीम पाकस्तान आखरी मैच कहल रहे हैं आज एल्टन चुकंबुरा और तमाम के तमाम प्लेयर्स जो है वो उनको गाड ओफ आनर पेस कर रहे हैं यहाँ पर तमाम के तमाम प्लेयर्स उनके लिए क्लैपिंग कर रही हैं एक लाइन बनाते हुए उनको जो है वो एप्रिशेट कर रही हैं उनके कैरियर को जो है वो कह लीजे के यहाँ पर एप्रिशेट किया जा रहा है टीम जिंबावे के इस प्लेयर को एक लेजन जो है वो समझे जाएंगे यह टीम जिंबावे के लिए अल्टन चिंगम बुरा जो के आज अपना लास्ट मैच खेल रहेंगा इस तावन मैचेस के अंदर चपन जो है वो आट सो इकाम ने रंध बनार खेन होने और यकीनी तोर पर इनके टीम यह मैच लाजमी तोर पर जितना चाहेगी तो कि यह अल्टन चिंगम बुरा का जो होगा इस लास्ट मैच है और बस स्कोर रहेगा चोहतर टीम जिंबावे का चार विगर्ट पांच विगर्ट के नुक्सान पर बारा शरिया एक अबर के बाद यहां विगर्ट के लूस कर दिया टीम जिंबावे ने और बड़ा दिस कर लक्ते हुए टीम जिंबावे को आज किस मैच के अंदर एल्टन चिंगम बुरा यकीनी तोर पर चाहेंगे के वो अपने टीम को यह मैच जित्वाएं बरहलब दिखना होगा ऐसा होता है नहीं एक स्लिप के साथ बाबराजम स्लिप पर जाते हुए जहां एल्टन चिंग लोबर्स का खेल जाहब अब तक मुंकमन होच का है अली गेंद को स्वीप करना चाहते थे बैट्समन लेकिन रहींगे नाकाम एक और डॉट डिलिवरी और डॉट डिलिवरी के चलते हुए स्कोर रहेगा चुहतर पांट मेंगर के नुकसान पे आखरी मैं अच्छे आइट चिकम बुरा की जाने से यकीनी तोर पर उनको एट लिस्ट इस मैंज के अंदर लास्ट तक बैटिंग करनी चाहिए जोहतर रहेगा टीम जिंबावे का स्कोर पांट मेंगर के नुकसान पे स्वीप कर दिया इसके इनको बाकवर्ड स्कोर लगिए जाने बागाप में है गेंज सिंगल आएगी स्कीन के उपर आड़ रहा है सिंगल के चलते हुए स्कोर हो जागा पिजट्तर टीम जिंबावे जिंबावे का स्कोर पांच विगट के नुकसान पे जहां अपने अपर के लिगें लेकर बॉलर तयार बॉलर जो हम घाइज रहेंगे यहां पर तयार पीजतर होते होँए स्कोर पांच विगट को नुकसान पे यहां उस्मान की गेन और एक और बिगट का लोज करते हुए टीम जिंबाब्बी पीज़तर रहेगा स्कोर 6 विगट के नुकसान पर और अब जो है वो एक और विगट को लूस करते हुए उस्मान कादर यू ब्यूटी कभी ये प्लेयर गुगली करवाते हैं कभी ये प्लेयर गेन को बाहर के जान में निकालते हैं और कोई मौका नहीं बन रहा टीम जिमबाबी के पास कि वो इस मैच के अंदर कमबैक कर सके बड़िया गेन बाजी लाग जवाब गेन बाजी करते हुए ज्याद रहे दोस्तों कि जिमबाबी के टीम ने टॉस को इन किया और टॉस को जीते हुए पहले उन्होंने बाटिंग करने का फैसला किया और उनका ये फैसला एक ड्राना खाब सावित हो रहा है जहां मदाबेर जो कि अच्छी फॉर्म में थे मदाबेर आउट होकर पाबिलियन के तरफ वापिस गए है और इस तरह जो है वो दोस्तों जिंबावे के टीम एक और विकट को जो है वो गाइस लूस करते हुए जहां पी जत्तर रहेगा स्कोर टीम जिंबावे का छे विकट के नुकसाम पी बारा ऐचरी या पांचे वर्श के बाद और अब उस्मान कादिर अपनी बेहतरीं बॉलिंग करवाते हुए जिन्स ने 5 रंच देते हुए, 3 विकेट को अपने नाम का रखा इस Limit श्रीज के अधर, उन्से अपना डेवियोग चिया, पहले मैच के अंदर 1 रूंपक अदर 2-5 रेदे उसमेक हाजिये, उसमेक के अंदर भी 3 विकेट जो हैं अपने नाम जो हैं वो कर रकी है, जहांँ प बहुत ही अच्छा काच बाबराजम की जाने से पुल्टास के इंद स्मैश कर दिया स्केंग को लॉंग आफ की जाने बुम्दा शॉर्ट सिंगल आएगी स्किन के पर और सिंगल के चलते हुए स्कोर हो जाएगा इसमेश के अंदर शेप्तर टीम जिम्भावे का छे बिकट के नुक्साम पर जिए हां गाइस दो स्कोर हो जाएगा यहां पर अब पिज़तर शेविकर के नुक्साम पर अब बारा शर्या पांच अबर्स का खेल जहां वो मुक्वन होच का है एक अच्छा मैच एक बेहतरीन मैच जो है वो चलते हुए न दोनों टीम्स के दर्मयान यहां पर अब डेखना होगा पाकस्तान की टीम इस मैच को जीती है या फिर जिम्भावे की पाकस्तान की तीम अगर जीतेगी तो वो जाएगी इस सीरिस को कुईन स्वीप करने के अच्छा मैच के अच्छा मैच के अच्छा मैच के अच्छा मैच के स्कूर रहते हुए 76 टीम जिम्भावे का 6 बिगर के नुफसान ते रिव्यू को लेने का सोच रही है टीम जिम्भावे तेरा वर्ज का खेल जाएब अब तक मकमल होच का है बल्ले का बाहरी किनारा मिस्स किया इसके निए और अब देखना होगा कि बैट्समन आउट है या नहीं बिल्कुल गाइज अब जो है वो देखना होगा कि बैट्समन आउट जो है वो इसमाज के अंदर होते हैं या फिर नहीं जो गाइज इस गोइए अन इंट्रोस्टिक मैच बेविन इस तूव तो तीम जहां पर रहे गाएज तर तीम जिंबाबे का चे विगट के नुकसांपे और नौड आउट आशारा दिया गया है अंपार की जान से अलीम डार एक दवा फिर परफेक्ट रहते हुए स्कोर रहेगा चे तर टीम जिंबाबे का चे विगट के नुकसांपे तेरा शरी एक अवर के बाद यहां जिंबाबे के टीम जो है वो उनको कम से कम सोर रंस को 200 रंस के विलके 1500 रंस के आस पास जाना चाहिए चे तर रहेगा स्कोर चे विगट के नुकसांपे तेरा शरी एक अवर के बाद यहां पर अब बॉलर जो है वो दोस्तों तयार मुसा को बॉलिंग के लिए लाए गया है दोना शुक्या तेज हुए अब पाक को ब्रॉस के आगें के आउस्टों के बाद जाद अब अगेंद इसकिन को ड्राइब कर दिया है एक्स्ट्रा कबर की जानेब फिल्टर हेंगे मौजू देख और डाट डिलिवरी और डाट डिलिवरी के चलते हुए स्कूर हो जाएगा इस मैच के अंदर अब चे 99% है आज के स्मैश के अंदर खिरी निवास गुरु बहुत बश्यों के आपका साथ रहने के लिए स्मैश कर दिया है इसकिन को एक्स्ट्रा कबर की जानेब अब जो है वो बाब राजम गिन का पीछा करते हुए बिल्कुल बाम फ्री लाइन के बास जाकर इसकिन को रोकें है एक अच्छा मैच एक बढ़िया मैच चलते हुए पाकस्तान के लिए जिम्बाब्वे के टीम की कोशिश के वो डेर सो दोसों के आसपास रंज बनाने बनाए आज के स्मैश के अंदर सुगाइज स्कोर इस सेवंटी एक अंद लॉस अव सिक्स विगेट्स डॉलन तरफानो तीम पर मौझूद है चार गिनों का सामना करका है यह बाबा ने एक रन बनाए हुए है अच्छा का बर की जानेब फिल्डर रहेंगे माजूद एक और डिलिब्री और अब अठतर र यहां पर किस किसम की क्रिकट जो है वह दोस्तों खेली जाती है टीम जिम्बावे के इस प्लेयर की जान से जिसका नाम है तिकम बुरा यकीनी तरफ पर इनको एट लिस्ट एक लिस्ट इस इस इनक्स के लास्ट तक बैटिंग जो है वो लाजमी तरफे करनी चाहिए यहाइ अगली गेन लेकर बॉलर तयार रॉस्टन के बाद यादावा गुडलन का गेन डिफरंट कर दिया इस गेन को मुसाखी गेन को कवर और पॉइंट के जाने सिंगल आईगे इस गेन को पर और अवर थ्रो की सुरुप में एक और रन आते हुए और रेसी के साथ बरता हुआ स्क पर बलके असी होते हुए स्कोर तीम जिंबाबी का छे बेकर के नुक्सान पर जहां पर अब आखरी ही छे आवर्स का खेल जाए होगा इस होना जो है वो मजीद बाकी है आई पेल का फाइनल हुए आज दिल्ली कैपिलल और टीम मुंबई इनियंत के दर्म्यान और अब दीखना होगा आखे कौन सी टीम जो है वो स्मैच को विन करती है मुंबई के चांसे सोड़े ज्यादा है लेकिन सर्प्राइस करने के लिए दिल्ली कैपिल के टीम स्कूर्स के बाद और आप जो हो दोस्तों अच्छी हो चुका है स्कूर्चे बिगट के नुकसाम पर चिगंबुरा ने एक रंज बना रखे तीन के नो के उपर राट्रीट फानों ने जो है वो पांच रंज बना रखे साथ के नो के उपर उस्मान कादिर की ये गेंदिस के इनको स्लॉक स्विप करना चाहते तेलाग साट की जानेब लेकिन रहेंगे नाकाम एक और डॉट डिलिवरी और डॉट डिलिवरी के चलते हुए स्कूर हो जाएगा असी छे बिगट के नुकसाम पे त्रेट हिट क्या एक्स्ट्रा कवर की जाने भवा में है गेंद सिंगल आगे सिंगल के साथ वरतावा स्कूर हो जाएगा एक यासी टीम जिंबावे का छे विकट के नुकसाम थे चौदा दिशंबल यानिके चौदा श्रीय दो बड़्स के बाद और अर आप जो है वो दोस्तों एक अच्छा मैच एक बड़िया मैच चलते हुए दोनों टीम के दिरम्यान और एक यासी रहेगा स्कूरशे विकट के नुकसाम थे अपने अबर के लिए लेकर बाद फिट से आगें क्या लाक्स मिन होता हुआ गेंद और गेंद बल्ले का बाहरी के नारमिस करते हो जाएगी विकट के पर के हाथ में एक और दौतम यादे विट वीट वीट लट मी टीकार एसस हीर आस्ट न के बार जाता होगे इन दिस किन को डिफ्रेंट कर दिया है कवर और प्वांट की जानिब एक और जो है वो हो यहाँ पर डौत डिलिवरी और डौत डिलिवरी के चलते हुए स्कोर हो जाएगा इस मैच के अंदर एक यासी चिछे विगड़ के मुकसाम पे इस नौट यूर होम बड़ी यहाँ पर आप गालियां दे रहे हैं किसी को भी clear your mind and after that come here यहाँ आपका अपना घर नहीं है जहाँ पर आप किसी को भी गाली देते पूरें अंदर आती हुए गें डबले को मिस्स करते हुए यह गें जाएगी विगड़ कीपर को मिस्स करने के बाद बांडरी लाइन के बाहर चौकी के लिए यही तो दोस्तों चौका मिलेगा इसकिन के उपर और बुल मिलाकर पांच रंज आएगे और पांच रंज क्या आते हुए स्कोर रहेगा एक यासे टीम जिम्बावे का छे विगड़ के नुक्सान पे अंदर आती हुई गेंद थी और अंदर आती हुई गेंद जो है वो दोस्तों बल्ले को मिस्स करते हुए जाएगी विक्टर के बिल्कुल पास से होते हुए बांडरी लाइन के बाहर चौकी के लिए अगली गेन अंदर आते हुई गेन दिस स्किन को ड्राइब करना चाहते थे एक्स्टा कावर की जानेब सिंगल आएगी स्किन के उपर और सिंगल के साथ बरतावा स्कोर जो हो गाइस हो जाएगा यहां पर अब 86 टीम जिंबावे का बल्के 87 होते हुए स्कोर्च वेकर के सामपे 14 शर या पांच अबर्स के बाद इस सबर के अंदर कुल मिलाकर छे रंज आचुके हैं बल्के साथ रंज आते हुए टीम जिंबावे के लिए और जिंबाबवे के टीम की यकीनी तोर प्रकोश अब जिंबावे के टीम जो है वो इस बड़े लियर को लूज करते हुए एक अच्छा क्यार रहा इनका पूल लेजंड नो ब्रो नो दाट्स नॉट यूर दाट्स नॉट यूर कह लीजिये के अरे भाई किस किसम के लोग आ जाते हैं लाइब चाट के अंदर किसम से हद है वैसे गालिया देना शुरू कर देते हैं आप आकर तो हद है भाई लोग आपकी कि यह दोस्ते एक बड़िया मैं चेक अच्छा मैं चलते हूं इन दोनों टीम्स के दिर्म्यान थैंक्स अब्रीवन फर रस्ट्रेंग हेर बहुत शुक्रिया आपका साथ रहने के लिए सतासी रहेगा स्कूर साथ देगर के नक्सांपी कि यह दोस्तों यहां पर कह लीजे के एक अच्छा मैच खेलते हुए अरे यार गुरु भाई बात यह है कि अच्छे बुरे लोग जो है वो हर जगा पर पाई जाते हैं तो क्या कर सकते हैं यार क्या कर सकते हैं सोच का फरक होता है सोच को जो है वो अच्छी रखेंगे तो आप पॉलिटिव को अट्रैक्ट करेंगे लेकिन आप अगर इसी किसम की सोच रखेंगे तो फिर यकीनी तो पर ऐसे ही लोग जो है वो हम यह देखने को मिलेंगे यह बस आते हैं और आकर अपने दिल का उबाल निकाल कर चले जाती है ना किसी को फरक पड़ता है ना और पुछ लेकिन यह कि अपनी असलियत को बता जाते हैं और इसे बेच इस गेन को स्लैप कर दिया है बांडरी लाइन के बाद जाएगी यह देख और चौके के लिए तो चौका लगेगा गाईस इस गेन के उपर और चौके के लगते हों स्कूर हो जाएगा सता से टीम जिमभावे का साथ वेकर कुनके साम पर आप क्या लीजे के आब जो है वो पंद्रा बट्स का खिल मुकमल होच कह है जी जी बिलकुल जॉइसे करता है उनके लिए सौट कौर्णर रखना जो हैं किसी नहीं को चांस देना चाहिए की जबारा दोबारा गलत लेंउड़ का खिल कोई इस्तमाल करीगा तो पिर उसका जौका कोई हल नहीं आस्टों के बार जादा वगेंद इसके इन को स्मैश कर दिया है कवर और क्वाइट की जाने वार गेंद जाएगी बांडरी लाइन के बाहर चौकी के लिए एक और चौका और चौकी के साथ बरता हुआ स्कोर रहेगा अब टीम जिम्बावे का पिछान में साथ वेकर के नुकसान पे बड़िया बल्ले बादी करते हुए जिम्बावे के ये दोनों फेयर्ज जहां इस गेंद को गाइड कर दिया था और गेंद बरते हुए गई गौतम गेमिंग इस नॉट ब्रो ऐसी सोच गलत है आपकी अगर आप यही बोलेंगे ना के अपना जिस थारी में खाते हो छेट करते हो भाई इसमें कौन सी बड़े बात है इंसानियत सबसे बड़ा मजब होता है किसी कर दो पाकिस्तानी यू नॉट एंडिया जब तक आपके अंदर इंसानियत नहीं है बात करने का तरीका नहीं है आपको किसी के साथ तो फिर कह लीजे के यहां पर आप कैसे इंसान है हद होती है वैसे यार किसी भी चीज़ की दुबारा बापिस आई बात करते हैं फिर इस चीज़ के उपर पिचान में रहेगा स्कोर्ज टीम जिंबावेगा साथ विकर्ट के नुकसान पर छेद वाली बात क्या है भाई यहां पर कौन गलत बात कर रहा है इंडियन लोगों के खिलाब बता यह ज़रा मुझे एक बंदा बता दिया है ऐसा जो कर रहा है अध्य वैसे कसम से पता नहीं कैसी सोच है आपकी सबको मैं भाई मान कर बात कर रहा हूं सब के साथ प्यार के साथ बेच आ रहा हूं लेकिन फिर भी एसी सोच है अध्य वैसे आप सुनके बाद जाद आवगे इस चीन को डिफेंड कर दिया है कवर और पॉइंट की जाने हो है गाइस के स्कोर रहेगा 96 तीम जिम्बावी का साथ भी रखते नुकसान भी हां जी हां जी मैं छोड़ रहा हूं यह देखिए यह भी तो दोस्त है ना इंडिया सी है ना सब इंसानियत के नाते सब जो है वो कह लीजे के इंसानियत के नाते सब जो है वो एक दूसरे के साथ अच्छे अंदास से बात कर रहे हैं लेकिन पता नहीं जो जोड़ें अब मैच के उपर वापिस आते हैं मैच के आखरी चार वर्ट होने बाकी है जहां आस्टन के बाद जादा वागें इंडिसकें को बुरे है ना पाकिस्तान की लोग बुरे है पता कौन बुरे है बता हूँ अब आपको सची मुची बताता हूँ नमबर वन इस मेडिया ठीक हो गया नमबर टू इस गौर्मेंट ठीक हो गया गौर्मेंट और मेडिया का काम यह है कि आप उसे में बढ़काएं और खुद जो है वो अच्छे अंदास से elections को और सारे campaigns वगारा सारा कुछ करके वो फिर से उपर आएं और अवाम भी इतनी पागल होती है कसम से इतनी पागल होती है ना कि वो उनकी बातों में आ जाती है इनकी बातों में आकर जो है वो एक दूसरे के खिलाफ हो जाते हैं ऐसा नहीं करना चाहिए I'm here with you और कसम से यकीन करिये मैंने कभी भी ये फरक नहीं किया कि कोई पाकिस्तान से कोई इंडिया से है हम सब एक अच्छे अंदास से बात करती है और ये ही ऐसा ही होना चाहिए 98 में रहेगा स्कोर साथ विगर के नुकसाम पी और अब ये सिच्वेशन कुछ यूँ है इसके एक बढ़िया मैच एक अच्छा मैच चलते हैं इन दोनों टीम्स के दिरम्यान संदीब बाई जाईए कोई काम नहीं है आपका यहाँ पर एर्टर्स हैव नो प्लेस एर सोदा स्कोर इस 98 रह टीम्स इंबावे का साथ विगर के नुकसाम पी इरपानो 16 पर मौजूद हैं और मसा काजा ने एक आज जो है वो दोस्तों मसा काजा को टीम के अंदर शामिल के आगया है विलिंटन मसा काजा जिन्होंने एक रन बना रखा एक गेन के उपर और उस्मान कादेर जो है वो दोस्तों बेहतरीन बालिंग करवाते हुए चार वर्स में तेरा रन्स देते हुए चार वेकर का अपने नाम किया सबसे बेहतरीन बालिंग जो है वो इनकी जानिब से करवाए गई हाँ जी ये इम्रान ताहिर की जो है वो कॉपी है गौतम अदे भाई अगर आप गलत लेंग्विज का दुबारा से इस्तेमाल करेंगे तो इस नोट गोड़ तीम फोर यू आपको अच्छे से बात करें भाई मैं आपका भाई हूँ तो अच्छे से बात करें और मैथ को इंज़वार करें तो इस वोई किसी को गाली नहीं दे रहा आप कोई गाली देकर दिखाए तो सही मैं उसको अच्छे से ट्रीट करेंगा डोंट वरी वो जब लाइव स्ट्रीम शुरू हुई थी न तो उस वकत जो है मेरे लिए सब के सब बराबर हैं बॉलिंगर जो है वो दोस्तों पाक्स्तान की टीम ने 157 मैचस के ले गए हैं और 157 मैचस के अंदर 131 दफ़ा जो है वो ओपोलेंड ओपोजिशन को अब तो गाली दे रहे हैं न भाई आप संदीप सिंग भाई जाइए मज करिए अजये पिले टेम ने 155 अगयर जाइगा या अटिशर कोई गिए जाइगा एक आटोंके एशां तॉक जाइगा साथ जिंभावे का साथ के सांप अटन मेर्शाथ मूले कम असला हम धल कम अधम चलिस आटेल अरसल थोर भाई, look at this live stream, what's going on in the live chat इंडिया वालो देख लो, कुछ भाई बात नहीं है, ऐसी pop skeleton, कुछ भी ऐसा जो है वो नहीं हो रहा बस यह आपकी गलत पहमी है और जो भी जो भी गलत language का इस्तमाल करेगा, उसको ही रोका जाएगा चाहे वो पाक्स्तान से है, चाहे वो इंडिया से ठीक हो गया That's, that's the rules we have for you अगली गेन, the Pats पराती भी गेन, इसकिन को फ्लिक कर दिया, लेकसा की जानीब और ACB चौका में लेगा जिमबाभी के टीम को एक और बहतरीम चौका लगते हुए और चौके के साथ बरतावा स्कूर हो जाएगा, 117 जिमबाभी का साथ भी गड़ के नुकस्ताम के अरे भाई छोड़ी इन बातों को सेंड़िच खाने है, तो आज आई आज फिर मैंने सेंड़िच है, जो है वो बना नहीं है गलत लंग्विज वळा बन्दा यहां पर नहीं ठीकेगा, that's it, यह रूल्स है एक सो तीन होते में स्कूर साथ वेकर के नुकसाम पर, चाहे हम किसी को पसंद है या नहीं है, काहें ये चैनल किसी को पसंद है या नहीं है गाली देने वाला गलत बात करने वाला बंदा यहां पर नहीं टिगेगा that's the thing बॉलर तयार अगली गेम लेकर इस सबके आफस्ट्रिम के बाहर जाते भी गेंदेशके को डिफ्रेंड कर दिया है कवर और पॉइंट के जानेब रहींगे माजू देखा और जो है वो कह लीजे कि यहां पर डाट डिलिवरी और डाट डिलिवरी के चलते वह स्कोर हो जाएगा बलके सिंगल और सिंगल के चलते वह स्कोर हो जाएगा 187 विकर्ट किनुक्तान पर और यह मैसेज मेरे ग्रुप वालों के लिए भी है जो अगर कोई मौजूद है यहां पर कि यह सारा हसाब जो है वो चुपता कर दिया उस वकट मैं लाइव चैट को देखी नहीं रहा था जब स्पैमिंग हो रही थी गलत लाइन में जिक्कार इस्तमाल हो रहा था मैं ऐसे पहले तो उस वकट अगर कुछ ऐसा वैसा हो भी गया तो माजरती सीज के लिए लेकिन अब जो हो रहा है वो तो आप देखी सकते है न तो आप किसी स्पैसिफिक चीज़ को डिफेंड नहीं कर सकते है क्योंकि हर जगा पर हर किसम के लोग पाए जाते हैं अस्तम के बाट जाता हो गया निकाल ले अस गिनको थर्ड बैन की जान सिंगल आगी हारी लाल सर ने हमें जोइन कर रख रहा है बाद बशो के आपका साथ रहने के लिए अरसल थोर भाई हमार साथ मौजूद हैं भाई एक इधर बेज़ दो जी जी ज़रूर उस दिन वाले ही हैं उनमें से निकाल कर एक खाले आप अलवाई जरूर वाई नौट यूद से अनिफिंग अब मत लेना कोई इसमीर का ना नहीं भाई कोई भी नहीं ले रहा बस सियासत की बात ही नहीं करनी हमें कोई भी नहीं कर रहा आज मुंबई जीते गाँ यार मेरा दिल कर रहा है कि आज दिली जीते क्या खाल है वास आपका अलटना नहीं होता ये अगर कोई बंदा समझ जाए ना कि वो गलती पे आए तो वो पलटना नहीं होता अगर किसी को समझ आज़े अस्तों के बाद आपका हार इस्राव का ये अगें दपन्ने के बाद बाद की जान निकलेगा और बल्ले के बिलकुल पासे को दुरते में जाएगा विगटिवर के हाथ एक और डिलिवरी और रभ एक सुदस रहेगा टीम जिम्बा लेगा स्कोर साथ एक अगर निक्साब आरी लाल सर बोल रहे हैं के जो है वो ख्याली प्लाव देखना अच्छा होता है रैसे यार मेरा दिल कर रहा है कि आज दिली को थोड़ी ज्यादा स्पोर्ट की जाए आर एक दरफ आप खुद देखें ना के एक तरफ चार दफा की चैंप्योंटीम है और एक तरफ जो है आरे वो कह दीजे के वो टीम है जिन्होंने टाइटल को अपने नाम नहीं किया हुआ अठार्मी गेन लेकर यानके अठार्मी अबर की तील स्टी गेन लेकर बॉलर था यार रास्टों के बाहर जाता आप गेम दे और एक और डॉट डिलेवरी में लेगी तो दोस्तों आपको बता दूँ के राशित खान ने 47 विक्टों को अपने नाम कर रखा है हारिस रॉफ ने 28 विक्टों को शाहिन आफिरी ने 31 विक्टों तो इस वज़ा से आप कह सकते हैं कि पाकिस्ताउनी प्लेयर्स अच्छा पर्फॉर्म करते हुए 112 रहेगा टीम जिम्बावे का स्कोर साथ विकट के नुकसाम पी तेरा शर्यतीन वर्स के बाद आजाएं आजाएं जी अगर किसी को खाने है तो 721 के क्रीब दोस्ट जो हैं वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब पर सकते हैं डॉनल्ड टिर्फान हो जाए वो क्रीज को गौतम बाई बोलते हुए डॉलन्ड क्रीज के उपर मौजू दे हां जी हां जी ऐसा ही है पलट नहीं गया उसको जब समझ आ गई है कि क्या सच है और क्या गलत है इखलाग के साथ बात करेंगे तो उनका हमारा साथ रहेगा लंबा अगली गेन के उपर आज हुए है बल्लेबाज और गेन बढ़ते हो जाएगी थर्ड बैन की जानिब बाउंडरी लाइन के बाहर एक और खुब्सूरा चौका लाज जबाब क्रिकेट खेलते हो यहाँ पर जिंबाबवे के प्लेयर्ज डॉलर ठिरफानो स्ट्राइक पर माउजो थे जिन्होंने इसकें को ड्राइब करना चाहा लेकिन गेन बले का बाहरी किनारा चूते हो जाएगी थर्ड मैन की जानिब बाउंडरी लाइन के बाहर लेकिन यह और चौके के चलते हुए स्कोर हो जाएगा इस मैच के अंदर अब तीम जिम्बावे का 118 रहते हैं वो स्कोर टिम जिम्बावे का यहार यह स्कोर कार्ड जो हो थोड़ा देर से अपडेट हो रहा है मुझे यह जो है वो कह लीजे के थोड़ा सा मसला लग रहा ह स्कोर 118 रहा साथ बिगर के नुक साम पी जहां यौर के लेंच ये इंदा फ्लिक करना चाहते थे सिंगल आएगी सिंगल के चलते हुए सिंगल के साथ दूसरे रॉन के लिए दोनों के रापिस आगी और दो रॉन के चलते हुए स्कोर हो जाएगा इस मैच के अंदर अब ए जी हाँ गाईज स्कोर जो हो रहते हुए एक सो और बीस टीम जिंबावे का साथ बिगर के नुकसान पी और इन दोनों प्लेयर्स के दिम्यान तैंटी स्रंस के एक अच्छी पार्टनर्शिप लगाते हुए और जिंबावे के टीम एक अच्छा कमबैक करते हुए अलू भाई गलत लैंगविज का इस समाल नहीं चलेगा नो ब्रो नो यह आपका घर नहीं है यहाँ पर आप गाली देंगे किसी को भी यह तो दोस्तों एक सोबीस होते हुए स्कोर साथ विकर के लिकसाम पे अपने वकेरी गेन लेकर बालर तयार रहार इसकी असनियान की गेंद पढ़ने के बाद बाहर के जान निकली गेंद जाएगी सिधा थर्ड मैं के फिल्डर के याथ में और इस तरहां आइधिंक की जान से और गेन बाले का बाहरी किनारा लेने के बाद जाएगी सिधा फिल्डर के आथ में जो मौझूद है थर्ड मैं की जानेब करेंगे इसके इनको कैच और अब 120 रहते हुए स्कोर टीम जिंबावे का आठ विकर के नुकसाम पे आठारा अशर या एक अवर का खेल ज जो मैं अच्छी बॉलिंग करवाते हुए अच्छी और आरे भाई पाकिस्तानी बॉलर अच्छी बॉलिंग करवाते हुए लेकिन टीम जिंबावे ने भी अच्छा खेला है आज के इस मैच के अदर लाइक उन्होंने आगे लेकर बड़ा इस मैच को रच्छिंदा से आगे लेकर गई है टीम जिंबावे की टीम 136 140 अगर वो बना लेते हैं गाई तो फिर इस मैच के अंदर उनकी सिच्वेशन कुछ ऐसे आहां रिजवी गलत लेंग्विज का इस्तमाल नहीं चलेगा गलत लेंग्विज का इस संदिप सिंभ भाई आपके अंदर इंसानियत भी होनीं चाहिए अकेले आप र्यगूलर नहीं इंसानियत भी होनी चाहिए इंसानियत यहन नहीं होती कि कि आप किशी को बुरा बला बोलें आप किसी को होड़ करें यूँएव तो बी नूट्रल और अब जो है वे 120 रहते हैं वे स्कोर आठ विकर के नुकसान पर जिम्बाबबे के टीम को 130-140 रास्कोर जो है वो कह लीजेखे लाजमी तौर पे करना होगा जहां पर अब 120 होते हैं वे स्कोर आठ विकर के नुकसान पर दस स्केनों का खेल जहां वो होना मजीद बाकी असनान के लिगें रो मनाते हो इस स्केन को खेलना चाहते थे लोगन की जानिव लेकिन बले का इंसाड एच लेने के बाद जाएगी मिड विकर की जानिव सिंगल आएगी स्केन के उपर और सिंगल के साथ दूसरे रून के लिए दोनों प्लेर बापिस आएगी और दो रून्स के साथ बरताबा स्कोर हो जाएगा अब एक सो एक के स्टीम जिमबाविक आट विकर के नुकसान पर अठारा शर ये दो वर्स के बाद और आई थिंक ये प्लेयर भी रूनाउट हो जाएगे डानल फिरफानों जहाँ वर रूनाउट हो जाएगे पर आज जो हो आई थिंक यहाँ पर अब रूनाउट हो जाएगे डानल फिरफानों आपके ये रूनाउट हो जाएगे 122 रहते हो टीम जिमबाविका स्कोर नौ विकर के नुकसान पर अठारा शर ये तीन वर्स का खेल जाएगे वो अब तक मुकमल होजगा है आई मा खान गलत लेंग्विज का इस्तमाल नहीं चलेगा डोंट यूज पॉलिटिकल लेंग्विज हीर फिरहुर सिर्फ क्रिकट के बारे में बात करिएगा अधर्वाइज आपको रिमूव किया जाएगा और अब जो है वो रिमूव करते हुए जहां आस्टों के बार जाद आप अगेंग्विज स्मैश किया इस गिंग को शॉट एक्स्ट्रा कवर की जहांने फुल्ट रहींगे माजूद करेंगे इस गिंग को फिल्ड वीडियो के उपर साज फिल सबता इस दोस्ट जोनों लाइक कर चुके हैं बहुत बहुत शुकिया आपका अरे बाई पॉप स्कल्टन हमने कर दिया है उनको भी दोंट वरी अरे बाई गलत लेंगी का इस्तमाल कर रही है ज़भा आब इक और चौका जो हाँ और लगते हुए स्केन के उपर और चौगे के साथ बरताव स्कोर हो जाएगा 122 विकट के नुकसान पर 18 शरियती नवर का खेल अब तक मुकमन हो चुका है जहां अंदर आती हुए गेन थी बल्ले का इंसाइड एच लिया इस गेन और इंसाइड एच जो है वो कह लीजे के वो ते हुए गेन जाएगी बांप भी लाइन के बाहर चाहकी के लिए 122 रहेगा स्कोर 9 विकट के नुकसान पर पाक्तान और इंडिया की सीरीज का कौन बोल रहा है बला अरे बाई तो खेलो ना आकर क्यों नहीं खेल रहे दुबई में खेल लें का मात्ति रहे एता कि व्यक्しょう की यह ले आते हैं क्रिकेट के लिए स्था कोई तालग नहीं एई कि कि नहीं आकर क्रिकेट यवी में खेल लें तब स्कम क्रिकेट तो हो ना चाहिए जो मरजी जीते जो अर्जी हा रहे ऑन्स को तो अच्छा लगीगा ना ये तो दोस्तों यहां पर 122 रहते हुए स्कोर 9 विगट के निक साम प्या ठारा शर ये चार वर्ज का खेल जहाँ अब तक में खमल होचका है पर दिके इनको गाइड किया है आप स्टाइट की जाने एक्स्ट्रा कवर की पोजिशन पर फूर्ट रही है यहां पर सिंगल आते हुए और सिंगल के साथ बढ़ते हुए स्कोर हो जाएगा 117 विगट के निक सान पर हारी लाल सर जहां गाने और शायरी करते हुए लाइब चैट के अंदर पर आज को जहां बाज डेब्यू करवाया गया है दोस्तों अब देखना होगा के डेब्यू मैच के अंदर कैसा परफॉर्म करते हैं वो आई थिंक वो एक बॉलर ही है जोके नॉन स्ट्राइकर एंड पर मौजूद है उननेस आशर ये कवर का खेल मुकमन हुआ अगली गेन यॉर के लेंच ए गेन इस गेन को डिफेंट कर दिया है लॉंगन की जाने बैक और सिंगल जाओ गाईज आएगी और सिंगल की चलते हुए स्कोर हो जाएगा इस मैच के अंदर एक सो एक सो अठाइस टीम जिंबावे का दनो विकट के नुक्सान पिए I have seen many furgy here in YouTube क्या मतलब भाई आपका pop skeleton thanks all for string here जहाँ पर अब अपने अबर के रिगेन लेकर बॉलर तयार इसके उनको smash करना चाहते थे फ्रास लेकर रहेंगे ना काम अब गेंद उनके बल्ले के बिल्कुल पास से गुदरते हुए जाएगी विकट के पर कहाप में अनादर डिलिवरी और डॉट डिलिवरी के चल किस किसम के क्रिकट खेली जाती है स्कूर कार्ट प्लीज तो भाई मेरे थोड़ा सबेट करिये जैसे ही इनिंग्स मुकमल होगी तो आपके साथ में स्कूर कार्ट को भी शेयर कर दूँगा जहां पर अपने अबर के लिगेंद फ्लिक कर दिया इसके इनको लेक्सार की जान संदीप सिंग भाई बाज आजाए आप अपनी बातों से बाई मेरे हाइड होना है लगता आपने जब आपको बोला है कि इस किसम की बातें ना करें आप क्यों इस किसम की बातें कर रहे हैं आप हद होती है किसी भी चीज़ की ये तो दोस्तों 133 रहेगा स्कोर 9 विकट के नुकसांपी 129 विकट से यहाँ पर रग दिख गेंदास रूं के बाद ज्यादा वगें इस गेंड को इस गेंड को जाने दिया जो है वो विकट कीपर के बास एक और डिलिवरी और अब सिच्वेशन कुछ यू रहेगी गाई इसके स्कोर रहेगा 29 विकट के नुकसांपी आपने पड़ा न संदीव सिंग का क्यासा था यार यही मेरा पॉइंट होता है कि आप जो है वो हर किसी को खराब नहीं बोल सकते हैं होते हैं बंदे कुछ न जो नोने ऐसे बात ही करनी होती है ऐसे काम करनी होते हैं सकून को बरबाद करना होता है तो आखरी गेंड होगी दोस्तों से निसकी मुझजर बानी जो है वो कह लिजी के अब स्ट्राइक पर मौजुद होंगे अज़ां गेन ग्योर कलेंजें गेंद और 120 जो है वो गाईज कह लिजे के 120 दर्श का जो है वो अब कह लीजे के यहां पर टार्गे 130 रंस का टार्गेट दिया गया है टीम में जिम्बाभवे की जान से टीम पाक्सान को तो भाई मेरे गौतम में इस वकद उस अटाक की बात करने की क्या बात हुई बताए जरा मुझे What is the point of talking that kind of shit here now जब उस चीज़ को हुए इतनी देर हो गई है जी तो दोस्तों मैच जा रही है जोगत पाक्सान और जिम्बाभवे की टीम मुझे दर्मान जहां पर जिम्बाभे की टीम ने इस तीसरे रोड फैनल T20 मैच कंदर टॉस को गीन किया अर्टास को जीते वह पहले उन्हें इस मैच के पहले बैटिंग करने का फैसला किया और उनकी जानित से आज कि सम्मैच के इंदर पहले बैटिंग करते वह 139 रंज बनाए गे 9 बिकट के नुकसान पे और 130 रंज का जो है वो टार्गेट यहाँ पर दिया गया है अगर हम बात कर लेते हैं गाईज स्कोर कार्ड की तो स्कोर कार्ड आज के समयत का कुछ यू रहा गाईज के आज जो है बेर्टन टेलर ने 8 रंज बनाए 11 गिनों का सामना किया बात रही चीमोच बाबा की तो उन्होंने 31 रंज बनाए 28 गिनों का सामना किया 3-4 और एक चपका जो है बोन की जानिव से लगाया गया क्रेग अर्वाइन ने चार रंज बनाए 6 गेनों के उपर वैजले मैदवीरे ने नौर रंज बनाए 14 गेनों के उपर एंडर रही बात रियान बुर्ल की तो उन्हें आज के इस मैच के अंदर एक रंज बनाया और मिल्टुन शुम्बा ने जो है वो इस मैच के अंदर 14 रंज बनाएगी लेकिन अब जिम्बाबे के टीम जो हो इस मैच के अंदर 130 रंज का टार्गेट देते हैं वो तीम पाक्सान को एंडर रही बात गाईज यहां पर वलिंटन मसा कज्या की तो उन्हें 11 गेनों के उपर एंड फराज जक्रम ने दो रंज बनाए 4 गेनों के उ दोस्तों मैच का अवाल कुछ यूं ही है कि अब सैकेंड इनिक्स का आगास अब से कुछ दिर के बाद हो जाएगा जहाँ पाकिस्तान को जीतने के लिए 130 रंस की जरूरत है और अब देखना होगा कि पाकिस्तान के रिम इस मैच को जीतकर वाइट वोश टीम जिंबावे को कर पाएगी है नहीं इस मुतलिक आप तमाम दोस्ते जरूर से बताएगा और पाकिस्तान की जो रिक्वाइट रिन रेट होगी वो साड़ी छेकी होगी तो लेट सी वाट विल हैपन इन इस मैच जी हाँ गाईज देखने माली बात जो है वो यहीं होगी के कौन सेडिम जो है आज केस महा रुमांचिक तो नहीं बोल सकते लेकिन यह है कि मैच को विन करेगी ये तो व्क्त ही बेहतर बताएगा विल्कुल गाईज ये तो वक्त ही जो है वो यहाँ पर बेहतर बताएगा क्या सीचूशन रहती है आज केस मैच की जी तो दोस्तों मैच जा रही है जोगत पाकिस्तान और जिम्भावे के टीम ने इस तीसरे और फाइनल टी 20 मैच के अंदर टॉस को विन किया और टॉस को जीते हुए पहले उन्होंने जो है वो इस मैच के अंदर बैटिंग करने का फैसला किया और उनकी जानलित से आज किस म आज का कुछ यू रहा गाइस के आज जो है वो ब्रेंडन टेलर ने 8 रंज बनाए 11 गिनों का सामना किया बात रही चीमोच अबाबा की तो उन्होंने 31 रंज बनाए 28 गिनों का सामना किया 3-4 और एक चका जो है वो उनकी जानिव से लगाया गया क्रेगर वाइन ने 4 रंज बनाए 6 गिनों के उपर वैजले मैद अबीरे ने 9 रंज बनाए 14 गिनों के उपर एंडर रही बात रियान बर्ल की तो उन्होंने आज के स्मैच के अंदर एक रंज बनाया और मिल्टोन शुम्बा ने जो है वो इसमैच के अंदर 14 रंज बनाए अल्टन चिकंबुरा ने 2 रंज बनाए जबकि अगर हम बात कर लेते हैं डॉलन टिरफानों की तो उन्होंने 28 रंज के एक अच्छी निस खेली और यहां एक वक्त में आसा लग रहा था के टीम जिम्बावे इसमैच के अंदर लगबग 300 के आसपार माफ की का 100 के उपर रंज बनाएगी लेकिन अब बाबे के टीम जहाओ इसमैच के अंदर 130 रंज का टार्गेट देते हैं वो टीम पाकिसान को एंडर रही बात गाईज यहां पर वलेंटन मसा कज्जा की तो उन्होंने 11 रंज बनाए 28 यह उपर एंड फराज जक्रम ने 2 रंज बनाए 4 यह उपर रहा इसके साथ साथ ब्लै एक विकर्ट का अपने नाम किया, हारिसْ उफ्ने 4 अबर्स करवाए, 48 रंज पर रहा इसके साथ साथ बसे ब्लैट को एक ब्लै निमाद वसीर ने fattय में 27 रंज को चोपने नाम क्या पतनी नाम किया जब आज असमान कादर की जाने से बहतरीन बालिंग करवाएगी जिन जरूर थे और अब देखना होगा कि पाकिस्तान के रिमी स्माच को जीतकर वाइट वाइट वोच टीम में जिम्बावे को कर पाएगी है नहीं इस मुतलिक आप तमाँ दोस जरूर से बताएगा और पाकिस्तान की जो रिक्वाइट रिट होगी वो साड़ी छेकी होगी तो लेट सी वाट विल हैपन इन इस मैच जारी है जो अगल पाकिस्तान और जिम्बावे के टीम मुल दर्मान जहां पर जिम्बावे के टीम ने इस तीसरे और फाइनल 220 मैच के अंदर टॉस को बिन के अँड और टॉस को जीते हुए पहले उन्थोनी जो है वो स्कूर कार्ड की तो स्कूर कार्ड अज के इस मैच को यू रहा जो आज जो है यो ब्रैंडन टेलर ने आठ रंज बनाए ग्यारा गिनों का सामना किया बात रही चीमोचा बाबा की तो उन्होंने 31 रंज बनाए 28 गिनों का सामना किया 34 और एक चपका जो है बोन की जानिब से लगाया गया क्रेगर वाइन ने 4 रंज बनाए 6 गिनों के उपर वाइसले मैद अवीरे ने 9 रंज बनाए 14 गिनों के उपर एंडर रही बात रियान बर्ल की तो उन्होंने आज के स्मैच के अंदर एक रंज बनाए और मिल्टोदन शुम्बा ने जो है वे स्मैच के अंदर 14 रंज बनाए एल्टन शिकम्बुरा ने 2 रंज बनाए जबकि अगर हम बात कर लेते हैं डॉलन टिरफानों की तो उन्होंने 28 रंज के कच्छी निक्स के लिए और गहाँ एक बक्त में आसा लग रहा था के टीम जिंबाबे इस मैच के अंदर लगबग 300 के आसपाल माफ की जिका 100 के ऊपर रंज बनाएगी लेकिन आप जिंबाबे के टीम जह हुआ इस मैच के अंदर 130 रंज का टार्गेट देते हैं वो टीम पाक्स्तान को एंडर रही बात गाईज यहाँ पर वलेंटन मसा का जाकी तो उन्होंने 11 रंज बनाए इस तरह जिंबाबे के टीम ने 119 रंज के अंदर रहा हैं अगर हम भाग कर लेते हैं पाक्सान की बालिंग की तो पाक्सान की जानिव से जो हैं मुहमद असनया ने चार अबर्स करवाई 22 रंज देते हुए एक विगट को अपने नाम किया हारिस्टरफ ने चार अबर्स करवाई चार अबर्स में उन्होंने 38 रंज देते हुए एक विगट को अपने नाम किया निमाद बसीम ने चार अबर्स में 27 रंज देते हुए दो विगट को जो है बपने नाम किया कि अब second innings का आगाज अब से कुछी दिर के बाद हो जाएगा जाहाँ पाकस्तान को जीतने के लिए 130 runs की जरूरत है और अब देखना होगा कि पाकस्तान के रीम इस मैच को जीत कर वाइट वोच टीम में जिम्बावे को कर पाएगी है नहीं इस मुतलिक आप तमान दोस्त जरूर से बताएगा और पाकस्तान की जो रिक्वाइड रिट होगी वो साड़ी छेकी होगी तो लेट सी वाट विल हैपन इन इस मैच जी तो दोस्तों मैच जारी है जोगत पाकस्तान और जिम्बावे की टीम होगी दर्मान जहां पर जिंबावे के टीम निस तीसरे और फाइनल टी ट्वणटी मैच चनुमी चेंदर टॉस को मिन किया और टॉस को जीते हुए पहले उन्होंने जो है वो इस मैच के अदर बैटिंग करने का फैसला किया और उनकी जानिब से आज किस मैच के अंदर पहले बैटिंग करते हुए 139 रंस बनाए गे 9 बिकट के नुग सामपे और 130 रंस का जो है वो टारगेट यहाँ पर दिया गया है अगर हम बात कर लेते हैं गाईज स्कोरकाड की तो स्कोरकाड आज के समयच का कुछ यू रहा गाईज के आज जो है वो ब्रेंडन टेलर ने 8 रंस बनाए 11 गिनों का सामना किया बात रही चीमोच अबाबा की तो उन्हें 31 रंज बनाए 28 के नों का सामना किया 34 और एक चका जो है वोन की जानिब से लगाया गया क्रेगर वाइन ने 4 रंज बनाए 6 गे नों के उपर वैसले मैद अबीरे ने 9 रंज बनाए 14 गे नों के उपर एंडर रही बात रियान बर्ल की तो उन्हें आज के इस मैच के अंदर एक रंज बनाए और मिल्टोदन शुम्बा ने जो है वो इस मैच के अंदर 11 रंज बनाए अल्टन चिकंबुरा ने 2 रंज बनाए जबकि अगर हम बात कर लेती हैं डॉलन टिरफानों की तो उन्हें 28 रंज के कची लिए और यहां एक वक्त में ऐसा लग रहा था के टीम जिम्बावे इस मैच के अंदर लगबग 300 के आसफाल माफ़की का 100 के उपर रंज बनाएगी लेकिन अब जिम्बावे के टीम जह वो इस मैच के अंदर 130 रंज का टार्गिट देते वो टीम पाकिस्तान को एंडर रही इनने 139 रंज बनाए नो विकट के नुक साम पे अपने मुकरणा 20 रंज के अंदर रहा है अगर हम बात कर लेते हैं पाकिस्तान की बॉलिंग की तो पाकिस्तान की जानिव से महमाद सनया ने चार आबर्स कर वाए 22 रंज को एक विकट को अपने नाम किया हारिस जाओष ने चार आबर्स ने रंज कर वाए और सबसे कुछी दिर के बाद हो जाएगा जाहां पाक्स्तान को जितनी के लिए 130 रंस की जरूरत है और अब देखना होगा कि पाक्स्तान के इसमाच को जीतकर वाइट वोश क्या तीम में जिम्बावे को कर पाएगी है नहीं और उनकी जानिब से आज किस मैच के अंदर पहले बैटिंग करते हुए 139 रंज बनाएं गे 9 विकट के नुक साम पे और 130 रंज का जो है वो टारगेट यहाँ पर दिया गया है अगर हम बात कर लेते हैं गाईज स्कोरकाड की तो स्कोरकाड आज के स्मैच का कुछ यू रहा गाईज के आज जो है वो ब्रेंडन टेलर ने 8 रंज बनाएं 11 गिनों का सामना किया बात रही चीमोच अबाबा की तो उन्होंने 31 रंज बनाएं 28 गिनों का सामना किया 34 और एक चका जो है वोन की जानिव से लगाया गया क्रेगर वाइन ने 4 रंज बनाए 6 गिनों के उपर वैसले मैदवीरे ने 9 रंज बनाए 14 गिनों के उपर एंडर रही बात रियान बर्ल की तो उन्होंने आज के इस मैच के अंदर एक रंज बनाया और मिल्टों शुम्बा ने जो है वो इस मैच के अंदर 11 रंज बनाएं लेकिन अब जिम्बाबे के टीम जो हो इस मैच के अंदर 130 रंज का टार्गेट देते हैं वो तीम पाक्स्तान को एंडर रही बात गाईज यहां पर वलिंटन मसा का जाकी तो उन्होंने 11 रंज बनाए 18 गिनों के उपर एंड फराज जक्रम ने दो रंज बनाए 4 गिनों के सासाथ ब्लैसिन मुजरबादी ने 5 रंज बनाए और इस तरह जिम्बा विगट हिन ने 139 रंज बनाए 9 विगट के दुक्साम पे अपने मुकरणा 20 अबर्स के अंदर रहा हैं अगर हम बात कर लेते हैं पाक्सान के बालिंग की तो पाक्सान की जानिब से तो दोस्तो मैच का अवाल कुछ यूँ ही है कि अब सेकेंड इंस का अगाज अब से कुछी दिर के बाद हो जाएगा जहां पाक्सान को जीतने के लिए 130 रंज की जरूरत है और अब देखना होगा कि पाक्सान के रीमी समयच को जीतकर वाइट वर्श तीम जिम्बावे को कर पाएगी है नहीं इस मुतलिक आप तवाम दोस्त जरूर से बताएगा और पाक्सान की जो रिक्वाइड रिन रेट होगी वो साड़ी छेकी होगी तो लेट सी वाट विल हैपन हेलो एंड वॉलकम अगें गाइज बहुत बहुत शोक्रिया आपका साथ रहने के लिए जहां पर पाक्सान और जिम्बावे के दर्मियान होने वाले इस मैच की सेकेंड इनिस का आगाज जो हब होने वाला है और अब अब अब्दुल्ला शाफिक दस मैंच के अंदर तीम स अस्ट्रेलिया के खिलाब बनाए थे यहां फाइनल को विन किया था टीम पाकस्तान ने हरारी में हराया था टीम जो है वो अस्ट्रेलिया को और उसके बाद अब जाकर जो है वो इनके पास मौका होगा कि वो 40 से उपरन्द बनाए इस कहली जिए कर पिसले दो सालों के इनके अब मुरबजार मुजरबान की गेंदे स्कून को पूल कर दिया है लकसाइट की जाने अब मेड़ बिकर की पॉजिशन पर यंकी मुड़न की पॉजिशन पर फिल्ट रहींगे मौजूद करेंगे स्केंगों फिल्ड और अब जो होगा इस कहली जिए के मैच का जो है आँ पाकितान दे यह है बोब बैटिंग करते हुए समयाइच के अंदर पाकस्तान के प्लेज जो है वो बैटिंग करते हुए बैस्ट बालिंग फिगर्जिंट इन टी-20 बाइपाकस्ताणी स्पिनर्स तो इमाद वसीम ने है पाकस्तान की जान से 14 रंस देते हुए ये कौन सी फिगर्स है तेलिए ये तो हालिया दोर की फिगर्स हैं दोस्तों जहां पर इमाद बिसिंग के जान से 14 रंज देते हुए उन्होंने 5 विकर्ट का अपने नाम का रखा है जब कि आज दूसरे तीसरे बलखे कहलीजे के चौते नंबर पर बेहतरीन पांच में नंब पर आज दिवाना तो दोस्तों वही सिचुएशन है ये वासिफ भाई कि वाज क्या हो गया मेरी आवास को क्या मेरी आवास थोड़ी डिपरेंट लग रही है ऐस्टाग मिस चावाना थीक हो गया जीत हो दोस्तों यहां पर एक रहते हो इसको अबदुल्ला शफीक डोमेस् इस मैच अंदर खेलते हुए गाइट कर दिया इसके इनको थर्ड मैन की जाने असद शफीक जैसा इनका जो है वो कह लीजिए के थोड़ा सा लगता है तरीका खेलने का जो के थोड़ा सा आफसाइड को फेवर करते हैं बरहल अब देखना होगा क्यासी क्रिकट खेली जाती की जान से जीरो गाइस मैच का आगाज होते हुए एक बेहतरीन मैच एक अच्छा मैच चलते हुए इन दोनों टीम्स के रिए अगली गेन को डिफेंड कर दिया है वाप इस वह लग की जाने वे का रड़ दिलिवरी इन रहते हुए टीम पाक्सान का स्कोर बिना किसे विगट के नुकसान ते पांच गिनों के बाद अंदर आती हुगेन को फ्लिक कर दिया लग साट के जाने वा अबदुल्ला शाफीक के निकले बल्ले से निकला हुए बेहतरीन शॉट और चौका लगाएंगे अबदुल्ला शाफीक तो दोस्तों ने जो है वो यहा पर उप्ल आजाए हम इंगोर है एपटी गेमर्स साट मुझेए यहां पर आज मुझे स्पोर्ट की जरूरत है कि आज आज आपको बता दू कि है और थोपोडी सी टाइट है खरे मैच यूटीब के लाई और दोस्तों और चौका लगाया गया हिन की जान से तेरा रहते तीन रहते हुए टीम पाकिस्तान का स्कोर बिना किसे विगट के निकसान पर बलके साथ होते हुए स्कोर बिना किसे विगट के निकसान पर एक बड़या मैच, एक अच्छा मैच होते हुए, पाक्स्तान और जिंबावे के टीमोविदर में, पकट जमान विल बी अंस्ट्राइक और अब देखना होगा के जमान बाईया की जानिब से एक इस किसम की बैठिंग जो है वो इस मैच के अंदर की जाती है, जहां पर अब ब फ्लिक कर दिया, इस गेन को बाकवर्ट स्कॉर लग की जानिब गाप में है गेन, सिंगल लाईगी, सिंगल के साथ, दूसरे रन के लिए फखर जमान वापिस आईगी, और दो रन्स के जलते हुए, स्कोर हो जाएगा नौ टीम, जो है वो, पाक्स्तान का बिना किसी बिगर कि नौकसान पेगा शरी एक अबर्स के बाद, मॉंबई इंडियन्स वर्सिज टीम दिली कैपिटल जाज शाम को मैच किला जाएगा, फाइनल मुकाबला और देखना होगा कि फाइनल मैच को जो है, वो कौन सी टीम विन करती है, पानु के लिगेन, दो विकर टीम को डिफर पर नौ टीम पाक्सान का बना के सिविकर्ट के नुकसान पे, डिसी शुड विन, यस, यू कं से लिगेन को जीतना चाहिए, क्योंके वो एक नई टीम है, और नई टीम अगर जीती है, तो यकीनी तोर पर उनक अच्छा फील होगा, लाइक वो, यकीनी तोर पर अगर वोच अंदर आती हुई गेन थी, और ये गेन जाकर टकराएगी पैट से, अपील हुई ये, लबीड़्यू की, लेकिन अंपार का इशारा के बैट्समन रहीगा, नौट आउट और, नौट आउट के बाद अब रहेगा नौ टीम पाक्सान का स्कोर बिना किसे विकर्ट के नुक लेक साट के जानेब, मिड विकर्ट के पॉजिशन पर फिल्ड रहेंगा माजूद, करेंगे स्किन को फिल्ड एक और डॉट डिलिवरी और, डॉट डिलिवरी के चलते हुए हो जाएगा स्कूरिस मैच के अंदर अब, नौ टीम पाकिस्तान का बिना किसे विकर्ट के नुक एक बड़ा मौका हो सकता था, कि वो खुद बैटिंग करने के लिए और आकर अपने रिकॉर्ड को जो है, वो मजीद बेहतर करें लेके दुन्होंने अब्दिल्ला शफीक को ओपनिंग दी हुई है, जो कि आज अपना डेब्यू कर रहे है, थैंक्यों समझ रवाना, असला इस बैटिंग ओन फोर, जहां पर पगट जमान की गाईज, अगर हम बात कर लेते हैं, उनको आज अच्छा खेलना होगा, अच्छा खेलेंगे तो उनकी टीम ये मैच जीत पाएगी, अदर्वाइस उनके लिए ये मैच जो है वो गाईज, येतना बहुत ही मुश्किल रहन आजने वाला है अब रहल, पाक्सान के टीम के अंदर राज उस्मान कादर ने अच्छी बालिंग करवाई, इसी बेच पाट्स बरादेंगे इंदी स्किन को डिफेंड कर दिया है, लक्सार की जाने, बाद मिट विकट की पोजिशन पर फिल रहेंगे माजूद करेंगे स्क लाइक तो फिर हम क्या करें, बताईए जरा तमाम दोस्त के कल से जो है, वो कोई भी मैच नहीं होगा क्रिकेट का तो फिर हमें क्या करना चाहिए, इस मुतलिक आप तमाम दोस्ते हम अपनी व्राय का इज़ार कर सकते हैं, बता सकते हैं, लाइफ चाट के अंदर यहां पर यहां पर अब यह मैच जो है दोस्तों जारी है, स्कूर रहते हुए नो, टीम पाकिसान का, बिना किसे विगर के नुकसाम पर, जहां मुझदरबान की अगेन, दा शाट फिच गेन, डिफेंट कर दिया, इस कि इनको लेक्साइट के जाने वेकार डॉर्ड डिलिवरी, एक रही है, उस्मान कादर की जानिब से, जिन होने अच्छा डेब्यू किया है अपना T20 मैच जिन दर, यहां उस्मान कादर की दोस्तों बात कर लेते हैं, तो उन्होंने 8 विगर्स को जो है, वो इस सीरिस के अंदर अपने नाम किया, लेकिन अगले आने वाली सीरिस के अंदर उनका सही पता चलेगा कि किस परकार कितने हैं, वो बड़े फ्लेयर हैं, वो बड़ी टीम के खिलाफ जब खेलेंगे वो, मेरे हिसाब से उनको जो है व अपने गूगली को जो है वो थोड़ा सा इंपरो, गूगली तो उनकी बेहतरीन है, लेकिन उनको लगस्वीन गें को अपनी लाइनो लेंद को थोड़ा सा इंप्रूव करना होगा इम्रान काहिर जैसे वो बोलर मुझे लगे जहाँ पर राग लिगे एंद विकेट विकर आता होगे इंद इसकिन को डिफेंट कर दिया है वह आप इस बोलर की जाने बेका और डॉट डिलिबरी अपदुल्ला आश शफीक जो है वो एक अच्छे प्लेड है लाइक अपना डेब्यू कर रहे है तो यकीनी तोर पर रहें को डेब्यू मैच के अंदर अच्छा खेलना चाहिए आप उनको बेस्ट विशिज पेश करें ना कि आप उनको जहें वो इस तरह की बाते कर रहे हैं इन चौक आफ अखट जमान के बल्ली से और चौक के चलते हुए दस हो जागा टीम पाकिस्तान का स्कोर बिना किसी विगर के निकसान पि जहां लिगें दास्टों के बाट जाने बिगेंद और क्याट को ड्रॉप कर दिया है क्याच को जो है वो गाइज ड्रॉप कर दिया यहां पर एक्स्ट्रा कवर पर मौजो दा फुल्डर की जानिब से जिन्हें डाइव करते हुए इसके स्कोर रहते हुए चौदा टीम पाकस्तान का बिना के सिविगर के नुकसान पि एक बड़िया कैच हो सकता था लेकिन कैच को जो है वो ड्रॉप कर दिया गया है कप्तान की जानिब से इसके बाद अब चौदा रहेगा स्कोर बिना के सिविगर के नुकसान पि एक गेन का खेल जो है वो होना इस सबर के अंदर मजीद बाकी है यए के अंदर मजीद बाकी है अब दिखना होगा कि ईक गेन की ऊपर कितने रंज बनाती है टीम पाकिसतान यहाँ पर द सेबाब दे टीम अगर जीती है तो वो सीरिस को लइक सब्गी tratar दो दो एक से जो है वो वो फिनिश करेगी पाक्सतान की टीम अबर इसमेंच को जीती है गाइस तो पाक्सतान की टीम जो है वो सीरीज के अंदर अच्छे अंदास है आगे बड़ेगी और सीरीज को क्लीन स्वीप कर लेगी जहां अब्दल्ला शिफीक को आती हो एक लिगें अंदर आएगी अगें इस वीडियो को डिफरेंट कर दिया है वाप इस वादर की जहाने बेका अदर डिलेवरी थैंक्स साल फोर स्विंग हीर आप हमारे गेमिंग चैनल एपिक गेमर्स को भी जहाँ चेक कर सकती हैं जिसका लिंक आपको इस वीडियो के लाइफ चाट कर दा मिल जाएगा अगर यहाँ पर जिंबाबी के टीम बढ़िया खेलती है लाइक जिंबाबी के टीम अगर एक से दो विगर्स को ले लेती है तो फिर आकसान की टीम के लिए थोड़ी से मुश्किलात रह सकती हैं वरहल अब देखना होगा क्या सा होता है या फिर नहीं 15 रहेगा स्कोर बिन किसे भी करते हैं किसां पे और के जो के लेजंड गेमर्स सी यू सुन दू अमंग अश्टरिंग अफोकल बस भाई इट विल टेक असो मच राइम और आई डोंट हैंड आप आप अच्छी चीज रह सके यहार आप तमाम दोस्यों अपनी वीडियो को बंद करके रिफ्रेश करके दुबारा से चलाएं तो कि मुझे लग रहा है कि दोस्तों के पास वीडियो जो है वो काफी देर बाद जा रही है 15 रहेगा टीम पाकिस्तान का स्कोर बिना किसे विगट के नुक्सान पे तीन अवर्स के बाद जहां अपने अवर के ली गेन लेकर बॉलर एक दवा फिट से तयार दाना शुक्या तेज हुए अम पार को क्रोस के अगेन क्या यॉर कर लेंचे गेन इस गेन को इस गेन को डिफेंड कर दिया है वाप इस बॉलर की जाने बेक और डाट डिलिवरी एक बड़ा मैच एक अच्छा मैच चलते हुए इन दोनों टीम्स के दर्मियान यहां पर सीरिस का आखरी मैच और उसके बाद जो है वो कह लीजिए कि सीरिस का अगला मैच जो है वो दोस्तों नहीं होगा क्योंकि सीरिस मुकबन हो जागी हो उसके बाद पाकिसान के टीम न लेकिन उसी बीच तीन जो है वो मैच इस होंगे यहां पर IPL PSL के बलके चार मैच इस होंगे PSL के एंडल लेट सी के PSL के मैच इस को कौन से टीम विन करती है गाईस यहां पर अब सिचुएशन को छीओं के सोला रहेगा स्कोर बिना किस बीच तीन उकसान पर बॉल अरत या दाना शुरू किया तेज हो एंपार को प्रॉस के अगेंड का यह और कलेंज अगेंड स्मैश कर दिया इसके इनको एक्स्ट्रा कवर की जानेब फिल्टर हो ही के माज़ो देखा और डॉट डिलिवरी और डॉट डिलिवरी के चलते हुए स्कोर हो जाएगा 16 टीम पाक्स्तान का बिना किसे विगट दिलिवरी और अब फर्राज बॉलिंग करवाते हुए फर्राज ने दो गिनों के उपर एक रंदिया हुआ है और कोई भी विगट वो जह है वो उन्होंने अपने नाम नहीं किया तो गाईज फर्राज की अगर हम बात तर लिती हैं तो वो आज अपना डेब्यू मैच खेल रही है और अब देखना होगा के डेब्यू मैच के अंदर उनकी परफोर्मेंस कैसे रहने वाली है जहां पर अपने वक्ये लिग इन लेकर बॉलर एक दावा फिट से आगे इन का तालुक साओधरी अब यह से हैं उनका तालुक मेबी पाकिस्तान या फिर किसी और कंट्री से हो क्योंके साओधी आरब के प्लेयर जो है वो इतना अच्छा परफोर्मेंस करते हैं यार आजी आके भाई बस स्कोर कार्ड ही थोड़ा सा पीछे है बाकी मैं आन टाइम जो है वो बोल रहा हूँ जैसे पीडवी स्पोर्स के उपर बॉल हो रही है वैसे ही मैं बोल रहा हूँ बस ना स्कोर कार्ड थोड़ा पीछे चल रहा है इस भी इस गें को स्वीप करना चाहते थे बैट्स में लेक्साइट की जानी देकर रहेंगा नाकाम और गेंद उनके बल्ले का इंसाइड आज जो है वो मिस्करते हुए जाएगी विकट की पर कहात में 17 रहेगा स्कोर टीम पाकस्तान का बिना किसी विकट के नुक्साम पे स्कोर कार्ड बस थोड़ा से बीचे है बाकि और कोई प्रॉब्लम नहीं है विडियो के अंदर जहाँ यॉर का लेंज अगें बल्ले का इंसाइड आज देते हुए जाएगी अगें दा मेट बिकट की जानीप सिंगल आएगी स्केंग के पर और सिंगल के चलते हुए स्कोर हो मैंने इनके बारे मेरी सर्च नहीं की सो दास्वाइ माल लेता हुए तो दोस्तो अब अठार रहेगा स्कोर्टिं पाकिसां का बिनांकिस देविकर की नुकसान पे जहां आब जो है वो सर्फराज माफ के गफराज अकरम जो है वो अपनी बालिंग के सिल्सले को जारी रखे आब गेंद कuley स्कृ नुकसान को अठार रहते रहे हैं ने को फेल्ट अच सिल्ट के नुकसान पे गर इहां पर जो मियार टीन औो पांच अवर्स का खेल मुकमिल होचे और अब कुछी अवर्स का खेल जो है वो होना इस मैस के अंदर मजीद बाती है गर जो है वो डॉट डेवरी एक और जो है वो डॉट डिलिवरी दोस्तो अब चार वर्स का खेल मुकबन होच कहा है और चार वर्स के बाद स्कोर रहेगा ठारा बिना के से विगड के निक सामपे क्या हुआ वासे कुछ भी नहीं हुआ क्या हुआ भाई कुछ हुआ क्या अनिफिंग हैपन एर फखट जमान दस पर मौजूद अब्दुल्ला शाफीक साथ पर मौजूद और बात कित के से इसले को जुहीं जारी रखेगा ताके हमारा ये साथ अच्छे अंदास से आगे बढ़ता रही है और अब इस मैंच के अंदर 16 अबर्स का खेल जहां वो होना मजीद बाकी बॉलर तई आप तिर फानु की एगें दो वेकर तो वेकर आदेवे स्किन को स्मैश कर दिया है मिड़ आफ की जाने फखट जमानने सिंगल आईगी स्किन को बरार रहा सिंगल के जलते हुए बारा हो जाएगा स्कोर बिना किसी विगट के नुकसाम पे अबदल समी भाई हमार साथ मुझूद है अवाज स्लो हो गई भाई सिंग आया नहीं हमें जोईन कर रखा बदबशों के आपका सिंग भाई अनान्या जी तो दोस्तों बीस होते हुए टीम पाकस्तान का स्कोर बिना किसी विगट के नुकसाम पे चार आशरिया एक अबर का खेल इस मैंच के अंदर अब तक कमन हो चुका है और विगट आइधिंग के स्टंप जो है वो थोड़ा सा ब्रेक हो चुका है और अब देखना होगा कि इसको ठीक किया जाता है या फिर बाद में इसको ठीक किया जाएगा जहां पर अब बीस रहेगा टीम पाकस्तान का स्कोर एक विगट के नुकसाम पे हावा में खेला जी तो दोस्तो बीस जो है वो हो रहते हुए टीम पाकस्तान का स्कोर बिना किसे विगट के नुकसान पे बलके 22 हो जाएगा स्कोर बिना किसे विगट के नुकसान पे बड़ा शौर्ट खेलना चाहती थे अब्दिल्ला शाफीक हवा मेखेल बैठी इसकेन को लेकिन गेंद जो है वो दोस्तो गैप में रही एक रना आया सकेन के ओपर दूसरे रन के लिए वाफिस आएंगे और इसे बेचे सकेन को फ्लिक कर दिया है फाइन लग की जानेब एक और सिंगल मिलेगी और सिंगल के चलत 250 सुम्ण बनाए हैं 40's किन के अवरेज रही है 8 50 अजधोंने बना रही है इसके साथ फखाध जामान के आवरेज 9 की रही है एससान अली के अवरेज 18 की रही है इमाम उलहक की आवरेज 14 की रही है तो कहने है का मकसद जो है वो यहाँ पर यह के यहाँ पर बाबर आजम के इलावा कोई भी ओपनर रहे इतना अच्छा पर हम नहीं कर सका टीम पाकिस्तान की जान से मेरा नाम वासिफली है दोस्त अगली गेंग स्मैश किया है इस गेंग को फखड जमान ने और गेंग जाएगी टाटा बाइबाई करते हुए लॉंग वन के फिल्डर के सरके ओपर से बांड प्री लाइन के बाहर एक महा चक्का बहुत ही बड़ा चक्का लगाते हुए यहां पर फखड जमान जिदोने इरपानों की स्किन के ओपर बाहर निकलते ह स्मैश के और चख सार जो हब उनकी जान से लगाया गया चकर लगते हुए तेज हो जाएगा टीम पाकस्तान का स्कूर बिना किसे विकर के नुकसां पर ते रन में गेने एंड 107 रन्स की जो है वजरूर थे टीम पाक्स्तान को ये मैच विन करने के लिए जहां चक्का लगा गया है फखट जमान की जान से और फखट जमान अब जाती हुए ठारा के स्कोर पर रग दी गेंडास उनके काफी जाता बाहर जाती हुए गेंडार टीस ट्रहते हुए स्कोर बिना किसी बिएट के लिक्स्तान पर आपिक गेमर्स साथ मुझे लाइब कम टीस लाइश्विम इसका लोगो तो चेंज कर लेंगा आप अपिक गेमर्स पैनल का लोगो या क्रिकट की गेम करें इसके उपर आप अंदर आती ही विए इंद फ्लिक कर दिया इसके इनको क्रिक्ट 19 करके ना आज का IPL का मैच उसको लाइब करें जल्दी से इसके इनको फ्लिक कर दिया लेक्सार की जाने बफिल्टर ही माजूद मिट्विक्ट की और करेंगे इसके इनको फिल्डेक और डिलिवरी आप आज मुंबई के साथ हो यार वैसे मु किनी तोर पर उनको ही जीतना चाहिए क्योंकि उन्होंने अच्छी क्रिक्ट खेलिए सीजन के अंदर सबसे ज्यादा जो है वह अच्छी क्रिक्ट खेलिए हो उनने भाई आपकी शादी जी नहीं भाई इस जीज़ मतलब चाहिए वो यह चाहिए कि ना मैच अच्छा हो मैच जो है वह बेहतरीन हो चाहिए कोई भी टीम जीते ना मैच सूपर अबर लगे मैच के अंदर सुपर रवर लगना चाहिए थाके मज़ा है मैच का वन साइडेड मैच ना हो क्योंके मुंबई के टीम स्ट्रॉंग टीम है और मुंबई की बात कर लेते गाई तो अगर वो पहले बैटिंग करती है तो पहले बैटिंग करते हुए वो चली जाएगी दोस्तों के आसपास अगली के इनको फ्लिक कर दिया लक्सार की जानेब सिंगल आएगी स्किन के उपर और सिंगल के चलते हुए स्कोर हो जाएगा वसीं भाई हमार साथ मोजो थी है सिंग अन्यान अरे भाई आपका नाम क्या है मैं आपका नाम बूल गया दुबारा से देखना पड़ेगा मुझे सिंग भाई आपको बता दू कि मेरा तालुक फैसल बाए से है लेंदा चरदे पंजाब दे फैसल बाएत सोई जी तो दोस्ते हो इहाँ पर अब 32 रहेगा स्कोर बिना किसे विगर के नुकसान पर 32 रहते हुए टीम पाकिस्टान का सोर बिना किसे विगर के नुकसान पर पुल्टॉस बनाते हैं इस गेन को खेल दिया है आप साथ की जानेब फिल्टर रहेंगे मुझे देखा और डॉडड दिली आरे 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 यूर अगर सॉरी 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 सॉमाज सॉरी जी तो दोस्तों 34 रहेगा स्कोर बिना किसे विगट के नुकसान पी बाइद अब आप तमाम दोस्तों हैं वो कहां कहां से हमार साथ मोजू थी अनन्या यही है ना आपका नाम अजी अब मैंने पड़ लिया आस्टों के बाट जाता हुगें स्मैश कर दिया स्केन को आक्ष्वा कवर की जाने बंदा शॉर्ट सिंगल आते हुए स्केन के बर और सिंगल के चलते हुए स्कोर हो जाएगा अब 35 पाकिस्तान के बिना किसे प्रिकट के नुकसान पी पांच आशार या दो वर्स का खेल यानिके पांच दिशम्लब दो वर्स का खेल जहाब अब तक समाप ठोचका है जो के आप अकरंट रंडेट की बात कर लेता तो छे आशार या पांच शी का रहेगा वैसे बाइदा वे आपने मेरी लाइश्ट् अजिए गेंद ऑस्टन के बाट जाता वा गेंद और बोल्ट होते होते बाल बचेंगे ये प्लेयर और गेंद जाएगे बल्ले को बीट करते हुए विकट के पर के हाथ ने का डार डिलिवर तन्मीर एहमद भाई इंग्लैंड लेट से हमार साथ महुजू दें तन्मीर भा जी तो दोस्तों यहां पर अब रहेगा स्कोर 35 पाकिसान का बिना की सिविकर के निकसान पर अले गेंद 10 रों के बाट जाता हम अगेंद इसके इंकर ड्राइव कर दिया है एक्स्टा कवर की जानीव शोट एक्स्टा कवर की पॉजिशन पर फिल्ट रहेंगा बाजो देख है वो स्ट्रीम के अंदर वोइस का कोई प्रॉब्लम तो नहीं चल रहा है क्योंकि मैंने वोइस की जो है वो कह लिजिए कि यहां पर सैटिंग्स को चेंज किया हुआ है कोट अदू मुलतान के पास दोस्तों है हमार साथ मोजू ने जहानिया सुना हुआ है आपनी अग्री चलते हुए स्कूर रहेगा चत्तीस बिना किसे विगट के नुकसान पी एट साल फाइन थैंक यू सो मच पर यह फीड़बाक अब्रीवन मुझे विपिन भाई पुच्थे हुए पाकस तक्की मैं अगले महीने में होंगा अठारा तारींगा लाइक एЫज के बाध कर देंुटी मैच होगा नियुजवीलैंड के सात्ती और दो करिकिए की सीरीज खेली जाए गी एंड इंशाला आई विल ट्राइ के आपके साथ जो है वो सीरीज को भी मैं शेर करूँ यह दो दोस्तों अब स्कॉर रहेगा चाथी स्रीम पाक्स्तान का विना किसी विकट के नुकस्तान पी बलके 27 रहते हुए स्कॉर बिना किसी विकट के नुकस् साथ सो पैंसर्ट के करीब दोस्तों है वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब परते हुए बदबश्यों कि आपका आतिम भाई हमार साथ मुझोद है वल्कम टू दिस लाइश्ट्रीम ऐस वैल पाक्स्तान की रिम अभी तक कोई भी विकट को जो होब लोज नहीं क किया हुआ फराज जक्रम ने दो वर्सकेंदर छे रंज दिये हैं और कोई भी विकट को अपने नाम नहीं किया वासे भाई आप इंडियन्स के बारे में क्या सोचते हो तो रस सम से क्या बूद हब आपको आस्रम के बार जाता हम अगे इंडिस किन को डिफरेंट कर दिया है कवरर पॉइंट की जाने सिंगल आएगी और सिंगल के चलते हुए स्कोर जो हो रहेगा सेंटीस बिना किसे विकट के नुकसान पे पाकस्तान पे फ्लिक कर दिया है लक्साइड की जाने फिल्टर है मौजूद न्यूजिलैंड सीरीज में मलिक खेलेंगे क्या हां जी हां जी जरूर से खेलेंगे मलिक वाइनोट मेरे हिसाब से टी ट्वंटी मैचेज का वो प्लेयर हिसा रह सकते हैं और अब्दुल्ला शाफीक बड़ा शॉट खेलना चाहते थी लेकिन उनके बल्ले का इंसार एच लेने कबाद जाएगी लोंग उनकी जानेब सिंगल आती हुए स्किन के उपर और सिंगल की चाहेंगे फाखर जमान को कितने मौके देने हैं आपने बता दीजे मुझे फाखर जमान को कितने मौके देने हैं आपने जहां पर फाखर जमान बड़ा शॉट खेलने के चक्कर में आउट हो चुके हैं गाईज आपने क्री से बाहर निकल कर इस गेन को खेलना चाहते थी लेकिन रहेंगे नाका, अस्सलाम वालीकम अस्सलाम, यह वैसे क्यों बुलाब, जी तो दोस्तों यहां पर हर स्कॉर जो होते हुए और 30 में बिना किसे विगर कनेकसान पी, बलके विगर कनेकसान पी, बाइदे वेइट स्गुड गुड टू टॉक, इन दिस मैनर, जी तो यह यहां पर फखट जमान जो हो आउट हो जाएंगे गाइस, बड़ा दसका लगेगा टीम पाकिस्तान को और अब पाकिस्तान के टीम, जो है वो, इस मैच के अंदर आगे बटते हुए अननिया वैसे यह मुझे बताएं कि आपको जो थोड़ी सी मिच्वर किसम की बाते हैं, उनकी समय लग जाती है न, वहलब, आर यू दैट ओल के आपको पता चल जाएगा कि मैं क्या बोला हूँ जी तो दोस्तों यहाँ पर 49 रहते हुए स्कोर बिना किसे वेकर्ट के नकसान पे कब मिलोगे नागपूर में, यार कब मिलेंगे कोई पता नहीं, बस यह है कि आप ऐसे ही हमारी स्पोर्ट और हमारा साथ देते रहें तो इस से बड़ी और कोई बात नहीं होती है, यार साथ मोई उदे हैं, वालकम तो इस लाइज स्ट्रीम, बभánd 수गेर, आप कभी आने के लिए, और हमार साथ फोकल बस मोई जो धुँधि हैं, फोकल बस कराची किस को स्पोर्ट कर रहे हैं, अरे बाए, अरे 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 भाइ, अरे बाए, अरे, अरे भाई, काराची किक्स की स सबसे अच्छी चीज़ों मुझे लगी, आज वो यह लगी कि उनके पास बड़ा मुचा था कि वो, बाबर आजम ने पहले बैटिंग करने के लिए नहीं है बाद में बैटिंग करने के लिए आएंगे और सवाल मुझसे आया था what do you think about Indians तो इसका जवाब संदी जी आप मुझसे जवाब यही है कि मेरे लिए यह जब से मैं कुमेंटरी कर रहा हूं जब से मैं इस चैनल के उप नहीं हो और उससे पहले भी मेरी यह सोच जो है वो रही है जो अच्छे लोग हैं उनको स्पोर्ट की जाया चाहे वो पाकिस्तान से हैं चाहे वो इंडिया से हैं और आपको बता दूँ कि मेरे लिए इस लाइव चैट चैट के अंदर कोई भी पाकिस्तानका नहीं होता तो यही मेरा मंनना ठीक हुगा चाहे फिर आप इंडिया से है चाहे पाकसतान से है रहने की कोशिश करें और इंसानियत को सबसे उपर रखे, ना पाकसितान को ना इंडिया को, इंसानियत सबसे उपर बाद में कंट्रीज को देखा जाएगा जी तो दोस्तों यहाँ पर 43 रहेगा स्कोर एक विगर के नुकसान पर क्योंके यहाँ पर हमारा रिष्टा जो है वो इंसानियत का ही है हमारा और कोई रिष्टा नहीं है जी तो दोस्तों यहाँ पर 44 रहेगा स्कोर एक विकर्ट के नुकसान पे साथ आशारीय तीन अवर का खेल मुकबन होचका है जहाँ पर अब हैदर लिचार पर मौझूद है शफीक सोला पर मौझूद है जहाँ अपने अवर के लिगें लेकर बॉलर आगिन क्या पैट्स पर अब अगेंद अपील हो सकती थी बड़ी अपील लेकिन रहेंगे यहाँ पर इस गेंद को फुल करने में आ काम और अब रहेगी सिचुशन को चूँगे 44 रहेगा टीम पाकिस्तान का स्कोर एक विकर्ट के नुकसान पे हाँ जी बस पॉलिटिक्स हैं कसम से पॉलिटिक्स और मेडिया अगर ये दोनों चीजे ना होना तो इतनी शान्ती और इतना स्कून होना के मदा आगा है परहल क्या कर सकते हैं जो अला पाक को उपर वाली को मन्जूर हो वो ही होता है इसमें भी कोई ना कोई बेहतरी है बस ये अच्छा लगता है कि बिना इस चीज को देखे हुए कि मैं कहां से हूँ आप कहां से हैं आप हमारे साथ हाते हैं जूरते हैं तो इससे बढ़कर और बाबराजम क्यों नहीं आ रहे हैं तो भाई मेरे यहां पर बाबराजम जो है वो अपनी टीम के यंग प्लेयर्स को मौका दे रही हैं अपनी टीम के जो होगा इस कहलीजे के यंग प्लेयर्स को मौका दे रहे हैं यह प्लेयर इसके इनको निकाल दिया है थर्ड मैं की जान बाल बाल पूछ रहे हैं पाकिस्तान का इस विंटर के अंदर मैच कब होगा तो यह ले विपन इट्स फोर यू विपन विपन भाई पाक वर्सिज न्यूजी लैंड का मैच होगा और वो मैच आपको बता दू के चुटी है कल को पढ़ने का दिल नहीं चारा आरे वाई क्यो का चैनल है जो भी बंदा गेमिंग का शोकीन है वो कह लिजिए के गेमिंग चैनल को जाकर चक कर सकता है पस्टी ट्वंटी अठारा जिसंबर को खिला जाएगा अली गेन को डिफेंट कर दिया है वापिस बादर की जानेब एक और डॉट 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 है टीम पाक अब्दुल्ला शाफीक जो है वो पहला चका लगाते हुए अपने इनिंग्स का इंटरनेशनल क्रिकट का जो है पहला चका लगाते हुए अब्दुला शाफीक जिनका डेब्यू मैच है गाईज और डेब्यू मैच के अंदर पहला चका लगाते हुए एक चौका और एक च नुकस्तान पर आती हुई गेन को फ्लेक का दिया है लेकसार की जानेब मिट विकट की पॉजिशन पर फिल्डर मौजुद सिंगल आएगी सिंगल के चलते हुए स्कोर हो जाएगा तरीपन टीम पाक्सान का एक विकट की नुकस्तान पी आठाशर ये चारवर्स का खेल जाब अब तक मुकमन हो चुका है डीसी को जित्वादू इस बार बिल्कल वैसे डीसी की टीम जो है वह इतनी वी खराब टीम नहीं है एक और बड़ा शोट और एक और चक्का लगाते हुए यहां पर अब्दुल्ला शाफीक बलके हैदर रली जो है दोस्तों इस दवार चक्का बलके अठावन होते हुए स्कोर एक बेकर के नुकसान पे तालिया होनी चाहिए टीम पाक्स्तान के लिए जो है वो यहां पर कह लीजे के पाचास रंस को मुकमल कर लिया है अधि गेन को डिफेंड कर दिया लेक साथ की जानिब बेकर की जानिब एक और डिलेवरी और बलके सिंगल आईगी और सिंगल के चलते हुए स्कोर हो जाएगा तरी पंटीम पाक्स्तान का लिए जो है आसिक राजा भाई हमार साथ मोझूद हैं वल्कम टो दिस लाइब स्ट्रीम ऐस वैल और दोसु साठ के करीब जो हैं वो दोस्त हमार साथ मोझूद अरे वैसे सिंग तो पंजाबी होते हैं पंजाबी सिंग जो है वो होते हैं लेकिन चले होता है सब जी तो दोस्तों यहां पर 59 रहेगा स्कोर टीम पाक्स्तान का एक विगट के नुक्साम पे 8-5 वर्स के बाद स्लॉक स्विप क्या है इसके इनको मिड़ विगट की जानी बहुर चक्का लगाएंगे यहां पर हैदर अली हैदर अली को रोकना नममकिन दिखाई दे रहा है दोस्ता और हैदर अली की जिस किसम की जो है वो फार्म लगी हुए है इनको लिए इनके लिए जब अगला मैच आएगा ना लाइक पीएसल का अगला मैच होगा इनका 14 तारीख को खेला जाएगा वो मैच और रोस मैच में ये पिशावट जल्मी की जो है वो जानिब से खेलेंगे तो यकीनी तोर पर पिशावट जल्मी की टीम को जो है वो काफी ज़ला फाइदा रहने वाला है इस चीज़ का चैसर होते होगे टीम पाकिस्तान का स्कोरिक विगट के नुकसान पे नुआ शरीए एक अवर का खेल जावब अब तक स्मात हो चुका है जनके मकमल हो चुका है हैदर अली ने पिशले मैच के अंदर 50 बनाई थी और अब एक और बड़ा मौका है हैदर अली के बास के वो कि अंदा से आगे बड़े कि आसे बाई जब मैच खत्म हो जाएगा तो आप क्या करेंगे करोगे तो मैं कुछ करूंगा कि मैं जैसे ही मैच खत्म होगा तो आई पेल के मैच की कवरिज हम स्टार्ट कर देंगे अना दुम्यां सिंगल आएगे स्केन के ओपर स्मैश किया स्केन को लॉंग ऑन की जानीब और सिंगल की चलते हुए स्कोर हो जाएगा सरसर टीम पाकिसान का एक विकट के नुकसाम पे अली गेन को फिर से डिफेंट कर दिया है वाप इस बोलर की जानीब एक और जो है वो डॉट डिलिवर अब ऑट दिलिवरी जो हो रहेगा सरसर टीम पाकिसान का एक विकट के नुकसाम के अलीगेन को फलिक करना चाहते थे लेक साकी जाने लेकिन रहेंगे नाकाम एक और डॉट दिलिवरी के साथ अर और अरे जब आई पील भी खतम हो जाएगा तब तो दो दिन की ब्रेक होग स्कूर्ट हो जाएगा आठ सर्टीम पाकिसान का एक बिगर किनकरसान पी हां जी पीसल जब आई पेल खतम होगी तो यकीनी तोर पर मुझे खुद समय नहीं है क्या करूंगा हम मेभी एक आप जो है वो गेम की वीडियो में अप्लोड कर दिया करूं दिन के अंदर दो दिन के लिए और उसके बाद जब PSL आ जाएगी तो PSL के तीन चार दिन लगातार मैचेस रहेंगे उनको हम कवर करेंगे और फिर आठ नो दिन की मेभी ब्रेक हो और मुझ पे डिपेंड करेगा कि ब्रेक में लेता हूँ या नहीं क्योंकि थोड़ी सी मुश्किलात का सामना है इस सेट अप मुझे मतलब सेट अप इतना अच्छा नहीं है आज कल सो अट वाई मेभी ब्रेक ही हो जाए आठ नो दिन की और इसके बाद सब ताइस तारीख से बाकाइदा तोर पर आपके साथ में दुबारा से ज्वाइन हो जाओंगा सब सट रहेगा टीम पाकिसान का स्कोर एक प्रिकट के नुक्सान पी आपको प्यास नहीं लगती है क्या किसे पूछा है आतिफ भाई हमार साथ मोजोध ही एंड फोकल बस बोलते हुए फखर जमान गूड फॉर नाथिंग और डिस्टे आफ क्रिकेट बाई हिम और अब जो है उनकी जगा जो है वो दोस्तों मु कमल तोर पर जो हो मेरे हिसाब से निकल जाएगी टीम से वो टीम के अंदर नहीं रहेंगे मुझे लगता है ऐसा और उनको रखना भी नहीं चाहिए उनको ब्रेक लगानी चाहिए अभी क्योंकि इतना अच्छा परफॉर्म नहीं क्या होना ने यार एक तेर जिसके प्यास लगती है मैं भी इंसान इंसान को जह है वो कह लीजिये के लिए प्यास लगती ही है और मुझे भी लगी हुए है लेकिन मैं पी लेता हूं पानी पहले पी लेता हूं पानी बीच में भी पीता हूं कभी कबार लेकिन यह है कि जब ठंडा पानी हो तो मैं नहीं पीत तुकर गले के लिए इतना ठीक नहीं रहता चाय में फी लिता हूं बीच में 72 रहेगा स्कूर एक विगर्ट के नुकसान पे इसके इनको फिलिक कर दिया है लगसाख आर यू सीरियस हां जी हां जी मैं सीरियस ही हूं legend gamers फिलिक कर दिया इसके इनको लगसाख के जाने मेट बिकट के रिजन में जाएगी अगें सिंगल आगी सिंगल के चलते हुए स्कॉर हो जाएगा यहां पर अगर आप यहां तर एक बिकट के नुक्सांपे अब तो आदत सी मेरा नम वो सॉंग गाने को दिल कर रहा है आपने बोला ना कि आप रुपते ही नहीं है तो इस वज़े से मेरा जो है वो सॉंग गाने को दिल कर रहा है तो अब तो आदत सी है ऐसे मुझको ऐसे जीने की अब तो आदत बन चुकी है सीरियसली बोल रहा हूँ आपको 73 होते बसकोर एक विगट के निकसान पी हाँ जब मैं फेस्काम करता था तो उस वकट मेरी हालत को मैं थोड़ा सुधार के रखता था तो उस वकट कह लीजिए के मैं पानी बगारा का इस्तुमाल ज्याला करता था इस गेन को कट कर दिया है कट कर दिया इस गेन को पॉइंट की जाने फिल्टर रहेंगे माजूद एक और ड़िवरी और रहते हतर रहेगा टीम पाकसान का स्कोर एक विगट के निकसान पी सुनेंगे बाई मुझे आएगा तो मैं सुनोगा ना I'm not an all-rounder person टीक हो गया आस्तुम के बार जाता हम गया कट कर दिया स्केन को दी पॉइंट के जाने सिंगल आएगी स्केन के उपराट सिंगल के चलते हुए स्कोर रहेगा आप 74 एक विगट के निकसान पे लोकल बस आर यू देर ब्रो बाई कहां पे गाय थे आप इतने दिन लोकल बस बाई आप गाना गाओ हाँ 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 रोना शुरू कर दो छोटू सच में मुझे गाना नहीं आता और ये चीज रियल है जूट नहीं है इसके इंदर मैंने एक गाना सीखने की कोशिश की थी लेकिन उसको भी इतने अच्य अदास नहीं गा सका था और उसके बाद मैंने पंगा लेना छोड़ दिया मैंने का जाने ही दो जी तो दोस्तो तेहतर रहेगा स्कोर टीम पाकिसान का एक विगट के निकसान पे पच्पन गेनों के उपर 57 रंस की जो है वो कह लीजे कि यहाँ पर यह मैच आगे अच्छ अंदास से मैच आगे बड़ पच्पन गेने और 57 रंस के जरूर थे टीम पाकिसान को यह मैच विन करने के लिए और आब देखना होगा कि इस मैच को विन कर पाएगे टीम पाकिसान या नहीं जिम्बाववे के टीम 129 रंस जो है वो 9 विगट के नुक्सान पर बनाई थी आज जिसके जवाब में पाकिसान का स्कोर 74 है विगट के नुक्सान पर और आब बॉलिंग में तबदिली की गई है शुबा को बॉलिंग के लिए लाया गया है आज चंके बाट जाता होगे अगली गेंद को लिव कर दिया जाने दिया विगट के पर के पास और अब वाइड डिलिवरी का शारा दिया जाएगा पार की जान से मेरे पास तुम हो बस कर दे भाई बस कर दे क्या हो गया है अगली गेंद कर डिफेंट कर दिया हाँ मेरे पास आप सब दोस्ते हैं न तो मुझे और किसी चीज़ की जरूर अगली गेंद कर दिया है बहुत ज्यादा स्कोर हो सकत कैसे होगा जी तो मैं आपको बता दूँ कि अगर पाकिस्तान की टीम पहले बैटिंग लेती तो यकीनी तोर पर बड़े रंज बनते हुए हमें दिखाए देते एस ही बीच इस गेन को स्मैश कर दिया है एक्स्ट्रॉय कावर की जहानी बहुर गेन बढ़ते होई जाएगी बांडरी लाइन के बाहर चौकी के लिए चौका मेरे गाइस गेन के उबरार रहा बस स्कूर रही गाइस मैच करना रहे 79 on the loss of one wicket हाँ जी हाँ जी ऐसा ही होता है जो काम बंदा खुशी के साथ करे और अच्छे से करे उसको करना चाहिए मजबूरी में कोई काम नहीं करना चाहिए that's my thinking तो गाना अगर नहीं आता तो छोड़ें इसको कोई मजबूरी नहीं किसी को इंप्रेस करने के लिए या फिर किसी को जो है वो सुनाने के लिए गाना सीखने की जरूरत नहीं है आपको let it go buddy and enjoy the cricket जो काम अच्छा लगता है आपको वो करें यह तो दोस्तो 79 रहेगा स्कूर एक बिकट के नकसाम पे 11 अशरीय तीनवर के बाद सुनना अच्छा लगता है कभी कबार तो वो सुन देते हम अली गेंद को कट करना चाहते थे है अधर लेकिन गेंद उनके बल्ले का हलका सा फेड़ एज लेगी और जाएगी विकट के पर के आथ में करेंगे इस गेंगे को वो एक पर फिल्ड और इस तरह पाकसान की टीम एक और बिकट कर लूज करते हुए हादर ली आउट हो जाएंगे हादर अली जोहाँ दोस्तो आउट हो जाएंगे यह अर एक बडा दसकाल अलके वो तीम पाकसतान को साथ सोची के की ग्रीब दोस्तों है बूल यहाँ पर कहली जे के वीडियो के लाग क्याते हैं सुनना वैसे मुश्किल काम नहीं है हर कोई सुन सकता है और वो भी इंग्लिश मुजिक तो अच्छा लगता है इंग्लिश मुजिक वैसे न तो दोस्तो 79 रहेगा स्कोर तीम पाकसान का एक विगर के लिकसाम पर एट साथ दिशक्षिन गाइस गूंगा वित्मीन मीज एंड माइए बड़ी इन लाइव चैट तो आप भी हमें जॉइन कर सकते लाइव चैट के अंदर क्योंके मैच जो है वो इतना वो नहीं है जिसको हम बोल सके कि क्रंची मैच हो रहा है तो ये है कि आप ग्वाइन कर सकतें लाइच चैट के अंदर अपने कुमेट्स को शामिल करवाने के लिए 51 गेने, 51 बंस की जरूरत और अब फाइनली बाबर आजम जो है जी तो दोस्तों यहाँ पर 79 रहेगा स्कोर दो बिगट के नुकसान थी बहुत बश्यों कि आप लेजंड गेमर्स ये भाई मेरे मुजिक के सिरफ मुजिक है राटस पर आतें भी गेन दी स्किन को इस गेन को खेल दिया है यहाँ पर लॉन वन की जानी सिंगल आएगी स्किन के उपर और सिंगल के साथ बरतावा स्कोर हो जाएगा सी दो बिगट के नुकसान थी आइली गेन को स्मैश किया है एक्स्ट्रा कावर की जाने भावा में है गेन दौर अब्दुल्ला शापी के बले से निकला हुआ बेहतरीन चौका जी हाँ गाइस बेहतरीन चौका लगते हुए स्किन के उपर और रब चौर रासी रहेगा स्कोर दो विगट के नुकसान पर बस बस भई सिमिलारिटी ज्यादा अच्छी नहीं होती बाकि यह है कि हां मुझे रियल में यही सब से ज्यादा मैं और सुनता भी नहीं हो कभी कबार जब सुनना हो तो पर जी तो दोस्तों असी रहेगा स्कोर दो विगट के नुकसान पर आई प्रेफर स्कीनों का सामुना किया वालींटन मसाकदजा जो है वो यहां पर कहली जॉकसान तो कर दिया है आप बस भी बस हां जी यही है वैसे सीम टूसीम यही वैसे फीमस है और यही अच्छी लगती है सबको और इसी के बीच इस गिम को फ्लिक कर दिया है जाने बार जाएगी बांपरी लाइन के बाहर चौकी के लिए इस आल और मतलब सारी की सारी यह और इसके इलावा अगर आप ने दोर के लोग हैं तो आपको उनका नहीं पता होगा मतलब इतना भी पराना नहीं है लेकिन अग्सेंट स्टूडियोज भी अच्छा है इसके इलावा अब भी वो थोड़े फ्यर्ड हो गये मतलब इतने ज्यादा आते नहीं है और इसके साथ साथ इसके साथ साथ काफी ज्यादा है मतलब लंबी लेस्ट है अगर कोई चाहिए हुए तो मैं आपको रिक्मेंड कर दूँ है इसके इसके बार सिंगल के चलते हुए स्कूर हो जाएगा अब 89 टीम पाकिसान का दो विकट के नुकसान पे 12 आशार यती नमर के बाद आपके लिए मैसेज तू क्या जाने तेरे बिन मर जाएंगे वाह लेजिंड गेमर्स क्या बात है लेजिंड गेमर्स मारने का इरादा है क्या सक्रीन क्यों लेट है साजिद भाई सॉरी फॉर दैट शाम वले मैस के अंदर ऐसा नहीं होगा बिल्कुल भी नहीं होगा ऐसे हाँ जी हाँ जी ऐलन वारकर के भी अच्छे होते हैं वो म्यूजिक तो ख्रियर करते हैं ना डी जै वाका का 89 रहे गा स्कोर दोवेगा क्यों गुक्साम पे वन उफ माई फेवरेट आप बोल सेते हैं फेर्ड एंड दाट कंड आट गांड वाल 89 रहे गा टीम पाकस्तान का स्कोर दोवेगा क्यों गुक्साम पे डिफेंट जी टोवाज एक्स्ट्रा का वरान अंड डॉट देलेवरी मार्शमेलो फिर बढ़ान कौन कौन से हैं कसम से मुझे अभी डूडना पड़ेंगे आस्ट्रा के बार जाता हम अगें कट कर दिया इसके इनको बांडरी लाइन के बाहर एक और चौका एक आप तो शायद मेरी प्लेलिस्ट के अंदर भी हो ने आपको बोलता जाता हूं त पढ़ते जाएगा नाम यह तो दोस्तों चौका लगा है एक बेहतरीन चौका लगते हुए सकेन के बार रहा है चौके के चलते हुए स्कौर रही गा है 89 बलके आप जो मेरी प्लेलिस्ट के थे गई यह तो दोस्तों चौका लगा है और चौकी के चलते हुए अब दिल्ला शाफीक भी अब 35 पर जाते हुए आतिफ ने आप से कुछ रिक्वेस्ट की है गाना तो सुना दो भाई जो मेरे साथ इस विकट ना 260 दोस्त मौझूद है पता है आपको 270 के करीब दोस्त मौझूद है मेरे पास तो एक चीज़ आपको बता दूँ मैं कि अगर मैं गाना सुनाना शुरू कर दूँ ना तो फिर ये सारे के सारे गाइब हो जाएंगे यहाँ पर तेरान मेरे रहेगा स्कूर्द विकट के नुक्स्तान पर ओ माई गुड़नेस बाहर निकलते हुए इसके इनको स्मैश किया है खुश दिलशा ने मिड विकट के जाने बांडरी लाइन के बाहर जाती हुए गे इन्दे का बेहतरीन और लाजवाब किसम का चक्का वाह क्या बात है कमाल हिट करते हुए यहाँ पर हुश दिलशा जिन्होंने कदमों का सारा दिया और रिसके इनको जो है वो खेल दिया बांडरी लाइन के बाहर चक्के के लिए और चक्के के साथ जो है वो दोस्तों अब बढ़ता हुआ स्कोर हो जाएगा इस मैश के अंदर निनान में दो विकर्ट के नुकसान पर ते राज शर्या एक अबर्स का खेल जाब अब तक मुकमल हो चुका है वो भी आप समसकते हैं एक सो पांच रहेगा स्कोर टीम पाकस्तान का दो विकर्ट के नुकसान पर थैंक्स एवर्वन फॉर स्टेंग हीर आइमा मैस वो भी आप समसकते हैं एरसाल स्वावोड छे बच के 20 मिनट का किस नहीं लगाया हुए है भाई पाकस्तान को जल्दी जल्दी से स्मैच को फिनिश करें ताके हम अगले मैच को जल्दी जल्दी से शुरू कर सकें अगले मैच का टॉस हो है वो गाईज होने माला है सो आई हैब तो स्टार्ट दा फाइनल मैच प्रोसीडिंग विद यू है मेरी प्लेइलिस्ट गाईब हो गई है अब बता नहीं काम पे नहीं मिल रही है यूट्यूब के उपर थी लेकिन वो गाईब ही होगी एक तरह से अब सिंगल जो है वो गाईज आएगी तो सिंगल के साथ अब बरताब स्कूर हो जाएगा एक सोचे दो विकर्ट के नुकसान पी केलर स्विफ्ट को कौन जानता है वह उसके भी अच्छे होते हैं साम जर्वारा वैसे ना इंगलिस एक सोचे रहते हो रहते हैं स्कूर दो विकर्क के नुकसान पी विकर्ट दन आता हैं गेन स्केन को ड्राइब कर दिया है लां के जानीम स्फेकर देत भें सिंग जानते हैं सिंगल के जलते हैं स्कूर रहे queste अजी सिंग ऐसा ही है कुछ किना आदित हो गई है वैसे वह वह वुषूट है व्यूर निकनेम हीर वह ना कोई आपका शॉट नेम होना चाहिए वैसे आस्टों के बार जादा वगें दिसकेन को कट कर दिया है डीप पॉइंट के जाने बुम्दा शॉट गें जाएगी नथिंग एल्स किसी फ्री टाइम के अंदर आपके साथ में शेयर कर दूँगा सारा कुछ लिख के शेयर कर दूँगा आज मैच आई पेल के मैच के बाद की को गया 111 रहीगा स्कूर टिंग पाक्स्तान का दो वेकर के नुक्स्तान पर आस्टों के बाद जाते हुग इन को डिफेंट कर दिया है कवर और पॉइंट के जाने बेक और डॉट डिलिवरी और डॉट डॉट डिलिवरी के चलते हुए 111 रहेगा तीम पाक्सान का स्कूर दो वेकर के नुक्स्तान पर आज आई पेल के मैंच के बाद जब लाइफ सिंग चल रही होगी टेक्नो रिकोर्स के ऊपर तो उस वगत आप तमान दोस्त हमारे साथ ही रही है ना फिर नहीं नहीं मैं नहीं मैं नहीं मैं वही और नया नाम रखेंगे हम आपका परीद हमद भाई बोलते हुए कमेंटरी के होसला अवजाई करते हुए बहुत बहुत शुक्रिया आप वीडियो के ऊपर 800 लाइक्स लोने वाले हैं 800 लाइक्स आपने अभी तक नहीं की हुए बहुत ऐसे अच्छी बात नहीं है यह बारा लाइक्स की मेंजी जरूर थे इ फाइनल मैच है जो है वह होगा नहीं नहीं अभी नहीं यह वाला नहीं यह वाला नहीं हार किसी को बूत और चुडेल तो नहीं आप इसी को और नाम भी देगे ना एक सो ग्यारा होते हुए स्कोर टीम पाक्सान का दूबिकर गनक्सान पर एट्स लाइक आवर फेंगिली एक और खुबसूरत चौका लगेगा और चौके के साथ बड़तावा स्कॉर हो जाएगा आप भी स्माच के अंदर 111 टीम पाकसान का दो विकर के नुक सामपी बलकि 115 होते वे स्कॉर दो विकर के नुक सामपी अब्डुल्ला शाफी को 10 रंस की रोड़त है 10 रंस अगर 10 रंस अगर 10 रंस अगर बनाएंगे तो फिर वो अपनी 50 मुकमल कर लेंगे डेब्यू मैच के अंदर अब देखना होगा क्या सा होगा यह नहीं से बेचिस गिन को स्माश कर दिया लॉंग ओफ की जाने बार सिंगल आएगे सिंगल के चलते वे स्कॉर हो जाएगा अच्छा ठीक हो गया ठीक हो गया इतना ज्यादा गुस्ता नहीं जी तो दोस्तों आपके बता दोंगे फकर जमान टीम से निकल जाएगे और उनकी जगा पर अबदिल्ला शफीक को जो है वो टीम के अंदर शामिल के आजाएगा और अब देखना होगा कि अबदिल्ला शुक्रिया साथ आने के लिए जी तो दोस्तों मुझे ऐसा लग रहा है कि ये मैच ये मैच जो है वो कह लीजे कि अब यहाँ पर ग्यार चेबच के बीस मिनर से पहले जो है वो फत्म हो जाएगा और अगले मैच को भी हम उन टाइम शुरू कर देंगे स्विप करना चाहते थे इसके इनको लेक साथ की जाने बैट्समें लेकिन रहेंगे ना काम एक और डॉट डिलिवरी अरे भाई इतना घुस्ता नहीं करते अनू ये तो दोस्तों 11 रहेगा स्कोर दो विकर के निकसान पे पांच लाइक की जरूरत वीडियो के उपर आट सो होने में बहुत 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 शुक्रिया आपका हमारा साथ देने के लिए थैंक्यू सो मज़ गाइस अगर ये गेन को खेल दिया है लेक साथ के जाने बेक और डॉट डिलिवरी टॉस इन इस पोबाइस के लिए मैच इतना ज़्यादा इनट्रेसिंग नहीं रहेगा एक सो एक सो निस रहते वे स्कोर दो विगट के नुकसान पे स्मैश डूट अपसलूटी क्रंच डूट पुछ दिल्शान ने लगाया है एक बेहतरीन चौका और जाके के साथ 123 होते वे टीम पाक्स्तान का स्कोर दो विगट के नुकसान पे यार अबदुला शाफीक की 50 तो कर लेने दो डेब्यू मैच कर रहे हैं अबदुला शाफीक टॉस हुआ नहीं है जी जी बिल्कल ऐसा ही है बाई जोर जोर से कमेंटरी करो अच्छी लगती है बस कर दें भाई मैच इतने जोर वाला नहीं है आप मेरा जोर लगाकर मुझे जो पर एक और सिंगल मेलेगी और अब मुझे नहीं लग रहा कि अबदुला शाफीक जो हम अपने 50 को मकमल करेंगे क्योंकि कुछ दिल्शाफ स्ट्राइक पर माजूद है और खुछ दिल्शाफ जो है वो ओगे 800 लाइक्स जी जी विल्कल बहुत बश्यों कि आपका 800 लाइक करने के लिए तमाम दोस्तों का वीडियो के उपर और रब मैच फिनिश ओने वाला है गाईस कुछ ही वक्त जो है वो मैच के फिनिश ओने ममजीद बाकी है थेंक्स आलाओ गाईज आफ वर स्विंग हेर आइज पंदर मुकमल हो रहा है और चीकोच लाओ पिछला मैच भी वैसे सूल में वर केंदर मुकमल हो गया था और ये मैच भी सोल में वर केंदर और आज मुकमल हो जाएगा तो one-sided रही है T20 series और अब इस series का अखताम होगा और मुझे समय नहीं आता जब matches होते तो लगातार एक ही दिन के अंदर matches हो जाती हैं लेकिन जब matches नहीं होते तो फिर कोई भी नहीं होता है जैसे कल को परसो कोई भी match नहीं है और उसके बाद फिर defensive shot खेला गया है वाप इस वोलर की जाने बेकाउट.delivery विवस वगारा इतने खास नहीं आएंगे लेकिन ये है कि ना free रहने से बेस्तर रहेगा लेकिन मसला ये है कि मेरे पास इतना ज्यादा time manage करना आसान नहीं रहेगा लेकिन मसला ये भी है कि क्योंकि आजकल जो है वो और matches नहीं है तो फिर उन matches को ही करना होगा अगली weekend को smash कर दिया मिट वेकट के जाने बहुर चक्का लगाएंगी पाकिस्तान की टीम और इस match को win करते हुए अंदर आशार ये दो वर्स के अंदर इस match को finish कर दिया टीम पाकिस्तान ने खुश दिल शाने बेहतरी निलिंग्स के लिए और अपने टीम को ये match जितवाते हुए खुश दिल शा आई बेल के match की live stream कब शुरू करेंगे तो मेरी कोशिश होगी कि अब से पांच मिनर के बाद लाई बेल की live stream को हम शुरू कर दिये बारहल पाकिस्तान की टीम ने आट विक्टो से इस match को win कर लिया है गाईज और इस match को win करने के साथ पाकिस्तान की टीम अब इस tournament के अंदर यहन के series को sweep करते हुए और आप आपको बता दूँ के अब आपको बता दूँगा इसके series का इखताम होचका है और अब और अब देखना होगा कि किसमदा से यह matches यानि के अगले आने वाले matches जो कि कल को को कोई match नहीं परसों को कोई match नहीं अब आई पेल का final होगा जिसको हम cover करेंगे चक्का लगाकर match को finish कर दिया है यहां पर फोच दिल्शाने बेहतरीन शॉट जो है उनकी जानिप से लगाया गया लाज जवाब किसम का शॉट जो है उनकी जानिप से लगाया गया जिसमें mid wicket की जानिप इसके उनको smash कर दिया था और गेंदा अब वाँ में रहने के बाद जाएगी boundary line के बाहर एक बहतरीन चक्का और अब जो है वो guys यह match finish होते हुए और अब मैं आपके साथ share कर दूँगा वाला क्या अब मैं आपके साथ share कर दूँगा guys अगले match की सूरतिहाल come on IPL match हाँ जी बस ना मुझे थोड़ी से सैटिंग बैटिंग कर लें दें दें उस match की तोगे सैटिंग भी जो है वो थोड़ी जरूरी है उस match की so that's fine it will take some time so stay tuned guys क्याम दोस्तों है हमार साथ ही रहेगा जी तो दोस्तों match हुआ फिनिश अबदुल्ला शाफीक not out रहे इस match के अंदर और अब देखना होगा कि इस किसम की cricket जो है वो guys खेली जाती है IPL के अंदर IPL का बड़ा match होगा तो यकीनी तोर फर इंट्रस्टिंग और बड़िया cricket होनी चाहिए IPL के match के अंदर भी बरहल देखते हैं भाई लोग क्या बनता है ये तो वक्त ही बेता बताएगा ना so we have to wait and see what happens in this match in that match Indian Premier League जिसका आज फाइनल बड़ा मुकाबला खिला जाएगा गाईज और देखना होगा कि वेस्ट मैच को कौन सेटीम विन करती है जहां पर अब कुछ ही वक्त जो है वो मजीद बाखी है मैच का आगाज होने में अब मैं पांच मिनट के अंदर अंदर रगवी लाइस्टीम का आगाज भी करने की कोशिश करूँगा बरहल अब देखना होगा क्या आसा रहेगा ऐसा हो पाएगा या फिर नहीं अभी भी 42 मिनट का वक्त जो होगा इसो ना मजीद बाखी है बड़ा मैच रहेगा IPL 2020 का फाइनल मुकाबला बड़ा मुकाबला एंड लेट सी कॉंचेरी माज के से महा रुमांचिक और बड़े मुकाबले को विन करती है एक बात पूछले हाँ जी हाँ जी क्यों ज्यादा बात ही पूछले है इसमें क्या है बात ही पूछले है ना तो यू के नास नी अनिधिंग बड़ी जी तो दोस्तों यहाँ पर अब सिचुशन कुछ नहीं है कि इस ताइम फूर आईपेल एंड लेट सी आईपेल केंदर कॉंसी ती माज मेदान मारती है तो तमाम दोस्त जो भी हमार साथ मुझद है बड़ बश्चुखी आपका अरे भाई कोई ब्रीक भी नहीं लेने देते है यह कली कोई नहीं इस फाइनल मैच वी और आल गोना मिस आईपेल एंड पाकितानी मैच इस बीजी रहा पिछले 19 सेप्टमबर से लेकर लगातार बीजी दिन रहे हमारे लिए बिग फाइनल और ओफ आईपेल 2020 जो है वो दोस्त अब होने वाला है फोकल बस आईपेल फाइनल पिछ रिपोर्ट से सब फ्लैट पिछ कवर्ड बाई बिट ओफ ग्रास ओने तब मोर कम्फोर्टेबल फोर पिसर्स और स्पिनर्स स्टे टून फॉर लाइब एक्शन वोकल बस भाई आप क्या हमारे साथ रहेंगे फाइनल मैच के लिए या नहीं मुझे यह नहीं पता कि मुस्लिम रिलिजिन में माशाला और अस्सालाम अलेकम के डिटर्ड में क्या बोलती है क्या मुझे पता नहीं है क्योंकि मुझे आरे अस्टालाम उलेकम के जवाब में होता है वालीकॉम अस्सालाम, ठीक हो गया अाझनल yet और माशाला जो है वह बहुत अच्छी चीज़ है डिया में इससे अच्छी चीज़ को एप्रिशेट करने के लिए मैं अच्छालह बोलते हैं माशालल। अटिके हैं यह तो दोस्तों बाकी के सवाल जो है वह हम आप से उसके जवालों करना जवाब कोशिद्य के बाद दें मैं कई आ पकी तारीफ क यानि के माशालाब बहुत अच्छी बात है ऐसे आप अगर बोलेंगे तो इसका मतलब यही होगा आपको फिर वेलकम की सूरत में या थैंक्स की सूरत में जो है वो रिप्लाई गया थैंक यू सो मच यू आर रेली माशाला थैंक यू सो मच बड़ी और I will join you after some time मिलते हैं दो and I will be right back in about 4-5 minutes 4-4 minutes के बाद इंशाला मैं आपके साथ लाइब आजाओंगा ठीक हो गया बाए याल, see you, take care, bye bye